Human development report, human development report इस बार की निकाली गई है with the theme breaking the gridlock, reimagining cooperation in polarised world. याद रखने के लिए आप सिंपली देख सकते हैं कि आज की डेट में अगर देखें तो थोड़ा सा वर्ल्ड पोलराइज्ड हो गया है, चाहे वो यूक्रेन रशिया के वॉर के नाम पर देखिए या फिर इसराइल और मिडिल एशिया के बीच में जो टेंशन्स चल रही हैं उसको लेकर के देख सकते हैं। ये जो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट है ये निकाली जाती है UNDP, that is United Nations Development Programme के द्वारा। कुछ बेसिक्स के बारे में अगर बात किया जाए तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स ये 1990 से निकाला जा रहा है और ये ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट का कोर इंडेक्स माना जाता है। इस इंडेक्स में नॉर्मली हम तीन बेसिक चीज़ों के बारे में बात करते हैं। वो बेसिक चीज़ें हैं हेल्थ को लेकर के, जहां पर हम हेल्दी लाइफ और लॉन्ग हेल्दी लाइफ के बारे में बात करते हैं। दूसरी एजुकेशन यानी नॉलेज के बारे में बात करते हैं और तीसरी है economic status, that is decent standard of living के बारे में बात करते हैं। अगर हम लोग इंडिकेटर्स के बारे में बात किया जाए तो हेल्थ को लेकर के हम लोग दो चीज़ों को देखते हैं। एक, बर्थ के समय पर लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या है और दूसरी लाइफ एक्सपेक्टेंसी इंडेक्स क्या चीज़ है। नॉलेज यानी एजुकेशन में हम लोग दो चीज़ें फिर से देखते हैं। एक होती है जो हमारी एक्सपेक्टेड ईयर ऑफ स्कूलिंग है और दूसरी है मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग। तीसरी होती है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, जहां पर हम ग्रॉस नेशनल इनकम पर पर कैपिटा इनकम को कैलकुलेट करते हैं। इन तीनों पैरामीटर के बाद अल्टीमेटली हम ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स निकाला जाता है। हालांकि ये ज्योमेट्रिक मीन के बेसिस पर होता है। इस इंडेक्स में हम लोग जब कैटेगराइजेशन करते हैं रिपोर्ट के आधार पर, तो हम लोग नॉर्मली चार तरीके की कैटेगराइजेशन करते हैं। एक, लो ह्यूमन डेवलपमेंट, जहां पर वैल्यू अगर 0.55 से कम आती है तो उसको हम लो ह्यूमन डेवलपमेंट में रखते हैं। दूसरी होती है मीडियम ह्यूमन, जहां पर आप 0.55 से 0.699 तक रखते हैं। हाई ह्यूमन डेवलपमेंट, जहां 0.7 से 0.799 और वेरी हाई जो बहुत ही ज़्यादा होती है। इंडिया के बारे में अगर बात किया जाए तो इंडिया की जो रैंकिंग निकल करके आई है वो इस बार इंप्रूव होकर के निकल करके आई है। इनफैक्ट हम लोगों ने इनफैक्ट जो भी अभी तक डिस्कशन किया है, मैंने आप लोगों को एक छोटी सी ट्रिक तो क्या चीज़ है, बस आपको एक पैटर्न बता रखा है कि इस बार का जो भी इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट जो भी चीज़ें आ रही हैं उसमें एक इंप्रूवमेंट ही हमें देखने को मिली है। तो अगर आपको गेस करना हो तो आप इंप्रूव्ड वाला जो स्टेटमेंट होगा उसको आप गेस कर लीजिएगा। अब इस बार जो रैंक आई है 134 आई है और लास्ट ईयर देखें मतलब 2021 में देखें तो 135 आई थी। हालांकि 2018 में हमारी रैंक 130 भी हुआ करती थी। इस बार की जो वैल्यू है वो बढ़ गई है 0.633 से 0.644, यानी अगर हम लोग देखें तो हम लोग अभी भी मीडियम ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में अभी भी लाई करते हैं यहाँ पर।
सारे ही वर्जन में हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिली है, चाहे वो आपका लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ हो या फिर एक्सपेक्टेड ईयर ऑफ स्कूलिंग हो या मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग हो या फिर gross national income per capita हो, हर जगह पर हमें इंप्रूवमेंट ही देखने को मिली है। बाकी इसकी जो वैल्यूज होती हैं ये हमारे काम की नहीं है। अब यहाँ पर अगर हम लोग देखें आसपास की कंट्रीज के साथ में अगर कंपैरिजन किया जाए तो इंडिया की जो रैंक है वो चाइना, श्रीलंका, मालदीव, भूटान और बांग्लादेश से भी नीचे है। पाकिस्तान को छोड़ दिया जाए, बाकी सब हमसे ऊपर ही चल रहे हैं। अब यहां पर थोड़ी सी और अगर बातें किया जाए तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की जो वैल्यू कैलकुलेट की जाती है वो बेसिकली, अ, चार इंडिकेटर्स पर बेस्ड होती है, जिसके बारे में हम लोगों ने बात कर ही लिया, life expectancy, expected year of schooling, mean year of schooling और ग्रॉस नेशनल इनकम। ध्यान रखना है इंडिकेटर चार हैं, डायमेंशन यहां पर तीन आते हैं। इसे डेवलप किया गया था महबूबुल हक के द्वारा, पाकिस्तानी लिखा है बट एक्चुअल में बांग्लादेशी है। खैर, तो यहां पर, अ, ग्रॉस नेशनल इनकम के बेसिस पर हमें यह पता चल जाता है कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या चल रही है। नॉलेज के बेसिस पर हमें पता चल जाता है कि सोशल डेवलपमेंट किस तरीके की, और हेल्थ से तो खैर आइडिया लग जाता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह की क्या चीज़ है। हालांकि ये जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स निकाली जाती है ये कही जाती है कि दिस इज अ गुड थिंग, लेकिन इससे ज़्यादा बेहतर तरीके से बाकी और भी चीज़ों की इंडेक्सेस निकाली जाती हैं जो ज़्यादा बेटर तरीके से सोसाइटी को दिखाती हैं। जब हम लोग जीडीपी के बारे में बात करते हैं तो जीडीपी एक एवरेज दिखाती है। एवरेज तो क्या है, एक सरफेशियल व्यू दिखाती है कि कंट्री की Economy किस तरीके से चल रही है, लेकिन ये नहीं दिखाती है कि कंट्री की जो Economy है उसको चलाने वाला कौन है। तो जो चलाने वाला और ह्यूमन डेवलपमेंट को देखने के लिए हम लोग ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स निकाला जाता है। इस ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के बेसिस पर हम कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा डीपर फॉर्मेट में सोशल, अ, जो लाइफ चल रही है उसको देखें, लेकिन फिर भी inequality, poverty, human security, empowerment, इन सारी चीज़ों को ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट भी नहीं दिखा पाता है। और इस कारण से हमारे पास में कई और इंडिकेटर्स होते हैं जो इस चीज़ को ज़्यादा डेप्थ में दिखाते हैं, जैसे जेंडर के लिए जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स, पॉवर्टी के लिए multi dimensional poverty index, gender development index, inequality adjusted human development index, और एक और चीज़ होती है planetary pressure adjusted human development index. अब जो हर जगह पर अगर आप देखेंगे तो सबकी इंडेक्स निकलती है, सबकी अपनी अपनी परफॉर्मेंसेज हैं। जैसे जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स में अगर बात किया जाए तो यहाँ पर तीन डायमेंशन होती है, एक रिप्रोडक्टिव हेल्थ, दूसरी इंपावरमेंट और तीसरी है लेबर मार्केट। यहां पर अगर रैंक देखा जाए तो इंडिया की रैंक 14 मतलब प्लेसेस से जंप कर गई है। पहले जो 122 हुआ करती थी वो अब इंप्रूव होकर के 108 हो गई है, तो यहां पर भी हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है। रैंक्स देखिए थोड़ा ध्यान रखना है क्योंकि कभी-कभी रैंक डायरेक्टली आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है। जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स होती है यहां पर भी कुछ 10 पैरामीटर होते हैं जो कि health, education, standard of living से ही रिलेटेड होते हैं।
यहां पर भी अगर बात किया जाए रैंक को लेकर के तो there are more than 230 million people in multi dimensional poverty index in 2021 in India. Gender development index इसी तरीके से जेंडर की डिस्पैरिटीज को दिखाता है। यहां पर भी दिखाया गया है कि जो जेंडर पैरिटी है वो 10% से अभी भी ज़्यादा है। इनइक्वालिटी एडजस्टेड में जो भी इनइक्वालिटीज वगैरह होती हैं उसको देख करके उसको मेजर करके किया जाता है। और यहाँ पर इंडिया की रैंक जो है डिक्लाइन की है, 6 प्लेस से 140 पर हो गई है। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि ये हमारा डिक्लाइनिंग फेज में चल रहा है। और खैर ये आप लोग सोच भी सकते हैं, जैसे कोविड के बाद से देखा गया है कि तो अमीर अमीर और होते गया है, जो गरीब है और गरीब होता गया है, तो इनइक्वालिटी तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर और बढ़ते ही गई है। Planetary adjusted human development index का मतलब ये होता है जहां पर जो भी एंथ्रोपोसीन यानी कि पुराने टाइम से जो भी चीज़ें चली आ रही हैं उसको हम लोग देखते हैं कि क्या यहाँ पर चेंजेस आए हैं। तो जो भी प्लानिटरी मेजर्स को लेकर के एडजस्टमेंट की जाती है वो बन जाती है हमें planetary pressure adjusted human development index. With 3% difference from human development index value, India rank at 127. I think ये वाला जो आपका इंडेक्स है ये थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा क्योंकि ये एक अलग है, ये एक इंपॉर्टेंट आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बन सकता है। बाकी के अगर इस ट्रेंड को देखें तो इस ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में नॉर्वे और आइसलैंड ये अगेन जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्म किए हैं, हालांकि फर्स्ट रैंक स्विट्जरलैंड हर बार ही लगभग लेकर के जाता है। एक और जो चीज़ यहाँ पर देखी गई है वो है ह्यूमन डेवलपमेंट गैप में अब वाइडनिंग हो गई है, यानी पिछले जो दो दशक से हम लोग देखते आ रहे थे the steady reducing inequality between wealthy and poor nation, अब वो दूर होते आ रही है कि यानी कि जो भी वेल्दी नेशन है और जो पुअर नेशन है इन दोनों के बीच में जो गैप है वो अब और ज़्यादा वाइडन होना शुरू हो गया है। सेम वही चीज़ है, अमीर अमीर होते आ रहा है, पुअर पुअर होते आ रहा है। एक और पॉइंट यहाँ पर जो देखने को मिल रहा है, this is very very important point, ये पॉइंट है rise in trend of democracy paradox. Democracy paradox का मतलब ये होता है जिसे डेमोक्रेसी में मतलब, अ, उतना कॉन्फिडेंस नहीं रहता है। कॉन्फिडेंस का मतलब ये कि कहीं ना कहीं ठीक है चीज़ों को बोला जा रहा है but they have a different view in their mind. तो जो अलग दिमाग में चीज़ें होती हैं वो इसलिए हो रही हैं क्योंकि अब पॉलिटिकल पोलराइजेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, प्लस साथ में एक इनवर्ड लुकिंग पॉलिसी भी अब चल रही है, ग्लोबलाइजेशन से मतलब अलग हट करके एक इनवर्ड लुकिंग पॉलिसी भी अब चल रही है। सो डेमोक्रेसी जो पैराडॉक्स है इसका मतलब हम लोगों ने देख लिया, where people think positive about democracy but support leader who determine undermine democracy. So they support democracy, मतलब डेमोक्रेसी में है लेकिन मतलब उनका व्यू नहीं है, उनके माइंड में जो है कुछ अलग ही चीज़ें चल रही होती है, तो ये हो जाती है डेमोक्रेसी पैराडॉक्स। यूएनडीपी के बारे में भी कुछ बेसिक्स के बारे में देख लीजिए कि यूएनडीपी ये एक इंटरनेशनल डेवलपमेंट है जो एक जितनी भी डेवलपमेंट रिलेटेड चीज़ें होती हैं, चाहे वो पॉवर्टी को दूर करने से रिलेटेड हो या फिर इनइक्वालिटी को कम करने से रिलेटेड हो, इस सभी पर ये काम करती है।
इनका ऑफिस न्यूयॉर्क यूएसए में है। यहाँ पर कई तरीके की चीज़ें की जाती हैं including UN sustainable development group को लेकर के। सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए भी क्या सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स होने चाहिए, इन सारी चीज़ों को यही निकालती हैं। 1966 में स्टैब्लिश की गई थी और बाकी यहाँ पर यूएन का स्पेशल फंड होता है जिससे इन लोगों को फंड वगैरह मिलते रहते हैं। अलग अलग पब्लिकेशंस है जैसे human development report, multi dimensional poverty index, gender development etcetera etcetera, ये सब यूएनडीपी के द्वारा ही निकाला जाता है। बाकी फंडिंग के नाम पर तो यही है कि यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर और अलग अलग जगहों से, मेंबर नेशन से, हर जगह से लगभग लगभग फंडिंग आती है। तो बेसिक्स है, बस ध्यान रखनी है थोड़ी सी बातें। नेक्स्ट आर्टिकल है household consumption expenditure survey 2022-23, very very important for examination point of view. कारण, कारण ये है कि एनएसएसओ ने ये रिलीज तो किया है लेकिन 10 साल के गैप के बाद ये रिलीज किया है। तो चूंकि ये 10 साल के गैप के बाद आया है तो एक चांस बन जाता है इस पर क्वेश्चन बनने का। जो लास्ट सर्वे आया था 2011-12 में आया था, हालांकि ऐसा था नहीं पहले, ये जो रिपोर्ट थी वो मतलब एनुअल बेसिस पर ही निकाली जाती थी, लेकिन 26 राउंड के बाद अब ये हर 5 साल पे निकाली जानी शुरू हो गई थी। फिर इसके बाद से 5 साल के बाद अल्टीमेटली 2011-12 के बाद 10 साल पर ये निकाली गई है। ये जो निकाली जाती है रिपोर्ट, इसमें जो भी गुड्स एंड सर्विसेज का कंजम्पशन है, इस कंजम्पशन के बारे में दिखाया जाता है। यहां पर consumption and expenditure pattern and standard of living and wellbeing of household को दिखाया जाता है। अब यहां पर दिखाया क्या गया है, अगर यहां पर देखें तो यह बताया गया है कि जो गांव की कंजम्पशन है वो शहर की कंजम्पशन से ज्यादा बढ़ी है, लेकिन ये जो ज्यादा बढ़ी है वो एब्सोल्यूट नंबर में नहीं है। जैसे कहने का मतलब कि अगर मान लेते हैं कि गांव वाला 50 रुपए पहले केवल और केवल खर्च करता था, वो अब बढ़ करके कुछ मान लेते हैं कि 120 रुपए खर्च करना शुरू कर दिया है। लेकिन वही अगर हम शहर के बारे में देखें तो शहर का बंदा अगर 100 रुपए खर्च करता था वो अब 250 रुपए खर्च करने लगा है। तो बढ़ा इनका ज़्यादा है, ये ज़्यादा बढ़ा है, 2.6 टाइम से बढ़े हैं, लेकिन इनकी जो वैल्यू है वो अभी भी कम है। तो जो वैल्यू है वो 3773 रुपये है। वहीं अगर शहर में देखें तो 6459 है। वैल्यू तो नहीं, लेकिन ये दोनों जो पैटर्न है ये आपको ध्यान रखने हैं, ये अलग-अलग स्टेटमेंट में पूछा जरूर जा सकता है। एक और बात बोली गई है रिच और पुअर को डिवाइड को लेकर के। जो richest 5% of rural and urban areas हैं, they spend nearly 8 times and 10 times more than the bottom 5% respectively. यानी जो गांव के लोग हैं वो 8 गुना ज्यादा खर्च करते हैं, शहर के लोग 10 गुना ज्यादा खर्च करते हैं। और ये ऑब्वियस भी है क्योंकि रिच पीपल ज़्यादा अपनी, अ, खर्च करने की टेंडेंसी रखेंगे अर्बन एरिया में, उनके पास ऑप्शंस भी ज़्यादा होते हैं।
अगर स्टेट वाइज वेरिएशंस के बारे में देखें तो ये जो हमारा कंजम्पशन है वो सिक्किम में ज़्यादा है और छत्तीसगढ़ में सबसे कम है। एग्रीकल्चरल हाउस होल्ड के अगर हम लोग ट्रेंड को देखें तो consumption expenditure of agricultural household ये रूरल एवरेज से भी गिर गया है। ये ध्यान रखने वाला पॉइंट है कि एग्रीकल्चर हाउस होल्ड कम खर्च कर रहे हैं। Consumption expenditure among disadvantaged sections के बारे में अगर देखें तो गांव में अगर बात किया जाए तो गांव में जो एसटी पीपल हैं वो अपने लोवेस्ट कंजम्पशन फेज में है। वहीं अगर हम लोग अर्बन एरिया में देखें तो यहाँ पर एससी जो है वो लोवेस्ट फेज में है। खैर ये बात समझ में भी आती है कि जो समाज के सबसे निचला तबका है वो अगेन कंजम्पशन में कहीं ना कहीं जो है अपना उतना ज़्यादा मतलब नहीं खर्च कर पाता, because they do not have that propensity to consume those things, उतनी ज़्यादा इकोनॉमिक प्रोपेंसिटी नहीं होती है। एनएसएसओ के बारे में अगर बात किया जाए तो ministry of stats and programme implementation के अंतर्गत आती है, सीएसओ ऑफिस के अंतर्गत आती है। यहाँ पर मेन काम यही होता है कि जो भी डेटा से रिलेटेड चीज़ें हैं उस डेटा से रिलेटेड चीज़ों को सर्वे करना, प्लस साथ ही साथ में जो भी फील्ड ऑब्जर्वेशन है डेटा की प्रोसेसिंग करना, और फिर उसके बाद से सर्वे के डिवीजन्स को कोऑर्डिनेट करना। तो ये इनके मेन काम होते हैं। इसके अलावा पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे भी निकाली गई है, जिसको कि हम लोगों ने अपने जो पुराने वाले मैगजीन थी उसमें हम लोगों ने डिस्कस भी कर रखा है। एनएसएसओ रूरल और अर्बन प्राइजेस के डेटा को भी कलेक्ट करता है और फिर कंपैरिजन किया जाता है। It also maintain a frame of urban area unit for use in sample survey in urban areas. तो ये कुछ बेसिक्स हैं जिनको आप ध्यान रख सकते हैं। SDG progress report 2024, sustainable development goal, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि 2015 से लेकर के 2030 तक के लिए ये बनाई गई है। यहां पर अगर देखें तो 17 गोल हैं और 169 टारगेट्स हैं। ये जितने भी गोल हैं 17 गोल, ये 17 गोल आपको याद होने चाहिए। अभी हाल फिलहाल में अगर देखें तो यूनाइटेड नेशंस की जो स्कैप है, यानी economic and social commission for Asia and Pacific है, इन्होंने एसडीजी प्रोग्रेस रिपोर्ट निकाली है कि आखिर में क्या प्रोग्रेस हमें देखने को मिल रही है। ये जो ईएन स्कैप है, यहाँ पर जो मेन फोकस एरिया हमें, खैर रिपोर्ट के बारे में पहले बात कर लेते हैं। रिपोर्ट में ये बोला गया है कि जो अब एसडीजी की तरफ में जो हम लोग आगे प्रोग्रेस कर रहे थे उसकी स्पीड काफ़ी स्लो हो गई है, और ये जो स्लो हुई है उसके पीछे इन्होंने रीजन दिया है कोविड के पैंडेमिक। ये कहा गया है कि जो पहले मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हम लोग अचीव कर पाते, अब ये दो हज़ार बासठ से पहले अचीव ही नहीं किए जा सकते हैं। बत्तीस साल का डीले इसमें ऑलरेडी हो चुका है। दूसरी चीज, अनइवन एंड इनएडिक्वेट प्रोग्रेस। कई सारे डायमेंशंस जैसे urbanisation, education, age, income and division among countries, gender and urban rural gap, यहां पर हमें इनएडिक्वेट और अनइवन प्रोग्रेस देखने को मिल रही है। This is important fact. कई जगहों पर हमें इनसफिशिएंट डेटा मिला है। कई सारे इश्यूज हैं जो अलग-अलग क्षेत्रों में हमें फैलते हुए देखने को मिले हुए हैं।
जैसे इलीगल केसेस का होना, अनरिपोर्टेड केसेस का होना, अनरेगुलेटेड फिशिंग मार्केट का होना, ग्रीन हाउस गैस एमिशंस बढ़ गए हैं, वाटर स्ट्रेस की कंडीशन होना, pollution, scarcity and adequate inadequate sanitation services. ये सब यहाँ पर फाइंडिंग निकल करके आई है कि इस एसडीजी गोल जो हमें अचीव करना था वो काफ़ी हम दूर हो गए हैं। जो 2030 तक हमें अचीव करना था वो शायद दो हज़ार बासठ में जाकर के अचीव करेंगे, यानी 32 साल का डिले ऑलरेडी हो चुका है। ये बात समझ में आ रही है ना? दिस इज 2030 तक हमें करना था, 32 साल का डिले हो गया, दो हज़ार मतलब, अ, 2062 ये हो गया है। अगर हम लोग यूनाइटेड नेशंस की जो स्कैप है that is, uh, Asia and Pacific को लेकर के अगर बात किया जाए तो यहाँ पर जैसे यूनाइटेड नेशंस की ऑर्गेनाइजेशन है उसमें से एक ये भी है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो बैंकॉक में है। पहले इसका नाम E C A F E E cafe था, that is economic commission for Asia and Far East, लेकिन 1974 में इसका नाम बदल करके एशिया एंड पैसिफिक कर दिया गया था। तिरपन मेंबर स्टेट्स हैं, 9 एसोसिएट हैं जो कि हमारे काम के नहीं है। बाकी इनका जो फोकस एरिया है वो इन 8 एरियाज में आता है। एक, जो भी मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसीज हैं जिससे पॉवर्टी का रिडक्शन होगा और जो भी डेवलपमेंट है उसको फाइनेंस किया जाएगा। दूसरा, ट्रेड इन्वेस्टमेंट्स को लेकर के। चौ-, तीसरा, इन ट्रांसपोर्ट को लेकर के। चौथा, environment and development, information communication technology and disaster risk reduction and social development, stats and energy. मतलब डायरेक्शन है वो डायरेक्शन दिया गया RBI government security lending direction 2023 के द्वारा। तो इस 2023 के डायरेक्शन रिपोर्ट के बाद अब नोटिफिकेशन के बाद बेसिकली गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की लेंडिंग एंड बोरोइंग भी की जा सकती है। आखिर में ये जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज लेंडिंग है वो किस किस तरीके की होती है? हमारी जो गवर्नमेंट की लेंडिंग होती है वो दो तीन तरीके की होती है। एक होती है जिसे हम लोग बोलते हैं ट्रेजरी बिल। जो ट्रेजरी बिल होते हैं वो अलग-अलग तरीके के होते हैं। जैसे एक होता है जो 14 डे की होती है और इसके अलावा बाकी बड़ी-बड़ी भी होती है, जैसे 91 डे की होती है, 182 डेज की होती है, फिर इसके बाद से एनुअल भी होती है, एटसेट्रा एटसेट्रा। ये मैंने दो इसलिए लिखा क्योंकि ये जो 14 दिन वाली होती है ये नॉन ट्रेडेबल होती है, मतलब इसको हम ट्रेड नहीं कर सकते हैं। लेकिन वही अगर 91 दिन या उससे ऊपर के बारे में जितनी भी होती हैं दे आर ट्रेडेबल. तो जो भी ऑब्वियसली ट्रेडेबल होगा उसी का केवल लेंडिंग एंड बोरोइंग हो सकता है। यानी कि अगर मैं यहां पर बोलूं कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज अगर आरबीआई किसी का लेंड या बोरो कर रही है तो यहां पर जो ट्रेजरी बिल होगी ऑब्वियसली वो 91 डेज या उससे ऊपर की ही हो रही होगी। अभी हाल फिलहाल में बात किया जाए कि जो भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती हैं वो सेंट्रल बैंक के द्वारा या सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा निकाली जाती हैं, जैसे ट्रेजरी बिल वगैरह एटसेट्रा एटसेट्रा। स्टेट गवर्नमेंट वाले भी अपना निकाल सकते हैं स्टेट गवर्नमेंट बॉन्ड के नाम पर, तो स्टेट फाइनेंस का एक तरीका बन जाता है।
जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती हैं दे आर ट्रेडेबल इंस्ट्रूमेंट्स और ये सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के ही द्वारा निकाली जाती हैं। ये जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती हैं नॉर्मली हम लोग इसको बोलते हैं दे आर रिस्क फ्री। क्यों? क्योंकि इसके पीछे की जो बैकिंग होती है वो गवर्नमेंट की ही होती है और ऑब्वियसली गवर्नमेंट तो कभी फेल होती नहीं है, मतलब कभी ना कभी कहीं ना कहीं से गवर्नमेंट तो ला करके पैसा देने ही वाली है। इसमें एक होता है जिसे बोलते हैं ट्रेजरी बिल। अब हम लोगों ने बात किया कि जो शॉर्ट टर्म मतलब कि जो 14 डे वाली होती है इसको छोड़ दिया जाए, बाकी सारी होती है जैसे 91 डे, 182 डे या 364, इनकी जो होती है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज ये यहाँ पर ट्रेडेबल होती है और इसी वजह से इसकी लेंडिंग एंड बोरोइंग भी की जा सकती है। ध्यान रखना है कि जो टी बिल्स होते हैं they are zero group zero coupon securities. हम लोगों ने जो पुरानी वाली मैगजीन डिस्कस की थी वहीं पर बात किया था कि अलग-अलग तरीके की हमारे पास में गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती हैं, जैसे जीरो कूपन होती है, फिर एक होती है जो फिक्स कूपन होती है और एक होती है जो फ्लेक्सिबल कूपन के फॉर्मेट में होती है। तो जो ट्रेजरी बिल्स होते हैं they are zero coupon securities और इस पर कोई इंटरेस्ट पे नहीं किया जाता है। जो भी फेस वैल्यू होती है उस फेस वैल्यू को डिस्काउंट पर अल्टीमेटली खरीद लिया जाता है और एक समय के बाद में उसको रिडीम करके आप पैसा अपना ले सकते हैं। दूसरी होती है डेटेड गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, इसे हम गवर्नमेंट बॉन्ड या फिर डेटेड सिक्योरिटीज के नाम से भी जानते हैं। लंबे समय के लिए होता है, तो ये नॉर्मली जो होता है 5 ईयर 40 ईयर इस तरीके से आप लंबे समय तक के लिए ये रख सकते हैं। जो इश्यूअर होती है वो सेंट्रल बैंक होती है, ये ट्रेजरी बिल और डेटेड सिक्योरिटीज दोनों निकाल सकती हैं। जो स्टेट गवर्नमेंट होती है केवल और केवल स्टेट जो, अ, डेटेड सिक्योरिटीज होती है केवल उसे ही निकाल सकती है और इसका नाम होता है स्टेट डेवलपमेंट लोन। अगेन जो हम लोगों ने पुरानी वाली मैगजीन डिस्कस की है उसमें डिटेल में इसके बारे में बताया गया है। जितनी भी ऑक्शनिंग होती है, चूंकि ये जितने भी हम लोग ट्रेजरी बिल या जो स्टेट फाइनेंस या डेटेड सिक्योरिटीज के बारे में बात कर रहे हैं, इसकी जो प्राइस निर्धारण की जाती है वो की जाती है बिडिंग के नाम पर, और ये जो बिडिंग वगैरह होती है सब की जाती है ई कुबेर के ऊपर में। ई कुबेर ये आरबीआई के द्वारा स्टार्ट किया गया एक इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म है जहां पर अल्टीमेटली, अ, जितनी भी बिडिंग वगैरह होती है वो इसी के ऊपर होती है और यहीं से ही गवर्नमेंट सिक्योरिटीज वगैरह आप लेंडिंग एंड बोरोइंग भी कर सकते हैं। फायदा क्या है इस गवर्नमेंट सिक्योरिटी का? गवर्नमेंट सिक्योरिटी का फायदा ये होता है कि पहली बात, आप यहां से इन्वेस्टमेंट उठा सकते हैं, so it will add depth and liquidity to government security market. दूसरी चीज, यहां पर हम वाइडर पार्टिसिपेशन यहां पर ला सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा लोग इसमें पार्टिसिपेट करेंगे तो इससे मार्केट भी अपना और ब्रॉड होते जाएगा और साथ में पोर्टफोलियो रिटर्न भी इन्हेंस होते जाते हैं। इसके अलावा यहां पर ऑपरेशनल इफिशियंसी भी इन्हेंस हो जाती है। यहां पर कई सारे बेनिफिट्स लिखे गए हैं। बेनिफिट्स आप अगेन आराम से समझ सकते हैं कि पहली बात, चूंकि ये गवर्नमेंट की बैकिंग है इसलिए काफी लो रिस्क इन्वेस्टमेंट है, कहीं पर रिस्क नहीं रहेगा, अल्टीमेटली गवर्नमेंट कहीं ना कहीं से पैसा तो देने ही वाली है।
इसके अलावा स्टेबल सोर्स ऑफ इनकम, क्योंकि ये fixed income rate, income rate provide करते हैं। इनकम रेट तो क्या ही चीज़ है, आप कहेंगे यहाँ पर जो फेस वैल्यू होती है उस फेस वैल्यू पर आपको रिटर्न मिल जाता है। इसके अलावा जो स्टेट डेवलपमेंट लोन्स हैं या जो स्पेशल सिक्योरिटीज़ होती हैं, जैसे कि, अ, ऑयल बॉन्ड हो गया या फिर उद-, जो डिस्कॉम बॉन्ड हो गया, तो ये अट्रैक्टिव यील्ड प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा डाइवर्सिफाइड इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो होती है, जिससे आपका जो रिस्क होता है वो काफ़ी रिड्यूस हो जाता है। ये मार्केट में आराम से ट्रेड किए जा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है कि मार्केट में लोग इसको परचेस करेंगे या नहीं करेंगे। एनीवे गवर्नमेंट तो यहाँ पर रहेगी ही। इसे कोलेटरल के तौर पर भी आप यूज़ कर सकते हैं, ताकि, अ, जो भी रीपर्चेजिंग मार्केट है वहाँ पर आप अपना ये एज अ कोलेटरल दे करके जो भी लोन या किसी भी तरीके का ट्रेड अगर आपको करना है तो आप कर सकते हैं। कई सारे इनिशिएटिव्स लिए गए हैं इस गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को लेकर के, जैसे है गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक्विजिशन प्रोग्राम। इस एक्विजिशन प्रोग्राम को आरबीआई बेसिकली कंडक्ट करता है, तो कंडक्ट, अ, जो है अपने ओएमओस के जरिए, that is open market operations के जरिए यहाँ पर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को परचेस कर लिया जाता है, जिससे कि जो मार्केट की वॉलेटिलिटी है वो मतलब, अ, रिजिलियंट रहे। ओएमओ के बारे में आप लोग समझते होंगे, वही हमारा रेपो रेट हो गया, रिवर्स रेपो रेट हो गया और एमएसएफ हो गया, ठीक है। और हम लोगों ने एक और बात किया था एसडीएफ, अगर याद आ रहा हो, नहीं तो आप लोग उस वाले मैगजीन को जा करके एक बार वापस से रिवीजन कर लीजिएगा। दूसरी आरबीआई रिटेल डायरेक्ट स्कीम, यहाँ पर ऑनलाइन एक्सेस दी जाती है कि जो भी रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो इस गवर्नमेंट सिक्योरिटी के मार्केट को परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा scheme for non competitive bidding facility in auction of government securities RBI के द्वारा इनकरेज की गई है। अगेन यहाँ पर भी जो रिटेल पार्टिसिपेंट्स हैं they can come into primary market for the government security, और जो भी हमारे एसडीएल हैं उन लोगों को यहाँ पर खरीदा बेचा जा सकता है। स्टेट गवर्नमेंट गारंटीज, अब जरा यहाँ पर समझ के रखिएगा, जैसे कई बार क्या होता है, मैं आपको एक केस स्टडी के फॉर्मेट में ही बताता हूं ताकि ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएगा। आप लोगों ने सुना होगा उदय स्कीम के बारे में, Uday scheme that is Ujjwal discom Yojana. यहां पर बेसिकली जितने भी पावर हाउसेज वगैरह हैं, पावर हाउसेज का मतलब वही जहां से हमारी इलेक्ट्रिसिटी वगैरह आती है। एक पिक्चर है, मूवी है बेसिकली, अम, अ, बत्ती गुल इस तरीके से कुछ करके मूवी है। अगर आप लोगों ने उसमें देखा होगा, मूवी में शॉर्ट क्लिप्स वगैरह यूट्यूब पर मिलती ही है, तो वहाँ पर जो, अ, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के मेंबर रहते हैं वो बताते हैं कि जो स्टेट इलेक्ट्रिसिटी है वो घाटे में चल रही है। खैर यहाँ से हमको इतना ही पॉइंट उठाना था कि जो भी पावर, अ, मतलब डिस्कॉम, अ, यूनिट्स हैं वो डिस्कॉम यूनिट अभी बहुत ज़्यादा घाटे में है। तो इस घाटे को फुलफिल करने के लिए उदय स्कीम लाई गई थी।
जहां पर बोला गया था कि 60% जो भी घाटा है वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा वहन कर लिया जाएगा, स्टेट गवर्नमेंट कुछ ना कुछ करेगी। तो स्टेट गवर्नमेंट ने यही किया, जो भी यहाँ पर जिस तरीके से स्टेट डेवलपमेंट लोन्स वगैरह थे वैसे यहाँ पर भी लिया गया। तो स्टेट ने कहा कि ऐसा है बैंक आप इनको लोन दो, आप इनको पैसा दो, कोई दिक्कत नहीं है, इसके बदले में मैं तो अपन मैं तो हूँ ही, यानी स्टेट खुद अपनी गारंटी दे रहा था बैंक में, तो बैंक वाले क्यों ना लोन दे। लेकिन हालांकि बैंक को भी पता है कि पैसा समय पे मिलने वाला नहीं है। तो इस तरीके से स्टेट ने अपनी अपनी गारंटी लगा करके रखी है। तो इसी गारंटी की ही रिपोर्ट निकाली गई है आरबीआई के द्वारा। कहा यह गया है कि ये जो गारंटी दी जा रही है ये बेसिकली आर्टिकल नंबर 292 के तहत जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो गारंटी देती है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया की, और इसी तरीके से आर्टिकल 293 के जरिए स्टेट वाले देते हैं अपनी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट की। लेकिन इस स्टेट स्टेट खेलने के साथ दिक्कत हमें ये देखने को मिली है करंट स्टेटस में कि अब 10% से ऊपर जो ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट जा रही है वो इसी तरीके की गारंटी गारंटी में ही चली जा रही है। 10% ऑफ जीडीपी, जीडीपी का मतलब जो स्टेट की जीडीपी है वो अपने आप में काफ़ी बड़ी वैल्यू बन जाती है। अगर इसको हम लोग स्टेट वाइज देखें तो सबसे ज़्यादा सिक्किम में, फिर तेलंगाना में, आंध्र प्रदेश में और उत्तर प्रदेश में देखने को हमें मिल रही है। और जो मैक्सिमम है वो इसी उदय स्कीम के कारण से ही हमें देखने को मिले हैं, that is power com sector, जो पावर वाला सेक्टर है उसी के कारण से ये लार्जेस्ट गारंटी हमें देखने को मिली है। इससे दिक्कत क्या है? दिक्कत बहुत सारी है। पहली दिक्कत तो यही है कि यहाँ पर स्टेट के ऊपर में अपनी ऑब्लिगेशन को पूरा करने के लिए कहीं ना कहीं एक मोरल हजार्ड भी आ जाता है कि पूरा करना ज़रूरी भी है। दूसरी दिक्कत, अगर इस तरीके से आप हमेशा रिस्क लेते रहेंगे तो कहीं ना कहीं आपकी जो फिस्कल रिस्क है यानी फिस्कल डेफिसिट है वो भी बढ़ती जाएगी। तो जो कैश आउटफ्लो है वो और डेप्ट ये दोनों बढ़ते जाता है। इसके अलावा जो भी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट वाले लोग हैं वो लोग बाहर चले जाएंगे, क्योंकि उन्हें पता लग जाएगा कि यहाँ पर जो है कहीं ना कहीं जो Economy है वो रिजिलियंट बनते जा रही है, वोलेटाइल होते जा रही है। तो जो भी अपने प्रोजेक्ट्स वगैरह हैं वो सब पीछे खींच लेंगे, तो कहीं ना कहीं मार्केट से जो पैसा है वो भी बाहर जाने लगेगा। बैंकिंग एक्टिविटी के बारे में अगर बात किया जाए तो बैंकिंग में दो चीज़ें प्राइमरी तौर पर होती हैं। एक, डिपॉजिट्स जो आम जनता के बैंक अपने पास में रखता है, और इन डिपॉजिट को बैंक क्या करता है, अल्टीमेटली लोन के फॉर्मेट में लोगों को दे देता है। तो जो लोगों जो लोगों ने भी बैंक के पास में अपना पैसा रखा है वो तो बैंक को सेफ मानते हैं, लेकिन जो लोग लोन लेकर के जाते हैं वो बैंक उनको जरूरी नहीं है कि सेफ माने, और इसके बदले में कोई ना कोई कोलैटरल रख लिया जाता है। या तो ये कोई ना कोई कोलैटरल रख लिया जाता है, या फिर जो भी लोन लिया गया है उसके बदले में बैंक्स अपने पास कोई ना कोई एक कैपिटल रिजर्व करके रख लेते हैं। तो इन केस अगर ये बंदा फ्रॉड निकला तो यहाँ पर ये लोन फेल हो जाएगा। फेल हो जाएगा कि मतलब जो भी लोन यहाँ पर लेकर के गया है वो अब जो बैंक अपने आप को एक असेट मान के रखा था वो अब नॉन परफॉर्मिंग असेट में बदल जाएगा, यानी कि एनपीए में बदल जाएगा, बिकॉज ये जो लोन है इसको चुकता नहीं किया गया है।
तो कोई ना कोई ये कैपिटल के साथ साथ में ये जो एनपीए का रिस्क है, एक परसेंटेज होना चाहिए कि आखिर में कितना परसेंट बैंक इस तरीके के लोन के जो फेलियर है उसको वहन कर सकता है। और इसी चीज़ के लिए एक टर्म निकाली जाती है जिसको बोला जाता है सी आर ए आर, या इसी को बोलते हैं C A R, capital to risk weighted asset, या फिर जिसे हम लोग बोलते हैं कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो। ये रेशियो बैंक की जो कैपिटल है उसको जो भी रिस्क वेटेड असेट है उनके साथ में एक परसेंटेज निकालता है, यानी कि उनका रेशियो निकालता है। अब ये जो रेशियो है वो बेसिकली बेसल नॉर्म के बेसिस पर डिसाइड होते हैं। बेसल 1, बेसल 2, बेसल 3, इस तरीके से अलग-अलग नॉर्म आए थे। 8 से 10% तक नॉर्मली ये रखे जाते हैं। अगर इससे ऊपर होता है तो फिर कंडीशन थोड़ी सी मतलब भयावह हो सकती है, थोड़ी सी अलार्मिंग हो सकती है। ये जो सी आर ए आर होती है ये सेंट्रल बैंक डिसाइड करती है और जो बैंक रेगुलेटर्स हैं वो इसको कंप्लाई कराते हैं, मतलब इस चीज़ को देखते हैं कि इतना परसेंटेज हमें लेकर के आना है। अगर हम लोग दो हज़ार अठारह, सत्रह से बीस के बीच में बात किया जाए तो यहाँ पर एनपीए के बहुत सारे केसेस थे, कई सारे बैंक फेल हो रहे थे, इंक्लूडिंग पीएनबी और जितने भी बड़े-बड़े बैंक्स हैं ये सभी जो है फेल हो रहे थे। आरबीआई ने अभी अपनी एक रिपोर्ट निकाली है, that is trend and progress of banking in India report, और यहां पर यह बताया गया है ये जो एनपीए है वो अब धीरे-धीरे गिर रहा है, गिर करके ये 3.9% पर हो गया है। ध्यान रखना है एनपीए 3.9% पे हुआ है, जो सी आर ए आर है या जिसे कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो भी बोलते हैं ये अभी सही नहीं हुआ है, इसकी वैल्यू अभी नियर अबाउट 16% के आसपास है और जबकि लाना कितना है 8 से 10% के बीच में लेकर के आना है। अगर हम इस रिपोर्ट के कुछ की हाईलाइट्स के बारे में बात किया जाए तो जो भी balance sheet scheduled commercial bank बनाते हैं उनकी बैलेंस शीट 12.2% से बढ़ गई है और ये अपने आप में हाईएस्ट इन 9 ईयर है। इसका मतलब ये है कि इन लोगों ने बैंकिंग एक्टिविटीज काफ़ी ज़्यादा की हैं। बैंकिंग एक्टिविटीज का मतलब डिपॉजिट्स और लोन, ये दोनों प्रोसेस ज़्यादा किए हैं। जो भी फ्रॉड टोटल हुए हैं बैंक्स की वो अब 6 ईयर अपने 6 साल में सबसे लोएस्ट पे आ गई है, यानी कि अब फ्रॉड धीरे-धीरे कम होने शुरू हो गए हैं। इसके अलावा जो सी आर ए आर है वो 16.8% है, अभी हम लोगों ने बात किया, जो सी आर ए आर है 16.8% के आसपास है, धीरे-धीरे इसको कम करके लेकर के आएंगे। एनपीए के बारे में बात करें तो एक तरीके का लोन या एडवांसमेंट है जिसके जो अब मतलब 90 दिन से ऊपर हो चुका है, इसकी पेमेंट नहीं आई है। जो ग्रॉस एनपीएज होते हैं ये सभी जितने भी लोन असेट्स हैं उनको जब जोड़ देते हैं तो वो ग्रॉस एनपीए बन जाता है। एनपीए के अलग-अलग कैटेगरी होते हैं, एक होती है सब स्टैंडर्ड, डाउटफुल असेट और लॉस असेट। सब स्टैंडर्ड का मतलब ये होता है कि ये 3 महीने से तो ऊपर हो चुका है जिसका पैसा नहीं आया है, लेकिन अभी 12 महीने से ज़्यादा नहीं हुआ है।
तो तीन महीने से जो बारह महीने तक होते हैं उनको बोलते हैं सब स्टैंडर्ड असेट। डाउटफुल असेट वो होते हैं जो बारह महीने से यानी एक साल से ऊपर हो चुके हैं, इनका पैसा नहीं आया है। लॉस असेट का मतलब ये होता है कि अमाउंट राइट ऑफ नहीं किया गया है और ये जो असेट है वो अब लॉस्ट असेट है क्योंकि उसका पैसा आने की अब कोई मतलब चांस नहीं रह गया है, तो अब ये अभी राइट ऑफ नहीं किया गया। राइट ऑफ करने का मतलब कि बैलेंस शीट से वो चीज़ हटाई नहीं गई है। नॉर्मली क्या होता है, जैसे मान लेते हैं किसी व्यक्ति ने लोन लिया, उसके बदले में कोलैटरल दे दिया, तो जितने कोलैटरल दिया, जैसे मान लेते हैं कि नॉर्मली जो बैंक्स होते हैं, अगर आप दस लाख का लोन लेने जाएंगे तो आपसे ये मान के चलिए कि सपोज आपको दस लाख का आपने कोलैटरल दिया, दस लाख का आपने कोलैटरल दिया, तो इसका सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट ही केवल आपको लोन दिया जाता है, यानी कि छः से सात लाख रुपए ही लोन आपको मिलेगा। क्यों? क्योंकि जब कोलैटरल ये बैंक भेजे बेचेगा तो कुछ मिलना भी तो चाहिए, तो इसलिए एक्स्ट्रा अमाउंट रखी जाती है। लेकिन ये आम पब्लिक के लिए है। और जो एनपीए बनाते हैं वो बड़े-बड़े जो बिजनेस कंपनीज हैं, जो कंपनी है, उन उन लोगों के द्वारा बनाए जाते हैं। और यहाँ पर कोलैटरल के नाम पे उल्टा होता है, ये लोग दस लाख का लोन लेते हैं और कोलैटरल के बदले में पाँच छः लाख रुपए का कुछ ना कुछ दे देते हैं, बॉन्ड या कुछ भी दे देंगे, तो इसलिए फेल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो जब भी जैसे मान लेते हैं दस लाख का लोन है, इन्होंने छः लाख का कोलैटरल दे दिया है, तो छः लाख का कोलैटरल जब सेल कर देंगे तो अल्टीमेटली कितना बचा, चार लाख रुपए ही केवल बचे रिमेनिंग। इसको बोलते हैं राइट ऑफ कर देना। राइट ऑफ कर देने का मतलब ये हो गया कि पैसा बेच करके जितना रह गया उतना लिख दिया जाता है, बाकी सब हटा दिया जाता है। इसको बोलते हैं राइट ऑफ कर देना। तो ये लॉस्ट असेट के फॉर्मेट में होती है। Whenever the asset is lost then we made this kind of, uh, write off. आखिर में एनपीए बढ़ने के कारण क्या-क्या हैं? कई सारे हैं। एक तो डिफेक्टिव लेंडिंग प्रोसेस है कि फ्रॉड आदमी आएगा, अल्टीमेटली आपका पैसा जो भी लोन है लोन के फॉर्मेट में लेकर के फिर अल्टीमेटली चला जाएगा। दूसरे होते हैं विलफुल डिफॉल्टर, जो जानबूझ करके इस तरीके का डिफॉल्ट करते हैं, पैसा नहीं देते हैं। फिर होते हैं इंडस्ट्रियल सिकनेस, जैसे कई बार क्या होता है कि कोई ना कोई रिसोर्स या टेक्नोलॉजिकल चेंज हो गया या फिर कोई गवर्नमेंट की पॉलिसी है वो बदल गई, जिसके कारण से कंपनी अब उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है। तो जब कंपनी परफॉर्म नहीं करेगी तो अपने लोन भी सही समय से नहीं चुका पाएगी और इस कारण से अल्टीमेटली यहाँ पर जो बैंक्स हैं उनको ये लोन नहीं दे पाते हैं। फिर रेगुलेटरी है। रेगुलेटरी का मतलब कि जो भी रेगुलेटरी डायरेक्शंस दिए जाते हैं पब्लिक सेक्टर बैंक को, वो सही तरीके से नहीं कंप्लाई किए जाते हैं। जैसे अगर आप पीएनबी का ही केस देखेंगे तो पीएनबी के केस में जो स्विफ्ट वाली प्रॉब्लम हुई थी, स्विफ्ट की प्रॉब्लम मतलब कि फ़ोन करके जो भी यहाँ का ऑडिट किया गया था, ये ऑडिट सही तरीके से किया नहीं गया था और जो बैलेंस शीट है उसमें दिखा दिया गया था कि एवरीथिंग इज गोइंग गुड। और इस कारण से जो मेहुल चौकसी वाला केस हुआ था, नीरव मोदी वाला केस हुआ था, वो इसी कारण से ही हुआ था।
इसको बोलते हैं लेटर ऑफ अंडरस्टैंडिंग, एलओयू। ये लेटर ऑफ अंडरस्टैंडिंग के कारण से चीज़ें हुई थी। तो जो भी कंप्लायंसेस वगैरह दिए जाते हैं, अगर आप उसको नहीं फुलफिल करेंगे, सही तरीके से नहीं करेंगे, तो कहीं ना कहीं इस तरीके की प्रॉब्लम हमें देखने को मिलेगी ही मिलेगी। और यही चीज़ हमें एनपीए, मतलब एनपीए के रीज़न के तौर पर हमें यही चीज़ देखने को मिल जाती है। अब आखिर में क्या-क्या इंपैक्ट हुआ है इस एनपीए के कारण से? अब हुआ क्या है कि जो बैंक है उनके पास में उतने पैसे बचे नहीं हैं, तो जो भी प्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ है उसके लिए अब बैंक पैसा देने से थोड़ा झिझकने लगे हैं। In fact priority sector lending भी होती है, तो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग 40% की होती है, यहाँ पर भी पैसा देने से अब ये झिझक रहे हैं, बल्कि अब सोच रहे हैं कि प्रायोरिटी सेक्टर में देने से ज़्यादा अच्छा है कि स्टेट को दे दो। स्टेट को दे देंगे तो अल्टीमेटली स्टेट से पैसा कम से कम निकलवा तो सकते हैं। अगर मान लेते हैं कि पैसा नहीं सही समय पर पहुंचा तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ नहीं क्रिएट होंगी, तो इसी वजह से हमें डिक्रीज इन एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ और महंगाई भी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा इंक्रीज इन इंटरेस्ट रेट देखने को मिला। इसके अलावा reputational, operational and business risk for bank देखने को मिल रहा है। बाकी इसके अलावा पेंडेंसी ऑफ द केसेस हैं, लिमिटेड मैन पावर है, जिसके कारण से जो भी डेप्ट रिकवरी के केसेस हैं वो मतलब काफ़ी स्लो मोशन में, काफ़ी धीरे-धीरे चल रहे हैं। आखिर में एनपीए को लेकर के क्या-क्या किया जा सकता है और क्या-क्या किया गया है। एनपीए के लिए सरफेसी एक्ट लाया गया था, that is securitisation and reconstruction of financial assets and enforcement of security interest act मतलब 2002। यहां पर बोला गया था कि जो भी कोलैटरल यहां पर दिया जाएगा लोन के बदले में उसको बेच सकते हैं as a part of default in repayment. इसके अलावा डीआरटीज होती हैं, डेप्ट रिकवरी ट्रिब्यूनल। अब देखिए जो डीआरटी होती हैं ये बेसिकली कंपनी एक्ट के अंतर्गत होती हैं। ये जो कंपनी एक्ट है, कंपनी एक्ट क्या आप समझिए इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के अंतर्गत होती हैं। दो तरीके की चीजें होती हैं, एक होती है जो हमारी डीआरटी होती है जिसे बोला जाता है डेप्ट रिकवरी ट्रिब्यूनल, और दूसरी होती है जो हमारी नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल होती है, एनसीएलटी। जो डीआरटी होती है ये इंडिविजुअल के खिलाफ भी चलाई जा सकती है और कंपनी के खिलाफ में चलती है जो एनसीएलटी है। तो IBC that is insolvency and bankruptcy को 2016 में लाया गया था, जिसके म-, मतलब जिसके थ्रू अल्टीमेटली जो भी बैंक इंसॉल्वेंसी या फिर बैंक्रप्सी फेस कर रहे हैं तो उनके लिए कुछ ना कुछ यहां पर प्रोविजन किए गए हैं। इसके अलावा इंद्रधनुष प्लान भी लेकर के आया गया था, जो भी बैंक्स का कैपिटल अल्टीमेटली फंसा हुआ है उसको किस तरीके से रीवैम्प करना है, किस तरीके से सही तरीके से चलाना है, इसके लिए लाया गया था। नेशनल असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी भी है, जो भी बैंक के एनपीएज हैं यानी कि जो फंस गए हैं उनको किस तरीके से हम फाइनेंशियल स्टेबिलिटी और एफिशिएंट बना सकते हैं उसके लिए भी सिस्टम लाकर लेकर के आया गया था। एक और चीज़ है, यहाँ लिखी नहीं है बट समझ लीजिए, एक और चीज़ होती है जिसको बोलते हैं असेट मैनेजमेंट कंपनीज या असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज, ARCs बोलते हैं। अब जैसे कई बार क्या होता है कि कोई असेट यहाँ पर बैंक को जमा किया गया है बट वो सही तरीके से परफॉर्म नहीं कर रहा है। सही तरीके से परफॉर्म करने का मतलब, जैसे मान लेते हैं कि कोई ज़मीन अल्टीमेटली यहाँ पर दी गई थी एज पार्ट ऑफ असेट, लेकिन उसकी वैल्यू ही गिर गई है। तो जब वैल्यू गिर जाएगी तो अब यहाँ पर इस ज़मीन को अगर बैंक बेचेगी तो उसका कोई पैसा मतलब कुछ निकलेगा नहीं, कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा। तो इसके लिए जितने भी एआरसी कंपनीज वगैरह होती हैं, कई सारे कंसल्टिंग फर्म वगैरह होते हैं, वो इस असेट यानी इस ज़मीन को लेंगे, यहाँ पर कुछ रिक्रिएशन करेंगे, देखेंगे उस इलाके में क्या चीज़ चल सकती है। जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पर जिम बहुत अच्छा चलेगा तो ये लोग जिम बना देंगे। जिम बनाने के लिए जो भी खर्चा लगेगा वो खर्चा प्लस अपनी कंसल्टिंग फीस या जो भी इंटरेस्ट वगैरह है वो लेकर के अपना ये कंपनी लेकर के किनारे हो जाएगी और जो बचा हुआ पैसा रहेगा वो अल्टीमेटली बैंक को दे दिया जाएगा। इससे अपना जो भी पैसा रिकवरी करना है बैंक अपना रिकवरी कर लेता है। अगला आर्टिकल है unified payment interface that is UPI के बारे में। यूपीआई जैसा कि बेसिक्स आप लोग जानते होंगे कि यूपीआई जो होती है, जैसे बैंक्स के थ्रू ही अल्टीमेटली जो भी यहाँ पर शुरू में ऑथेंटिकेशन करना होता है, उसके बाद आप इंटर बैंक अपना मतलब जो भी ट्रांसफ़र करना है, मनी ट्रांसफ़र, वो आप लोग कर सकते हैं। यूपीआई को लेने के लिए क्या करना होता है, सबने यूपीआई यूज़ किया होगा, गूगल पे, फ़ोन पे, एटसेट्रा एटसेट्रा। क्या करना होता है, सबसे पहले आप लोग फ़ोन पे या गूगल पे जो भी है उसका आप एक अकाउंट बनाते हैं। अकाउंट बनाने के बाद उसे अपना एसएमएस के थ्रू ऑथेंटिकेट करते हैं। ऑथेंटिकेट करने के बाद में आप अपना बैंक चुनते हैं। बैंक चुनने के बाद में यहाँ पर एक एसएमएस के थ्रू केवाईसी की जाती है। केवाईसी के बाद में आपको अपना या तो आधार के साथ में लिंक करके या फिर जो भी डेबिट कार्ड है उसके साथ में आपको यहाँ पर ऑथेंटिकेट फिर से करना होता है। अब आपका बैंक ऐड हो गया है, नाउ यू कैन ट्रांजैक्ट. ये होती है यू, यूपीआई। अब यूपीआई का जो मेन बनाने वाला, इस्टेब्लिश करने वाला बॉडी है that is NPCIL, National Payment Corporation of India Limited. इसके बारे में भी बात करते हैं थोड़ा। यूपीआई कई सारे बैंक को एक जगह पर लेकर के आता है सिंगल मोबाइल फ़ोन एप्लीकेशन पर, और कई सारे बैंकिंग फीचर को यहाँ पर ऐड कर देता है। जैसे ट्रांसफ़र करना है, इंटर बैंक करना है, या आपको सेल्फ अपने ही दो अकाउंट है उसको एक एक से दूसरे में डालना है, ये सारे काम आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं। 2016 में एनपीसीआई के द्वारा बनाया गया था। ये जो यूपीआई है ये आईएमपीएस की सुविधा को यूज करता है, that is immediate payment service system. अब ये जो हमारा यूपीआई है कई और भी देशों ने अडॉप्ट कर लिया है, जैसे Oman, UAE, France, Nepal, Bhutan, Sri Lanka, Mauritius, etcetera etcetera. बहुत सारे कंट्रीज हैं जो आसपास की भी हैं। इसमें मेन जो आपको ध्यान रखना है वो है फ्रांस, यूएई और ओमान। ये बाहर की कंट्रीज है, बाकी तो हमारी आसपास की ही हैं।
एक और नया सिस्टम स्टार्ट किया गया है यूपीआई 123 पे। यूपीआई 123 पे का मतलब ये है कि बिना इंटरनेट कनेक्शन के अब पेमेंट की जा सकती है। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि आखिर में हुआ क्या है। आरबीआई ने यूपीआई के लिए कुछ नए रेगुलेशंस निकाले हैं। रेगुलेशन क्या निकाले गए हैं? इनहेंसिंग यूपीआई ट्रांजैक्शन लिमिट। अगर आप लोगों ने यूपीआई यूज़ किया होगा तो इसमें होता है कि एक दिन में मैक्सिमम आप 20 ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। ठीक है, मैक्सिमम 20 ट्रांजैक्शन दस दस रुपए की करेंगे तो भी बीस ट्रांजैक्शन, या फिर एक लाख रुपए तक की मैक्सिमम ट्रांजैक्शन आप कर सकते हैं। एक लाख रुपए से ऊपर जैसे ही होगा आपका यूपीआई ब्लॉक कर देगा कि अब ट्रांजैक्शन आप नहीं कर सकते हैं। अब आप 24 घंटे के बाद ही अपना ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। अब इससे दो दिक्कतें होती हैं। मान लेते हैं कि सपोज आपका म्यूचुअल फंड या कहीं पर आपने इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है, तो अगर बार-बार आपकी यूपीआई से पैसा कटता है तो यहां पर फ्लैग कर दिया जाता है। फ्लैग करने का मतलब ऐसा मान लिया जाता है कि कुछ यहां पर गड़बड़ी हो रही है। तो अब जैसे मान लेते हैं कि आपको सपोज म्यूचुअल फंड या इस तरीके से इन्वेस्टमेंट करना है तो कुछ यहां पर चेंजेस करने पड़ेंगे क्योंकि फ्लैग कर दिया गया है। दूसरा दिक्कत ये होता है, मान लीजिए आप कहीं हॉस्पिटल वगैरह में हैं या कहीं पर ऐसी जगह पर हैं जो इसेंशियल सर्विसेज के अंतर्गत आती है और आपको पेमेंट करनी है एक लाख से ऊपर, आप तो फंस गए। तो इसीलिए सरकार ने यह कहा कि हॉस्पिटल और जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है यहां पर अब लिमिट पांच लाख रुपए तक की होगी, एक लाख नहीं पांच लाख रुपए तक आप यूपीआई कर सकेंगे। ऑब्वियसली क्यूआर जैसे ही करेंगे वैसे ही वो देख लेगा और फिर अल्टीमेटली उसका ट्रांजैक्शन हो जाएगा। पहले ये चीज़ एक लाख पे थी, अब, अब ये जो एक लाख है कुछ कैटेगरीज को छोड़ दिया जाए, जैसे कैपिटल मार्केट कलेक्शन, यही जो हम लोगों ने अभी बात किया, क्रेडिट कार्ड की पेमेंट, लोन पेमेंट या इंश्योरेंस या फिर जो स्टॉक मार्केट है, इन सब चीज़ों के लिए लिमिट जो है वो दो लाख की बना करके रखी गई है। इसके अलावा है increased e mandate for recurring online transaction. अभी हम लोगों ने जैसे बात किया कि म्यूचुअल फंड है, आप मान लेते हैं दस दस हज़ार रुपए की एस आई पी करके रखे हुए हैं, तो दस दस हज़ार की जब एस आई पी कटेगी तो बैंक यहाँ पर आपको फ्लैग कर देगा कि यार दस दस हज़ार रुपए क्यों कट रहे हैं। तो इसके लिए कहा यह गया है कि अब जो नया लॉ निकाल करके लाया गया उसमें यह कहा गया है कि जो भी एडिशनल फैक्टर ऑफ ऑथेंटिकेशन है, ये एडिशनल फैक्टर ऑफ ऑथेंटिकेशन जो पंद्रह हजार की लिमिट पे थी वो बढ़ा करके एक लाख कर दी गई, यानी एक लाख तक आप अपना रिकरिंग, रिकरिंग का मतलब बार बार कटना, जैसे पहले पंद्रह हजार कटा, फिर पंद्रह हजार कटा, फिर पंद्रह हजार कटा, फिर पंद्रह हजार कटा, तो नॉर्मली दो से तीन ट्रांजैक्शन के बाद आपकी ट्रांजैक्शन हमेशा फ्लैग कर दी जाती है कि भाई ये पंद्रह पंद्रह हजार वाली चीज़ क्या है। तो इस वजह से अभी कहा गया है कि पंद्रह हजार नहीं, अब एक लाख तक की ट्रांजैक्शन आप बिना कोई दिक्कत के कर सकेंगे। इसके अलावा फिनटेक रिपोजिटरी को भी सेटअप किया जा रहा है, तो are reserve bank innovation hub इन मतलब दो हज़ार चौबीस से पहले पहले कहा जा रहा है कि अब ये ऑपरेशनलाइज कर दिया जाएगा। ये उतनी बड़ी न्यूज़ नहीं है, लेकिन ये सब चीज़ें जो बेसिक्स है ये आप लोग ध्यान रखिएगा कि क्या-क्या चीज़ें की गई हैं।
यूपीआई के बारे में अगर बात किया जाए तो कुछ नए फीचर भी ऐड किए गए हैं, जैसे क्रेडिट लाइन ऑन यूपीआई। अब जैसे यूपीआई के बेसिस पर आप प्री सैंक्शन क्रेडिट लाइन भी ले सकते हैं, यानी कि पैसा आपके अकाउंट में नहीं है लेकिन फिर भी कुछ पैसा आप उधार पे ले सकते हैं। दूसरा है UPI lite X. UPI lite X का मतलब यह है कि अब पैसे ऑफलाइन मार मतलब फॉर्मेट में आप मतलब भेज सकते हैं और ले भी सकते हैं। यूपीआई लाइट मतलब दो सौ रुपये तक की होती है और इस तरीके से आप ये अपना बिना इंटरनेट के भी जो एन एफ सीज होती है यानी नियर फील्ड कम्युनिकेशन होती है उसके थ्रू भी पैसा भेज सकते हैं। एन एफ सी क्या होती है, अब ये नया आ गया। कभी आप लोगों ने पीओएस पे ट्रांजैक्शन किया है? पीओएस मतलब इस तरीके से होता है, यहाँ पर नंबर लिखा होता है, जब भी मतलब बिलिंग वगैरह कराएंगे शॉपिंग मॉल या कहीं पर भी जाएंगे तो होता है। तो आपकी जो भी क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड है देखे होंगे यहाँ पर होता है आपका एक चिप। तो ये चिप और इसमें लगा चिप जब दोनों एक दूसरे के पास आएंगे, यानी दोनों को जब ऐसे चिपका करके रखेंगे, इसके ऊपर मैं ऐसे कार्ड लगा दिया मैंने, चिपकाएंगे तो इस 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 पैस मतलब जो यहाँ पर ये आ, मतलब जो भी को वो लगा हुआ है, जो चिप लगी हुई है, वो यहाँ डिटेक्ट होती है एनएफसी के थ्रू। मैग्नेटिक फील्ड होती है बेसिकली ये, यहाँ डिटेक्ट होगी, जो भी पैसा यहाँ पर भरा जाएगा वो यहाँ से ऑटो डिडक्ट हो जाएगा, यहाँ से पैसे कट जाएंगे। और यही चीज़ यूपीआई लाइट भी यूज करता है कि आप डिवाइस को चिपकाएंगे, जो भी एनएफसी है, जैसे मान लेते हैं आपने पीओएस पे लेकर के गए, यहाँ पर आपका जो भी क्यूआर आया स्कैन किया आपने, पैसे कट गए, ठीक। दूसरी होती है UPI tap and pay, same यही जो एनएफसी है वो क्यूआर देगा और अल्टीमेटली आप अपना सिंगल पे ट्रांजैक्शन से बिना पिन इंटर किए, वही बोला ना कि जैसे ही आप दिखाएंगे वैसे ही आपका पैसा कट जाएगा। जैसे होता क्या है कि जो भी यहां पर मान लीजिए छह सौ रुपए का आपका पेमेंट है तो छह सौ रुपये ये टाइप करेगा, यहां पर अल्टीमेटली जो इसकी स्क्रीन है इस स्क्रीन पर एक क्यूआर बन करके आ जाएगा। ये क्यूआर केवल और केवल छह सौ रुपए की ट्रांजैक्शन ही एक्सेप्ट कर सकता है और जैसे ही आपने उस पर टैप किया पैसा आपका कट जाएगा। एक और तरीका निकाला गया है हेलो यूपीआई, क्या आप मैसेज करेंगे हेलो और अल्टीमेटली आपका पैसा जो भी कटना है कट कटा जाएगा। इस तरीके से चीजें हैं। खैर ये बहुत खास नहीं है। एनपीसीआईएल के बारे में समझ लीजिए। एनपीसीआईएल जो इस पर स्टेटमेंट बनेगी उसमें एक स्टेटमेंट रहेगी कि ये जो एनपीसीआईएल है ये सोसाइटी एक्ट के अंतर्गत सॉरी ये सोसाइटी एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर किया गया है। ऑप्शन ये गलत होगा। क्यों? क्योंकि इसे कंपनी एक्ट के अंतर्गत यहां पर रजिस्टर किया गया है। यही एक स्टेटमेंट होगी जो मेरे हिसाब से आप गलत कर सकते थे। सोसाइटी एक्ट के अंतर्गत नहीं, दिस इज कंपनी एक्ट के अंतर्गत। बाकी तो खैर ये सब चीजें आप लोग जान ही रहे हैं कि आईएमपीएस करता है या फिर ई नाच लेकर के आया गया, that is national automated clearing house. जैसे क्रेडिट कार्ड की बिल वगैरह जो पेमेंट होती है वो इस ई नाच के थ्रू भी आप कर सकते हैं, या आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम हो गया, यूपीआई हो गया, ये सब चीजें की जाती हैं। एनपीसीआई ये आरबीआई और जो आईबीए है यानी इंडियन बैंक एसोसिएशन, इन दोनों का ज्वाइंट इनिशिएटिव है। जो भी पेमेंट एंड सेटलमेंट है उस पेमेंट एंड सेटलमेंट एक्ट 2007 के थ्रू इसको बनाया गया है और इस तरीके से मेनली काम करती है।
अगला है credit card network in India. अब देखिए, बैंक्स आपको केवल और केवल जो प्रोवाइड करती हैं वो है डिपॉजिट और लोन की सुविधा, डिपॉजिट और लोन की सुविधा। अब आपको अपना पैसा मान लेते हैं कि डेबिट करना है, निकालना है, क्या क्या ऑप्शन है? एक ऑप्शन होता है कि आप बैंक में जा करके वहां पर्चा भरिए और फिर पैसे निकालिए। दूसरा होता है डेबिट कार्ड के जरिए। अब जो डेबिट कार्ड होती है वो बैंक नहीं चलाती है, अलग अलग कंपनीज होती हैं। जैसे रूपे एक कंपनी है, ये इंडिया ने बनाई है। अब रूपे ऐसा नहीं है कि एसबीआई ने बना रखा है, रूपे बनाया गया है इसी एनपीसीआईएल के द्वारा। एनपीसीआईएल का मतलब यही जो कंपनी एक्ट के थ्रू यहां पर रजिस्टर करके रखी गई है। इसी तरीके से वीजा अपनी कंपनी है, अमेरिका की कंपनी है, ठीक है। मास्टर कार्ड हो गई, ये भी अपनी एक अलग कंपनी है। तो ये सब बेसिकली क्या है, फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं और ये बैंक के साथ में अपना टाई अप करती हैं। तो ऑब्वियसली यहां पर बैंक्स कुछ ना कुछ इनको पे कर रहा होगा, पैसे दे रहा होगा। तो इस पैसे देने के बदले में बैंक ऐसा नहीं है कि आपको पैसे नहीं काटेगा, एनुअल आपसे डेबिट कार्ड का चार्ज काटा जाता है और वो इसीलिए काटा जाता है क्योंकि बैंक को भी इनको पैसे देने पड़ रहे हैं। तो इस तरीके से हमारे यहाँ पर देखेंगे तो there are so many card network in India. जैसे रूपे के बारे में बात कर ही लिए, वीजा कार्ड हो गया, मास्टर कार्ड हो गया, एक और होती है मैस्ट्रो कार्ड होती है, मैस्ट्रो कार्ड। तो इस तरीके से मल्टीपल कार्ड होती है। तो अभी आरबीआई ने कहा है कुछ कार्ड को कि अब जो भी अनऑथराइज्ड पेमेंट्स आ रही हैं उनको आपको मतलब रोकना है, कि उनको आपको पेमेंट नहीं होने देना है। अब जैसे कई सारे ऑथराइज्ड कार्ड्स वगैरह होते हैं और ये अपना बैंक या नॉन बैंक के साथ में अपना टाई अप करके रखते हैं। नॉन बैंक का मतलब एनबीएफसी या फिर पेमेंट बैंक, जैसे एयरटेल पेमेंट बैंक हो गया, या फिर आप लोगों ने सुना होगा आ, तमाम आते हैं, आई थिंक एक का नाम था मुझे ध्यान नहीं आ रहा है अभी, धन धन धनी करके एक है, यस धनी करके एक ऐप आई है, वो भी अपना डेबिट कार्ड प्रोवाइड करता है। तो इस तरीके से there are so many NBFCs जो कि इस तरीके के कार्ड के साथ में अपना आ, मतलब नेटवर्क बना करके रखे हुए हैं। ये बैंक, मर्चेंट और कस्टमर आपस में सबको लिंक करते हैं। इसके बदले में एक फी चार्ज की जाती है जो एमडीआर कहलाती है, merchant discount rate. Merchant discount rate ये डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड ट्रांजैक्शन के बदले में ली तो जाती है। एक और होता है जैसे जो पीओएस है, तो जो भी पीओएस यहां पर लगाया जाता है उसके बदले में भी ढाई परसेंट ये पैसा चार्ज किया जाता है, ठीक है। तो ये एमडीआर होती है, ढाई परसेंट इसको बोलते हैं एमडीआर। यानी जो शॉपकीपर है उसको ये पैसे देने हैं। अब शॉपकीपर थोड़ा सा हो गया ना कि ये क्यों पैसे दे, इसके लिए क्या करता है, जनता को बोल देता है कि ढाई परसेंट आपका एक्स्ट्रा लगेगा जो भी अमाउंट है, तो ये ले लेता है पैसा।
Bank typically dominate the choice of card network. Bank वाले नॉर्मली आप जाएंगे तो वीज़ा कार्ड आपको दे देते हैं, आपको स्पेशली बोलना पड़ता है कि कौन सा कार्ड आपको चाहिए। अब, अब जैसे पीएनबी में जाएंगे रुपे कार्ड आपको पकड़ाया जाएगा, अगर आप एसबीआई में जाएंगे तो या तो वीज़ा दिया जाएगा या मैस्ट्रो दिया जाएगा। तो अगेन डिपेंड करता है बैंक वाले क्या, अब इनको भी प्रॉफिट हो रहा है, जहां से प्रॉफिट ज़्यादा मिलेगा वहां पर ये बैंक दे देते हैं। तो कार्ड के लिए जैसे वीज़ा हो गया, मास्टर कार्ड हो गया, रुपे कार्ड हो गया, डिनर कार्ड हो गया, अमेरिकन एक्सप्रेस एमएक्स कार्ड इसको बोलते हैं। तो इस तरीके के कई सारे कार्ड यहाँ पर भी होते हैं, ठीक है। तो रुपे जो होता है इंडिजिनस पेमेंट नेटवर्क है, अभी हम लोगों ने बात किया, एनपीसीआई ने बना के रखा हुआ है। Debit card segment is dominated by RuPay और, अ, मतलब बहुत सारे, बहुत सारे, बस आप ये समझ लीजिए कि बहुत ज़्यादा इनका ट्रांजेक्शन हो रहा है, रुपे डोमिनेट कर रही है इंडियन मार्केट, तो आप ऐसे समझ लीजिएगा। बाकी इसके अलावा जो वीज़ा और मास्टर कार्ड है ये क्रेडिट कार्ड में डोमिनेट करती है, रुपे डेबिट में करती है, क्रेडिट कार्ड में मास्टर और रुपे करती है 90% है। अब आजकल देखे होंगे आप लोग कि रुपे कार्ड को क्रेडिट कार्ड में भी काफ़ी प्रमोट किया जा रहा है, तो ये भी चीज़ ध्यान रखने वाली है। कई सारे रेगुलेशंस है of card network ecosystem in India. जैसे आरबीआई को बोला गया है कि this is the primary regulator, so RBI is responsible for overseeing and regulating payment system in India including card network under this Payment and Settlement Act twenty two thousand seven. Governing legislation, अब यहां पर भी सेम यही बातें कही गई हैं कि पेमेंट सिस्टम, ये जो सिस्टम है ये payment to be affected between a payer and beneficiary को लेकर के आखिर में क्या होगा, ट्रांजैक्शन अगर फंस जाती है तो क्या होगा, इन सब चीजों को लेकर के यहां पर पेमेंट एंड सेटलमेंट एक्ट में बताया गया है। So payment system includes system enabling credit card operation. किस किस को हम पेमेंट सिस्टम के अंतर्गत रखेंगे? क्रेडिट कार्ड का ऑपरेशन हुआ, डेबिट कार्ड का हुआ, स्मार्ट कार्ड का हुआ, या फिर मनी ट्रांसफर हुआ। तो इन सारी सिचुएशंस में अल्टीमेटली फ्लैग कर दिया जाता है कि क्या-क्या हुआ है। और एक चीज जो इंपॉर्टेंट है, स्टॉक एक्सचेंज की जो भी ट्रांजैक्शन होती है उसको हम पेमेंट सिस्टम में नहीं काउंट करते हैं। This is very very important कि स्टॉक एक्सचेंज को हम लोग काउंट नहीं करते हैं। पेमेंट एंड सेटलमेंट एक्ट 2007 में यह बात बोली गई है कि इनका मेन जो काम यही है कि जो भी पेमेंट से रिलेटेड चीजें हैं उनका रेगुलेशन करना, उसका सुपरविजन करना, जिससे कि अल्टीमेटली जो भी हमारा ट्रांजैक्शन हो रहा है वो सेफ और एक अकाउंटेबल मैनर में भी होता रहे। दो चीजें प्राइमरली हैं, एक तो पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम और दूसरी है board for regulation and supervision of payment and settlement system regulation. जरूरत नहीं है, बस आपको ये जान लेना है कि ये जो एक्ट है कवर क्या-क्या करता है, दैट्स इट, ठीक है। स्पेशली इसमें ध्यान रखना है कि this does not, uh, cover the stock market. Stock exchange या स्टॉक में आपने जो भी चीजें की हैं वो सब यहां पर नहीं काउंट होती है। अगला आर्टिकल है इंश्योरेंस लैंडस्केप इन इंडिया से रिलेटेड। अभी हाल फिलहाल में हुआ क्या है कि जो एनआईए है यानी कि नेशनल इंश्योरेंस एकेडमी ने अपनी एक रिपोर्ट निकाली है इंडियन इंश्योरेंस लैंडस्केप को लेकर के।
इसमें कई सारी बातें बोली गई हैं। हालांकि इस आर्टिकल को हम लोगों ने पहली वाली जो आर्टिकल थी, पुरानी वाली जो मैगजीन थी, उसमें भी डिस्कस कर रखा है। एक बार जरा इसको गो थ्रू कर ही लेते हैं, कुछ नया होगा तो ठीक है, अदरवाइज एक बार रिवीजन हो जाएगा। पहला जो यहां पर पॉइंट बोला गया है वो है हेल्थ प्रोटेक्शन गैप को लेकर के। अब जैसे मान लेते हैं कि कोई एक व्यक्ति है, ठीक है, बीमार हो गया, इसने खर्चा जो किया, जो खर्चा किया है, मान लेते हैं कि वो पंद्रह सौ रुपये खर्च किया है, ठीक है, पंद्रह सौ रुपये इसने खर्च किया है, लेकिन इसके पास जो पैसे थे वो केवल और केवल पांच सौ रुपये थे, तो हजार रुपए का एक गैप निकल करके आ रहा है। इसी हजार रुपए के गैप को बोलते हैं हेल्थ प्रोटेक्शन गैप, कि वह हजार रुपए की फुलफिलमेंट नहीं कर पा रहा है। तो जो हेल्थ प्रोटेक्शन गैप है 73% लगभग लगभग 40 करोड़ से ऊपर इंडिविजुअल विदाउट हेल्थ इंश्योरेंस है। HPG that is health protection group, sorry health protection gap. It is the difference between level of healthcare cost which would be required to meet consumer need versus the amount that would be available to cover those costs. जो हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया, सेम वही डेफिनेशंस यहाँ पर लिख दी गई हैं। अगला है प्रोटेक्शन गैप को लेकर के। प्रोटेक्शन गैप का मतलब यही चीज़ है कि आखिर में प्रोटेक्ट करने के लिए ज़रूरत कितनी है और कितनी फुलफिल की जा पा रही है। तो अगेन वही है, ज़रूरत कितनी है, कितनी फुलफिल की जा पा रही है, और ये बीच में बच जा रहा है आपका एक गैप। तो ये जो प्रोटेक्शन गैप है वो अलग-अलग तरीके की है, जैसे लाइफ इंश्योरेंस को लेकर के हो गया या फिर मोर्टेलिटी को लेकर के हो गया। तो जो लाइफ इंश्योरेंस को लेकर के हमें गैप दिख रहा है वो 87% है, मतलब बहुत ज़्यादा है। मोर्टेलिटी को लेकर के 90% है, और ये जो गैप है वो 26 से 35 साल के एज ग्रुप को बीच में देखने को हमें मिल रहा है। तो इंश्योरेंस प्रोटेक्शन गैप क्या हो गया कि जो भी इंश्योरेंस की ज़रूरत है और जितना कर पा रहे हैं, so it is the difference between optimal, जितनी ज़रूरत है, एंड एक्चुअल कवरेज, ठीक, इन दोनों के बीच का जो गैप हो गया बन गया आपका प्रोटेक्शन गैप, इंश्योरेंस प्रोटेक्शन। अब मोर्टेलिटी भी सेम चीज़ होगी कि मोर्टेलिटी से बचाने के लिए जितनी भी रिक्वायर्ड रिसोर्सेज हैं और जितने की फुलफिलमेंट की जा पा रही है, that's it. Natural catastrophe insurance भी होती है, मतलब अगर किसी भी नेचुरल कैटास्ट्रॉफी यानी डिजास्टर के कारण से अगर डेथ वगैरह होती है या फिर कुछ प्रॉब्लम होती है, देन उसके लिए भी इंश्योरेंस होती है। तो पंचानवे परसेंट इंडिविजुअल यानी कि जो इंडिया की पॉपुलेशन है उनके पास में ऐसा कोई इंश्योरेंस नहीं है। पेंशन एंड एन्युटी कवरेज 24% जो इनरोल्ड लोग हैं they are enrolled in employee retire retirement schemes. Crop insurance भी, अब क्रॉप इंश्योरेंस जो पहले प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना थी वो डिक्लाइन कर गई है, 6.1 करोड़ जो थी वो अब 5.2 करोड़ पे आ गई है। तमाम दिक्कतें हैं इन सब चीज़ों के पीछे, देखिए अलग-अलग तरीके की।
अगर इंश्योरेंस सेक्टर के बारे में अगर बात किया जाए तो इंश्योरेंस सेक्टर इंडिया की टेंथ लार्जेस्ट मार्केट है और इसी चीज को देखते हुए जो बाहर के फॉरेन प्लेयर्स हैं they are coming to India. So insurance penetration अगर देखा जाए, इंश्योरेंस पेनिट्रेशन का मतलब कितने जीडीपी में कितना प्रीमियम कलेक्ट हो रहा है, दैट मींस कितने percentage of people are enrolling themselves into the insurance scheme. तो जो भी इंस्टॉलमेंट वगैरह दी जाएगी, जो भी प्रीमियम वगैरह दी जाएगी, वो जीडीपी में कितना कंट्रीब्यूट हो रही है। सो इंश्योरेंस पेनिट्रेशन बढ़ा तो है, लेकिन 2.7% से 4.2% हो गया है, बड़ा मिनिमल चेंज देखने को हमें मिल रहा है। सिमिलरली इसी तरीके से इंश्योरेंस डेंसिटी है। सो इंश्योरेंस डेंसिटी का मतलब जितना भी प्रीमियम कलेक्ट किया गया है, ठीक है, और कंट्री की जो पॉपुलेशन है, इन दोनों का जो रेशियो होता है उसे बोलते हैं इंश्योरेंस डेंसिटी। ये भी बढ़ी है, ये भी बढ़ी है, ठीक, दोनों ही चीजें बढ़ी हैं। इंश्योरेंस के लिए रेगुलेशन के बारे में अगर बात किया जाए तो एक है इंश्योरेंस एक्ट 1938 का, दूसरा है insurance regulatory and development authority of India, that is IRDAI, जो स्टैट्यूटरी बॉडी भी है, और इसका मेन काम यही होता है इंश्योरेंस रिलेटेड जो भी बिजनेसेस वगैरह चल रहे हैं उनको रेगुलेट किया जाए, उनको प्रमोट किया जाए। इंश्योरेंस की डिवीजन हो गई जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर में आती है, और नेशनल इंश्योरेंस एकेडमी हो गई जो बेसिकली इंश्योरेंस, पेंशन और इन सारी चीज़ों में रिसर्च एंड डेवलपमेंट का मेन काम यहाँ पर किया जाता है। अगला आर्टिकल है reserve bank integrated ombudsman scheme. समझते हैं पूरा मैटर क्या चीज़ है। ओम्बड्समैन का मतलब होता है किसी तरीके की, अगर मान लेते हैं कि कोई आ, दो पक्ष के बीच में जब विवाद हो जाता है तो विवाद होने के बाद में अल्टीमेटली ओम्बड्समैन लाई जाती है, यानी कि दोनों के बीच में सुलह कराने के लिए एक तरीका निकाल करके ग्रीवांस को एक तरीके से समझिए कि सॉर्ट आउट करने के लिए तरीका निकाला जाता है। तो पहले अगर बात कर लिया जाए बेसिक्स की कि आरबीआई के ओम्बड्समैन स्कीम में आखिर क्या है, ये 2021 की स्कीम निकाली गई थी। इसके बैकग्राउंड के बारे में बात करें तो ये एक अल्टरनेट ग्रीवांस रिड्रेसल मैकेनिज्म के तौर पर लेकर के आया गया था। So integration of existing scheme की गई थी। बहुत सारी स्कीम उस समय चल रही थी, जैसे banking ombudsman scheme, ombudsman scheme for NBFCs और ombudsman scheme for digital transaction, ये 2019 में बनाई गई थी। इन तीनों को मिला करके एक कर दिया गया, that is integrated ombudsman scheme. इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि जो भी कस्टमर के कंप्लेंट आ रहे हैं उनको कॉस्ट फ्री तरीके से सॉल्व किया जाए। स्कीम में कहा गया है कि one nation one ombudsman approach को लेकर के हमें आना है, जहां की अलग-अलग तरीके, जैसे क्या होता है जब 75 चीजें होती हैं तो कंफ्यूजन बहुत होती है कि किसके पास जाना है, क्या करना है, तो कहीं ना कहीं आदमी फिर कह देता है छोड़ो जाने दो।
कवरेज क्या क्या है? कॉमर्शियल बैंक जितने भी शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक्स हैं, ठीक है, कोऑपरेटिव बैंक्स जितने भी हैं, इसके अलावा एनबीएफसीज हो गए जितने भी है, जैसे मुथूट हो गया, तमाम तरीके के मुथूट है, फिर बजाज फाइनेंस है, बजाज आलियांज, ये सब है। पेमेंट सिस्टम पार्टिसिपेंट्स होंगे और क्रेडिट इंफॉर्मेशन कंपनी, सब के सब यहाँ पर कवर किए जा रहे हैं। ओम्बड्समैन के अगर अपॉइंटमेंट के बारे में बात किया जाए तो आरबीआई अल्टीमेटली इसे अपॉइंट करेगी, आरबीआई के द्वारा हो गया, और आरबीआई का मतलब एक तरीके से समझ लीजिए गवर्नमेंट ही हो गया। हैंडलिंग ऑफ कंप्लेंट के बारे में अगर बात किया जाए तो 24 ऑफिसर्स रहेंगे जो कि इस आरबीआई ओम्बड्समैन के तौर पर रहेंगे, जिसे ORBIO बोलते हैं, ऑफिसर आरबीआई ओम्बड्समैन मतलब कहते हैं इनको। और दूसरी होती है centralise receipt and processing centre, that is CRPC। तो इन लोगों के द्वारा ये पूरी कंप्लेंट वगैरह ली जाएंगी। अब अगर इस स्कीम के रिपोर्ट के बारे में बात किया जाए, अब ये हाल में जो रिपोर्ट निकाली गई है इसमें यह कहा गया है कि जो भी कंप्लेंट आई थी 7 लाख कंप्लेंट के आसपास रिसीव की गई थी इस जो ऑफिसर ओम्बड्समैन है और जो हमारी सेंट्रल डिपॉजिटरी है। जो मोड ऑफ कंप्लेंट थी मैक्सिमम डिजिटल मोड में आई है 85.64%। जो डिस्पोजल रेट है वो भी 98% रहा है, यानी कि मैक्सिमम केसेस को सॉल्व कर दिया गया, और वो भी म्यूचुअल सेटलमेंट, कंसिलिएशन और मेडिएशन की ही मदद से। अब देखिए ये तो कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये जो ओम्बड्समैन स्कीम की बेसिक्स है ये जरूर आप लोग एक बार देख लीजिएगा क्या है। अगर मान लेते हैं किसी भी इंश्योरेंस कंपनी को लेकर के ग्रीवांस है तो उसके लिए इंश्योरेंस ओम्बड्समैन है। अगर मान लेते हैं कि किसी लेजिस्लेशन को लेकर के है इंश्योरेंस में, तो उसके लिए भी ओम्बड्समैन के लिए हमारी इंश्योरेंस वाली स्कीम है। और पेंशन के लिए अगर है तो PFRDA है उसके लिए। तो ये सब चीज़ें अलग-अलग यहाँ पर भी सिस्टम है। अगला umbrella organisation for urban cooperative bank. अब देखिए जो हमारे पास में अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है ये अपना एक नया बॉडी बनाया है, that is national urban cooperative finance and development corporation limited. ये जो national federation for urban cooperative bank and credit society limited है, ये एक मल्टी स्टेट सोसाइटी एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर की गई है as a part of national cooperative. Cooperative act जो 1997 का बेसिकली है, 2011 वाला 97 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू बनाया गया था, उसमें जो मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी है इसको ही एक्सेप्ट किया गया है, बाकी की चीज़ों को रिजेक्ट किया गया है। ये हम लोगों ने पॉलिटी का जो PT365 है उसमें डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। अगर इस बॉडी के बारे में बात करें तो ये अपेक्स लेवल प्रमोशनल बॉडी है, जो भी अर्बन जो कोऑपरेटिव बॉडीज है उनको लेकर के और जो क्रेडिट सोसाइटी लिमिटेड है उनको लेकर के। काम क्या है इनका? काम देखिए दो है, एक ट्रेनिंग और रिसर्च कराना और दूसरा है CBS यानी कि जो कोर बैंकिंग सॉल्यूशंस है उनको प्रोवाइड करना। बाकी इसके मेंबर वेम्बर ये सब छोड़िए, कोई मतलब नहीं है इसका।
अब यहाँ पर अगर बात किया जाए इस बॉडी के बारे में तो 2019 में आरबीआई ने इसको अप्रूवल दिया था National Federation for Urban Cooperative Bank and Credit Society के फॉर्मेशन के लिए। ये जो भी अर्बन कोऑपरेटिव बॉडीज हैं उनके लिए मतलब एक रिजॉल्विंग पावर लेकर के आ रहा है कि अगर किसी तरीके का कोई भी इशू होता है then it can be resolve through this. यहाँ से ये सारी चीज़ें रिजॉल्व की जा सकती हैं। प्रॉब्लम क्या क्या होगा वो यहाँ पर हम लोग डिस्कस कर सकते हैं। जैसे मान लेते हैं अगर किसी कैपिटल या लिक्विडिटी की प्रॉब्लम होती है तो उसके लिए अल्टीमेटली हमारे पास में ये बॉडी आ गई है कि जो कि लिक्विडिटी और कैपिटल को मेंटेन करेगा। तो कैपिटल बेस 300 करोड़ का यहाँ पर ये मैनेज किया जाएगा। इसके अलावा it will also facilitate regulatory compliances, जो भी बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के अंतर्गत में जो भी कंप्लायंसेस है वो भी ये फुलफिल करवा रहा होगा। It will also develop a sharing platform, जहां पर जो भी सर्विसेज है उसको अगर शेयर करना है कम कॉस्ट पे then it can also be done. अब जैसे ऐसे समझ लीजिए, जैसे नाबार्ड है तो नाबार्ड का मेन काम होता है जो भी रीजनल रूरल बैंक्स है, आरआरबीज हैं, ठीक है, उन लोगों को ये सपोर्ट किया जाता है इन लोगों के द्वारा। शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक है, ये लोग अपना कोई दिक्कत नहीं है, ये लोग तो आरबीआई के द्वारा गवर्न होते ही हैं, आरबीआई इनको देखती ही देखती है। इसी तरीके से एचएफसीज होती हैं जो हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज होती हैं, तो हाउसिंग के लिए ये बेसिकली देखी जाती हैं, ये भी सोसाइटी एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर्ड है। सिमिलरली इसी तरीके से कोऑपरेटिव के लिए अब यहाँ पर एक नया बॉडी बना दिया गया जो कोऑपरेटिव्स को देखेगा, दैट इज यही हमारा National Urban Cooperative Finance and Development Corporation Limited, ये बना दिया गया। अब बात समझ में आ गई होगी क्या चीज़ काम करना है इसका। तो यहाँ पर जो भी ये हमारी बॉडी है, नेशनल जो अर्बन कोऑपरेटिव बॉडी बनाई गई है, इसे एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर रजिस्टर किया गया है आरबीआई में, और it is a type two non banking financial company non deposit, ठीक है, एनबीएफसी नॉन डिपॉजिट के तौर पे इसको लीगल स्टेटस दिया गया है। बाकी इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये सब चीज़ें तो खैर समझ में आ रही होंगी। Next one is National Bank for Finance Infrastructure and Development. अब जरा इसके बारे में डिटेल समझिएगा, this is very important article. और यहाँ पर जो मेन फंडा है वो समझना है इस चीज को लेकर के, डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन डीएफआई को लेकर के। डीएफआई क्या चीज होती है समझते हैं एक एग्जांपल लेकर के। जैसे सिडबी का नाम आप लोगों ने सुना होगा, S I D B I, SIDBI, Small Industrial Development Bank of India. ये एक तरीके का बैंक है, ठीक, लेकिन ये बैंक नॉर्मल बैंकिंग एक्टिविटी नहीं करता है। ये करता है जो भी एमएसएमई सेक्टर की जो भी कंपनीज हैं उन लोगों को सपोर्ट करता है, चाहे लोन के फॉर्मेट में या फिर इनके डिपॉजिट तो खैर नहीं लेता है, मेनली लोन या फिर क्रेडिट प्रोवाइड करता है। तो सिडबी का मेन काम होता है जो भी स्मॉल इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, ठीक है, तो स्मॉल इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए सिडबी को बनाया गया है। सिमिलरली इसी तरीके से आईसीआईसीआई बनाई गई थी, ठीक है, ये बनाई गई थी एज अ जो हमारी डीएफआई है, that is development finance institution, लेकिन बाद में ये आईसीआईसीआई बैंक बन गया और ये जो डीएफआई थी यानी कि जो आ, मतलब डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन है, ये इसी आईसीआई बैंक में आगे जाकर के मर्ज हो गया। सबसे पहली जो डीएफआई, डीएफआई आखिर में होती क्या है? डीएफआई का मतलब होता है कि किसी एक पर्टिकुलर काम के लिए, किसी एक पर्टिकुलर काम के लिए अगर कोई एक बॉडी बना दी जाए, ठीक है, जो कि फाइनेंस से रिलेटेड का काम कर रही होगी, इसी को बोलेंगे हम लोग डीएफआई। जैसे हम लोगों ने सिडबी के बारे में बात किया, सो इसका मेन काम है एमएसएमई को सपोर्ट करना, एमएसएमई को प्रमोट करना। तो इसके लिए जो भी इंफ्रा मतलब कि, अ, फाइनेंस के काम कर रही है, यानी बैंकिंग एक्टिविटी कर रही है, that would be considered development finance institution. सबसे पहली जो डीएफआई बनाई गई थी वो आईएफसी बनाई गई थी, 1948 में बनाई गई थी, ठीक है। अब जैसे ये, अ, basically this is Indian Finance Corporation हो गया, तो ये जो बेसिकली, अ, फाइनेंस के लिए चीजें बनाई जाती हैं, इसको देखा गया कि ये जो मतलब वर्क कर रही है, इसकी जो फंक्शनैलिटीज हैं, वो कहा गया कि यार ये फेल हो गई है, काफी पुराने तर्ज पे हो गई है, now in this world it will not work. और ये 1990 से इनफैक्ट कहा जा रहा है कि ये जो डीएफआई है वो काम करना बंद कर दी है। तो अभी रिसेंट में हुआ ये है कि जो यूनियन मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस है, इन्होंने इस National Bank for Finance Infrastructure and Development Bank को मतलब, अ, 2019 में ही बेसिकली इसको बनाया गया था, तो इसके लिए कहा गया है कि चलो देखते हैं इसमें क्या चीज़ें चल रही हैं। तो बेसिकली इसकी मीटिंग की गई थी इसके रिव्यू करने के लिए। इसमें क्या-क्या हाईलाइट निकल के आए हैं, इसमें ये निकल करके आया कि लॉन्ग टर्म इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग की जा रही है, यानी पंद्रह पचास से ये पंद्रह बीस साल होगा, पचास नहीं पंद्रह बीस साल के लिए पचास परसेंट सैंक्शन प्रोजेक्ट दिए जा रहे हैं। इसके अलावा कोलैबोरेशन हो रही है, एडवाइजरी सर्विसेज की जा रही हैं, जैसे IFC International Bank Corporation, sorry International Finance Corporation है, सेम वैसे यहाँ पर जो हमारी National Bank for Finance Infrastructure Development है वो भी सेम ऐसा ही काम करती है। ये जो नेशनल बैंक है ये 2021 में बनाई गई थी, 2019 में एक काम चल रहा था, तो 2021 में बनाई गई थी। और जब ये बनाई गई थी, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, तो इस समय अपोजिशन ने बड़ा हो हल्ला किया था कि ऐसा चीज़ नहीं ले आना चाहिए, बिकॉज तभी बोल दिया गया था कि ये फेल हो जाएगी, इट विल नॉट वर्क। अब यहाँ पर देखिए लॉन्ग टर्म के लिए जो भी फाइनेंस वगैरह देना होता है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, वो इसके थ्रू दिया जाता है। इसके अलावा बॉन्ड, डेरिवेटिव्स, इनको भी स्ट्रेंथन करने का काम करते हैं। It will also sustainably boost the country's economy. कहीं ना कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा, यानी कि कैपिटल फॉर्मेशन की जा रही है, तो कैपिटल बनेगा तो इकोनॉमी भी अच्छी खासी ग्रो करेगी। रेगुलेशन के लिए आरबीआई है, आरबीआई जो है ऑल इंडिया फाइनेंस इंस्टीट्यूशन के तौर पर इसको रेगुलेट करेगा। स्टेक होल्डर पे देखें तो गवर्नमेंट की अभी हाल फिलहाल में पूरी, अ, स्टेक है, लेकिन गवर्नमेंट केवल और केवल 26% रखने वाली है। जो बचा हुआ आपका कितना परसेंट हो गया, 74% है। ये अल्टीमेटली इसको अलग-अलग जो, अ, कंपनीज हैं, जैसे पेंशन फंड हो गया, सॉवरेन वेल्थ फंड हो गया, मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशन, इंश्योरर, जितने भी लोग हैं इन लोगों को दे दिया जाएगा। सवाल यहां पर क्या बनेगा समझिएगा।
सवाल यहां पर यह बनेगा सबसे पहले कि डीएफआई क्या होती है, तो बेसिक्स आपको पता होना चाहिए। दूसरी चीज, पहली डीएफआई कब बनाई गई है, तो पहली डीएफआई बनाई गई थी 1948 में। क्या ये डीएफआई को बोला गया था कि यस इट, इट हैज फेल्ड, तो आप बोलेंगे yes it has failed in the history, पुराने समय पे ये फेल हो रखी है। इसके अलावा जो ये हमारी नेशनल जो bank for finance infrastructure development बनाया गया है, इसमें सरकार की हिस्सेदारी रहेगी 26%, तो जो बचा हुआ 74% है क्या वो एक आम इंडिविजुअल भी खरीद सकता है क्या? आंसर इज नो। जो बड़ी बड़ी चीजें हैं यानी कि, अ, multilateral institution, sovereign wealth fund, pension fund, insurer, financial institution, bank, ये सब चीजें केवल खरीद सकती हैं, इंडिविजुअल खरीद नहीं सकता है। ये सब जगह होंगी जहां upsc आपको थोड़ा सा ट्रिक करने की कोशिश करेगा। अगर ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के बारे में बात करें, एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए एग्जिम बैंक है, नाबार्ड जो है वही जो आरआरबीज है उनके लिए है, एनएचबी जो हाउसिंग बैंक है उसके लिए है, सिडबी जो एमएसएमई के लिए काम करती है उसके लिए है। यहाँ पर they all are you can say DFIs, they all are DFIs. ये सभी जो हैं वो एक तरीके की जो हमारी डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन है वो होती है। अगला आर्टिकल है pension fund regulatory and development authority, PFRDA। अब देखिए ये जो पीएफआरडीए है इसमें कुछ यहाँ पर अमेंडमेंट्स किए गए हैं और जो अमेंडमेंट किए गए हैं उसके बारे में यहाँ पर कुछ चीज़ें लिखी गई हैं, बट आई डोंट थिंक इसमें कुछ खास क्वेश्चन बनना चाहिए, एक बार गो थ्रू कर ही लेते हैं। पेंशन फंड में अमेंडमेंट जो किया गया है उसमें ये, उसमें बेसिकली एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म किए गए हैं। This is administrative reform. क्या एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म किया गया है? यहां पर कंप्लायंसेस जो हैं उनको बढ़ाने के बारे में बात की गई है। कंप्लायंसेस में किस तरीके से जो साइबर सिक्योरिटी है उसको लेकर के आइए, आउटसोर्सिंग पॉलिसी को लेकर के आना है। इसके अलावा जो भी स्पॉन्सर्ड बैंक है कंपनी एक्ट के अंतर्गत उसके गवर्नेंस पर बात की गई है। प्लस जो भी पेंशन फंड्स हैं उनको भी डिस्क्लोज करना है। Implementation of fraud prevention and mitigation policy by central record keeping agency, fit and proper criteria for principal officers of both the sponsor and pension fund similar to those prevalent under SEBI. तो आई डोंट थिंक इस पर कोई खास क्वेश्चन बनना चाहिए, लेकिन एक बार गो थ्रू करना है तो कर सकते हैं। दूसरा जो अमेंडमेंट किया गया है वो है नेशनल पेंशन सिस्टम ट्रस्ट के अंतर्गत। यहां पर भी सेम वही एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस किए गए हैं कि जो भी अपॉइंटमेंट ऑफ ट्रस्टीज हैं उनमें सिंप्लीफाई किया गया है जो भी इसका प्रमोशन है। इसके अलावा जो भी ट्रस्टी बैंक होंगे इनको बोला गया है कि they propose to change their status और constitution, it shall obtain prior approval of the PFRDA। तो इसमें कुछ खास ऐसा सवाल बनने वाला नहीं है, इसके बेसिक्स पर जरूर बन सकता है। तो बेसिक्स को एक बार देख लीजिए कि pension fund regulatory and development authority, so इसको 2003 में एस्टैब्लिश किया गया था पीएफआरडीए एक्ट के तहत।
स्टैट्यूटरी बॉडी है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत काम करती है, हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। कंपोजिशन जो होती है इसमें कुछ खास है नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही अपॉइंट किए जाते हैं। काम क्या क्या है, एक तो पेंशन से related educating subscriber and public, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोशन करना है, अवेयर करना है लोगों को। एनपीएस में इंटरेस्ट लोगों को लेकर के आना है कि एनपीएस में आप आ जाइए चूंकि पेंशन खत्म हो गया है। इसके अलावा एक रेगुलेटरी इंटरमीडियरी के तौर पे काम करता है, जैसे एनपीएस ट्रस्ट हो गया, पॉइंट ऑफ प्रेजेंस हो गई, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो ये छोटी सी बात थी पीएफआरडीए को लेकर के। कुछ छोटी मोटी न्यूज और भी है, दैट इज प्रोजेक्ट गाया। गाया आप लोगों ने नाम सुना होगा, ये बेसिकली इन्वायरमेंट में काफी, अ, फेमस है। गाया का मतलब होता है मदर अर्थ। मदर अर्थ का मतलब ये है कि अगर आपने कहीं से भी किसी भी चीज को डिस्टर्ब अगर किया है तो इट विल कम बैक, ये वापस आएगी और जब आएगी तो क्यूमुलेटिव फॉर्मेट में आएगी। तो गाया से आप लोग ध्यान रख सकते हैं कि अगर इन्वायरमेंट से रिलेटेड किसी भी तरीके का अगर फाइनेंस किया जा रहा है तो वो प्रोजेक्ट गाया कहलाएगा, सिंपल, ठीक है। अब यहां पर जो है ये बैंक ऑफ स्पेन और जो इंटरनेशनल सेटलमेंट इनोवेशन है इसके द्वारा किया जा रहा है। क्या-क्या यूज किया जाएगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज किया जा रहा है, इसके अलावा लार्ज लैंग्वेज मॉडल वगैरह यूज किया जा रहा है फॉर क्लाइमेट रिलेटेड रिस्क। अगला है डीएसआईबी। डीएसआई का मतलब होता है डोमेस्टिक सिस्टमैटिकली इंपॉर्टेंट जो बैंक्स होते हैं, इनको बोला जाता है they are too big to fail. जैसे बड़ी बड़ी, जैसे एसबीआई है, क्या एसबीआई कभी फेल हो सकता है? ऑब्वियसली नहीं। एसबीआई फेल हुआ इसका मतलब पूरी इकोनॉमी खत्म है। बड़ी पीएनबी हो गया या फिर आईसीआईसीआई हो गया, ये सब बड़े बड़े बैंक्स हैं, they are too big to fail. In fact ये they can never be failed, आप ऐसे बोल सकते हैं। आरबीआई ने अभी रिसेंट में एक रिपोर्ट निकाली है, उस पर कोई खास, अ, मतलब उसका काम नहीं है, लेकिन डीएसआईबीज इसके बारे में जरूर जान लीजिएगा। ये आरबीआई के द्वारा रिलीज किया जाता है, इसका जो फ्रेमवर्क है, और बेसल कमेटी के द्वारा ये एक तरीके का फ्रेमवर्क बनाया गया था। इसमें अलग-अलग बास्केट्स वगैरह होते हैं, ये काम का नहीं है, ये छोड़ दीजिएगा। बस आप ये डेफिनेशन क्या है इस चीज की, what is the definition of this, first thing. Second है कि फॉरेन बैंक जैसे होते हैं वैसे ही, मतलब फॉरेन बैंक को भी ग्लोबल सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक बोला जाता है। जैसे हमारा इंडियन बैंक है डीएसआईबी, वैसे ही फॉरेन बैंक के लिए जीएसआईबी होते हैं। बेसल की ही जो नॉर्म है, ये जो बेसल वाली नॉर्म है, इसी बेसल नॉर्म के हिसाब से इसे C E T one capital surcharge यानी टायर वन के अंतर्गत रखा जाता है। जरूरत नहीं है, बस आप ये समझिएगा कि जो बेसल नॉर्म्स होती हैं ये किससे रिलेटेड हैं, तो आप बोलेंगे these are related with banking activities, ये बैंकिंग एक्टिविटीज से रिलेटेड होते हैं, इसी वजह से यहां पर बेसिकली इसका नाम लिया गया है। एक और टर्म यहां पर बोला गया है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बोर्ड को लेकर के कि ये लोग जी एस आई बीज निकालते हैं। Financial stability board, what is this thing? दो चीजें याद रखनी है कि ये जी ट्वेंटी की मीटिंग के दौरान में ये बनाया गया था। दूसरी चीज, ये फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को देखता है world wide, this is financial stability को देखता है और ये एक इंटरनेशनल बॉडी है। ये जी ट्वेंटी वाला ध्यान रखिएगा, ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो जाएगा, आंसर हंड्रेड परसेंट आ जाएगा।
अगला है मॉडल बेस्ड लेंडिंग। अब जैसे आज की डेट में देखेंगे, अगर आप लोगों ने फ़ोन पे वगैरह चलाया होगा तो उसमें ऊपर ही आता है कि लोन आप 5 लाख तक का ले सकते हैं, नो पेपर वर्क है, बड़ा बड़ा लिखा होता है नो पेपर वर्क। तो नो पेपर वर्क का मतलब क्या है? कुछ ना कुछ इन्होंने अपना एल्गोरिदम बना रखा होगा, इसी को बोलते हैं मॉडल बेस्ड लेंडिंग, कि आपके एल्गोरिदम के बेसिस पर कुछ इंफॉर्मेशन आपसे ली जाएगी और आपको लोन सैंक्शन कर दिया जाएगा। तो आरबीआई गवर्नर ने अभी एक कॉशन नोटिस दिया है कि भाई आप लोग जो ये मॉडल बेस्ड लेंडिंग कर रहे हो, एल्गोरिदम बेस्ड लेंडिंग कर रहे हो, थोड़ा सा इस पर ध्यान दो, क्योंकि अगर ये फेल हुआ देन आपका स्टार्टअप ही बंद हो जाएगा। So it is a remote and automated lending process. Digital technology के बेसिस पर ये डिपेंड करता है। Customer acquisition, credit assessment, CIBIL यहाँ से उठा लिया जाता है, पी, जो पैन नंबर है उसके थ्रू लोन अप्रूवल कर दिया जाता है, डिसबर्समेंट कर दी जाती है, रिकवरी की जाती है, फलाना फलाना फलाना। <coughs> सॉरी, इसके बेनिफिट्स कई सारे हैं, जैसे फाइनेंशियल इंक्लूजन होगा, जल्दी से प्रोसेसिंग हो जाएगी, कोलैबोरेशंस होंगे फिनटेक के साथ में, एटसेट्रा एटसेट्रा। कंसर्न भी वही है कि अगर इस तरीके से लगातार आप बांटते रहेंगे तो फिर एनपीए की प्रॉब्लम हो सकती है, accuracy and information asymmetry, algorithm biasness, exclusion of various bill payment system.
Bharat section.
Bharat bill payment system में अभी रिसेंट में एक नया कुछ रेगुलेटरी फ्रेमवर्क ऐड किया गया है आरबीआई के द्वारा। ये सारी की सारी जो पावर रेगुलेट की जाती है वो पेमेंट एंड सेटलमेंट एक्ट 2007 के द्वारा की जाती है। ये जो पेमेंट एंड सेटलमेंट एक्ट है 2007 का, इसके बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन कर रखा है। अब चूंकि ये न्यूज़ में काफ़ी ज़्यादा है तो इस एक्ट से आप एक क्वेश्चन एक्सपेक्ट भी कर सकते हैं एग्जामिनेशन में, तो थोड़ा सा डिटेल में देख लेंगे। अब जरा हम लोग आते हैं और ये भारत बिल पेमेंट सिस्टम के बारे में जरा समझते हैं, और उसको समझने के लिए पहले थोड़ा जो बैकग्राउंड है इसको समझने के लिए वो समझ लेते हैं। जैसे मान लेते हैं कि आपने कोई भी एक ई कॉमर्स वेबसाइट बनाई, जरूरी नहीं है कि ई कॉमर्स वेबसाइट ही हो। जैसे मान लेते हैं कि किसी भी एजुकेशनल कोचिंग इंस्टीट्यूट की मान लेते हैं कि वेबसाइट है, या कोई एक ऐसी वेबसाइट है जहां पर आप पेमेंट कर सकते हो किसी चीज को परचेस करने के लिए, अगर आपको पेमेंट करना पड़ रहा हो, तो इन सारी वेबसाइट को बनाते कैसे हैं? बनाने के लिए नॉर्मली सबसे पहले आप एक डोमेन परचेस करते हैं। डोमेन का मतलब होता है कि जो भी आपके पास में कीवर्ड है, जैसे फॉर एग्जांपल Recognition IAS की बात की जाए तो यहां पर Recognition IAS डॉट इन ये वेबसाइट का डोमेन हो गया, ये डोमेन परचेस किया गया। लेकिन डोमेन परचेस करने मात्र से वेबसाइट एक्टिव नहीं हो जाती है, आपको एक होस्टिंग लेनी होती है। तो आप क्या करेंगे, होस्टिंग लेंगे और उसके लिए भी तमाम वेबसाइट्स हैं जैसे गोडैडी या होस्टिंगर या फिर तमाम इस तरीके की वेबसाइट्स हैं जहां पर आप जाकर के होस्टिंग परचेस करते हैं। होस्टिंग आप दो जगहों पर परचेस कर सकते हैं, या तो आप इंडिया में परचेस कर सकते हैं, इंडिया में आपका सर्वर रहेगा, या फिर आप यूएसए में कर सकते हैं। तो अलग-अलग अगेन जो सर्वर रहेगा उस पर डिपेंड कर जाता है और यहाँ पर आपकी जैसी ज़रूरत है उस हिसाब से आप यहाँ पर होस्टिंग परचेज कर लेते हैं। अब आप इस होस्टिंग को इस डोमेन के साथ में अटैच कर देते हैं। अटैच करने के बाद में आपकी जो वेबसाइट है वो वेबसाइट अब एक्टिव हो गई है, यानी कि अब आप जो यूआरएल है उस यूआरएल को अगर गूगल क्रोम पे या कहीं पर भी सर्च करेंगे तो इट विल अपीयर, ये आना शुरू हो जाएगा। अब बात करते हैं जरा सा इसके पीछे की जो कोडिंग होती है। तो आप क्या करेंगे, इस होस्टिंग में यहाँ पर अपनी जो भी आपने वेबसाइट की कोडिंग है उस कोडिंग को अपलोड करेंगे। आपने अपलोड किया, अपलोड करने में यहाँ पर एचटीएमएल कुछ लगती है, मतलब कोडिंग लगती है, या सीएसएस लग जाती है, या फिर जावास्क्रिप्ट, इस तरीके से काफ़ी चीज़ें होती हैं। खैर, आपने वेबसाइट बना लिया, सारे पेजेस लगा दिए, सब कुछ लगा दिया। अब आपको लगाना है पेमेंट गेटवे। अब देखिए, पेमेंट लेने के लिए आपको दो तरीके का डेटाबेस, डेटाबेस से अटैच किया जाता है, दो तरीके से कर सकते हैं। या तो आप खुद स्वयं पेमेंट एक्सेप्ट करिए, या तो आप खुद स्वयं पेमेंट एक्सेप्ट करिए, या अपने नाम पर बोल दीजिए कि मेरा तीसरा बंदा है वो पर, मतलब आपकी पेमेंट एक्सेप्ट करेगा। जो तीसरा बंदा एक्सेप्ट करता है इसको बोलते हैं पेमेंट गेटवे, इसको बोला जाता है पेमेंट गेटवे। पेमेंट गेटवे वाले क्या करेंगे कि आपके बदले में पैसा लेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल कि आपने पेमेंट तक गए, पेमेंट पेज के बाद में यहां पर आपको अगर मर्चेंट्स दिखना शुरू हो जाएं, जैसे कि रेजर पे हो गया, ठीक है, या फिर पेयू हो गया, या फिर सीसी एवेन्यू हो गया, या फिर इसी तरीके से तमाम होते हैं जो ये पेमेंट गेटवे प्रोवाइड करते हैं। पेपाल खुद भी एक पेमेंट गेटवे हो गया। तो इस तरीके से पेमेंट गेटवेज होते हैं। ये लोग अपना खुद का सर्विस प्रोवाइड करते हैं, इसलिए अपना खुद का जीएसटी भी कट करेंगे। और इस तरीके से इंस्टामोजो भी आप लोगों ने सुना होगा, इंस्टामोजो, ये सब पेमेंट गेटवे होते हैं। लेकिन आपने कहा नहीं, मुझे किसी तीसरे बंदे की जरूरत नहीं है, मैं खुद कर लूंगा। तो खुद करने के लिए आपको फिर से एक पेमेंट सिस्टम चाहिए होता है। This is not payment gateway, this is payment system. तो ये जो पेमेंट सिस्टम होती है वो अगेन आपको वेबसाइट्स पे कुछ यहां पर आ, सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं जो इस तरीके की पेमेंट सिस्टम प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि आपका जस्ट पे हो गया, ये हो गया, तो ये बहुत कम जगहों पर देखने को मिलता है। लेकिन जैसे कुछ गेमिंग वेबसाइट्स हैं, जैसे तमाम है गेमिंग वेबसाइट्स, तो उन गेमिंग वेबसाइट पे इस तरीके का आपको पेमेंट सिस्टम देखने को मिल जाता है। इस पेमेंट सिस्टम के बदले में आप जो भी यूपीआई पेमेंट हो गई, कार्ड पेमेंट हो गई, तो उस पेमेंट को आप एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से अब सारी बातें क्लियर हो गई होंगी कि दो चीज़ें होती है, एक होती है पेमेंट गेटवे, यहाँ पर रेजर पे, पेयू, नॉर्मली यही चीज़ें एक्सेप्ट की जाती हैं क्योंकि पेमेंट को कोई मैनेज करना नहीं चाहता है नॉर्मली, तमाम यहाँ पर पेपर वर्क करने होते हैं। और दूसरी होती है पेमेंट सिस्टम जो खुद अपना पेमेंट संभालते हैं। यहां पर ये जो भारत बिल पेमेंट सिस्टम है, इस खुद से ली गई पेमेंट के बारे में बात करता है। बात समझ में आ गई क्या चीज़ है? तो यहां पर पेमेंट एग्रीगेटर के बारे में बताया गया, ये वही पेमेंट एग्रीगेटर है जो हम लोगों ने यहां पर पेमेंट सिस्टम के बारे में ये बात कर रखी है। This is the payment system.
यहां पर कई तरीके के पेमेंट एग्रीगेटर होते हैं, जैसे जसपे हो गया, जोहो हो गया, डीसेंट्रो हो गया। ये लोग आरबीआई से अपना फाइनल ऑथराइजेशन लेकर के रखे हुए हैं कि ये लोग एक पेमेंट एग्रीगेटर के तौर पर काम कर सकते हैं। अब ये जो भी आपकी वेबसाइट है उस वेबसाइट पर अल्टीमेटली आपने इस पेमेंट एग्रीगेटर को लगा दिया। अब ये पेमेंट एग्रीगेट करके अल्टीमेटली आपके अकाउंट में जो भी आपका सीसी अकाउंट है वहां पर आपके पैसे जमा होते जाएंगे, या जो भी आपकी कंपनी है उस कंपनी में पैसे जमा होते जाएंगे। सो पेमेंट एग्रीगेटर एक एंटिटी होती है जो कि ई कॉमर्स वेबसाइट्स या जो मर्चेंट्स होते हैं उनको अलग-अलग तरीके के पेमेंट इंस्ट्रूमेंट प्रोवाइड करते हैं कस्टमर की तरफ से। इससे आपका एक payment system, payment integration system अलग से बनाया जाता है और उसके वेबसाइट पर आपको क्रिएट कर दिया जाता है, अटैच कर दिया जाता है। जो भी आपकी पेमेंट रिसीव होगी वो अल्टीमेटली आपका जो भी मर्चेंट है या जो आपका अकाउंट है वहां पर पूल कर दिया जाएगा, आपका पैसा वहां पर ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अभी हम लोगों ने जैसा कि बात किया कि जो पेमेंट एग्रीगेटर होते हैं ये पेमेंट गेटवे से अलग होते हैं। पेमेंट एग्रीगेटर जैसे जसपे, जोहो, डीसेंट्रो और payment aggregator sorry payment gateway जैसे रेजर पे हो गया या फिर पेयू हो गया, सीसी एवेन्यू हो गया, इंस्टा मोजो हो गया, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो ये पेमेंट गेटवे और जो पेमेंट एग्रीगेटर होते हैं ये दोनों डिफरेंट होते हैं। जहां पर पेमेंट गेटवे केवल और केवल आपको टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रहा है, वहीं दूसरी ओर जो पेमेंट गेटवेज होते हैं ये आपको एक सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं जो आपके पैसे को मैनेज कर रहा है। तो this is management of your money. तो यहां पर नॉर्मली इस सर्विस के बदले में ये कुछ अपना कमीशन लेते हैं, कुछ ये 2.7 या 2.8% का अपना कमीशन लेते हैं और बाकी का जो पेमेंट सिस्टम को मैनेजमेंट है, जैसे आपको जो भी कस्टमर है उस कस्टमर को यहाँ पर इनवॉइस दे दिया जाएगा, आपकी हेडेक नहीं रह जाएगी, प्लस साथ में आपका पैसा एक जगह पर पूल होते जाएगा और जैसे ही आपका दो दिन सेटलमेंट का ये लोग टाइम लेते हैं तो दो दिन सेटलमेंट के बाद में आपका पैसा सेटल कर दिया जाता है। तो इस तरीके से हमारे पास में पेमेंट एग्रीगेटर और हमारे पास में पेमेंट गेटवेज दो अलग-अलग तरीके की चीजें होती हैं। अभी हाल फिलहाल में यही कहा गया है कि जो भारत बिल पेमेंट सिस्टम है इसे तैयार किया गया है एनपीसीआई के द्वारा, national payment corporation of India. इसके बारे में भी डिस्कस कर रखा है कि ये कंपनी एक्ट में रजिस्टर्ड की गई है और ये एक एनपीओ है, non for profit, not for profit organisation, यानी कि कंपनी के तौर पर ये रजिस्टर की गई है। ध्यान रखना है this is not a society और ये सोसाइटी एक्ट के अंतर्गत नहीं रजिस्टर की गई है, ये रजिस्टर की गई है कंपनी के तौर पर एनपीओ के फॉर्मेट में। तो ये जो हम लोगों ने भारत बिल पेमेंट सिस्टम को देखा, ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनाया गया है जो कि एनपीसीआई के द्वारा बनाया गया है। जिस भी तरीके का बिल पेमेंट है उसको एक्सेप्ट करने के लिए बनाया गया है। यहां पर एक सर्विसेज प्रोवाइड करता है through a network of agent, अलग-अलग नेटवर्क ऑफ एजेंट के थ्रू, जो कि अलग-अलग तरीके की जो भी मल्टीपल पेमेंट्स होती हैं उनको ये जनरेट करेगा और साथ ही साथ में उसकी जो भी रसीद है वो रसीद भी जनरेट कर देगा।
This operates as a tiered structure. अब ये अलग-अलग टायर्ड स्ट्रक्चर के फॉर्मेट में काम करता है। एक सेंट्रल यूनिट के तौर पे काम करता है जिसे हम लोग बोलते हैं B B, P C U, that is Bharat bill payment central unit, और दूसरी होती है B B P O U, that is operating unit. दो तरीके का मेन यहां पर काम किया गया। एक ऑपरेटिंग यूनिट है जो बिल जनरेट करेगा जिसे हम लोग बोलते हैं बिलर ऑपरेटिंग यूनिट BOU। दूसरा होता है जो कस्टमर ऑपरेटिंग यूनिट होती है, यानी कि कस्टमर को ऑपरेट कर रहा है। अब BOU का मतलब क्या हुआ? BOU का मतलब हो गया कि जहां पर भी आपका, आ, जो भी बिलर है, जो भी बिलर है उस बिलर को यहां पर यह मैनेज किया जाएगा। वहीं दूसरी ओर जो कस्टमर ऑपरेटिंग यूनिट है ये बेसिकली कस्टमर्स के जो भी फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है या जो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको मैनेज किया जाएगा। एज अ कस्टमर अगर आप समझे तो आप वेबसाइट को जो मैनेज करना है, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर या फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर उसको बोलते हैं, इसे मैनेज करने का काम ये COU के द्वारा किया जाएगा। अगर हम इसके कुछ रेगुलेटरीज के बारे में बात किया जाए तो रेगुलेटरीज में यह कहा गया है कि जो भी ऑपरेटिंग यूनिट है इसे as a non bank payment aggregator के तौर पर इनेबल कर दिया गया है कि ये नॉन बैंकिंग, अ, ऑपरेटर है और ये अब जो भी, अ, ऑपरेशनल काम कर सकता है। इसके अलावा अगर हम लोग बात किया जाए इस भारत बिल पेमेंट, अ, जो सेंट्रल यूनिट है इसके अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस जो रहेंगे वो गवर्नमेंट के द्वारा या फिर कहा जाए कि जो आरबीआई है उसके द्वारा गवर्न किए जा रहे होंगे। और यहां पर जो भी टेक्निकल स्टैंडर्ड्स इनको मेंटेन करने हैं वो टेक्निकल स्टैंडर्ड मेंटेन इनको करके रखना होगा। तो आई थिंक यहां पर बातें क्लियर हो गई होंगी। इसमें जो मेन इंपॉर्टेंट है वो यही है कि पेमेंट एग्रीगेटर और जो पेमेंट गेटवेज होते हैं इन दोनों में क्या डिफरेंस है, इसी पर मेन सवाल आई थिंक बन सकता है। अदरवाइज ये सब चीजें जो होती हैं वो तो यूं ही है। नेक्स्ट टॉपिक है डिसइन्वेस्टमेंट को लेकर के। अब जैसे डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है? डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब ये होता है कि गवर्नमेंट जहां पर भी अपने स्टेक को, स्टेक मतलब जो भी उनके पास में ओनरशिप होती है उस ओनरशिप को जब बेचना शुरू कर देती है तो इसी को बोलते हैं हम लोग डिसइन्वेस्टमेंट। डिसइन्वेस्टमेंट प्राइमरली तीन तरीके का होता है। एक होता है जिसे हम लोग बोलते हैं माइनॉरिटी डिसइन्वेस्टमेंट, जहां पर सरकार अपनी मेजॉरिटी स्टेक यानी इक्यावन परसेंट से ऊपर रखती है लेकिन कुछ परसेंटेज बेच देती है। जैसे अभी रिसेंट में किया गया था, पिछले बजट में किया गया था आई थिंक, ओएनजीसी के शेयर्स को बेचे गए थे। तो ये 65%, 71% पहले स्टेक थी ओएनजीसी में सरकार की, उसको घटा करके अब 65% के आसपास कर दी गई है। तो यहां पर कुछ 6-7% के आसपास का, अ, डिसइन्वेस्टमेंट किया गया था। दूसरा होता है मेजॉरिटी डिसइन्वेस्टमेंट, जहां पर सरकार 51% से ऊपर जो भी स्टेक है उसको बेच देती है, मतलब अब ये लेस देन 49% हो गई है, सरकार के पास में लेस देन 49% का स्टेक बच गया है, यानी कि सरकार अब माइनर इन्वेस्टर के तौर पे है, तो माइनॉरिटी स्टेक में हो गई है। लेकिन ये जो माइनॉरिटी स्टेक होता है ये दो तरीके का होता है। एक होता है जहां पर सरकार के पास स्टेक तो नहीं है लेकिन यहां पर मैनेजेरियल पावर होती है, यानी कि मैनेजमेंट करने का काम सरकार करेगी, और ये बेस्ट वे ऑफ डिसइन्वेस्टमेंट बोला गया है। दूसरा होता है जहां पर स्टेक के साथ साथ स्टेक के साथ साथ मैनेजमेंट को भी सौंप दिया जाता है, तो ये चीज कहीं ना कहीं एक वोलेटाइल सिचुएशन को क्रिएट करती है। तीसरा तरीका होता है कंप्लीट प्राइवेटाइजेशन, जहां पर सरकार 100% अपनी जो भी स्टेक्स है उनको बेच देती है, प्राइवेट कर देती है, और इस तरीके से जो ओनरशिप है वो पूरी तरीके से खत्म हो जाती है, इंक्लूडिंग मैनेजेरियलशिप, जो भी मैनेजमेंट करने का भी काम है वो सब भी यहां पर चला जाता है। एक छोटा सा सवाल यहां पर कई बार आप लोगों को आ, सवाल आपसे पूछे भी गए होंगे और एनीवे खैर जरूरत भी है, क्या इंडिया में प्राइवेटाइजेशन कर देना चाहिए? सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि प्राइवेटाइजेशन और जो स्टेक होल्डरशिप है यानी पब्लिक है, इन दोनों में ज़रूरत क्या है, डिफरेंस क्या है, क्या चीज़ें हैं। देखिए, प्राइवेटाइजेशन उस कंट्री के लिए, उस कंट्री में कर देना चाहिए, उस कंट्री की नीड बोल सकते हैं कि जो पूरी तरीके से अवेयर हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग फॉर्मल Economy में काम करते हों, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो काफ़ी हाई हो, इस तरीके के जो लोग होते हैं वहां पर आप प्राइवेटाइजेशन कर सकते हैं। प्राइवेटाइजेशन करने से एक्चुअली होता क्या है कि जो मार्केट बनती है वो लासेस फेयर बन जाती है। लासेस फेयर होने का मतलब ये हो गया कि फ्री मार्केट हो जाती है। अब जैसे यूएसए के बारे में बात करिए, यूएसए में जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो बहुत ही हाई है, यहां पर उतनी गरीबी नहीं है, ज्यादातर लोग बिजनेस ओरिएंटेड है, स्टार्टअप कल्चर चलती है। लेकिन हमारे इंडिया में अगर बात करेंगे तो इंडिया में अभी भी 90% से 90% के आसपास जो लोग होते हैं वो कहीं ना कहीं दो काम कर रहे हैं। अगर कोई फॉर्मल Economy में है तो साथ साथ में इनफॉर्मल में भी है, और इनफॉर्मल के जो परसेंटेज है वो कुछ 57% के आसपास इनफॉर्मल Economy में काम कर रही है। तो इंडिया की Economy अभी उस तरीके की नहीं हुई है कि हम लासेस फेयर ला जा सके। तो privatization is not good for India at this time. Future में होगी, that is a different issue, लेकिन अभी के केस में नहीं है। क्यों? क्योंकि प्राइवेटाइजेशन के बाद मार्केट बहुत वोलेटाइल हो जाती है, फ्री मार्केट हो जाती है। जो इन्फ्लेशन है वो अगर मान लेते हैं हमारे यहां पर जैसे अमीर और गरीब के बीच में बहुत ज्यादा गैप है, अगर हम फ्री मार्केट कर देंगे तो अचानक से इन्फ्लेशन बहुत हाई हो जाएगी, गरीब को नहीं मिल पाएगा उतना जो अमीर को मिल रहा है। और यूएसए वगैरह में कंडीशन ये है कि यहां पर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग काफी हाई है, ज्यादातर लोग फॉर्मल Economy में है, तो दोनों में डिफरेंस है। खैर, तो इससे फायदा क्या हो रहा है जब डिसइन्वेस्टमेंट हम लोग कर रहे हैं तो इससे फायदा क्या हो रहा है? पहली चीज, जो हमारा फिस्कल बर्डन है, जो इतना बड़ा फिस्कल डेफिसिट होके रखा हुआ है, उसको फुलफिल करने के लिए एक पुश मिल जाता है। यानी कि जो भी हम लोग निगेटिव एक तरीके से जो घाटे में चल रहा है, वित्तीय घाटा जो हमारा चल रहा है, वो फुलफिल हो जाता है, उस चीज को रिड्यूस कर लिया जाता है। इसके अलावा जो रिसोर्स परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, जैसे सरकार के पास पड़े हुए हैं लेकिन नहीं परफॉर्म कर पा रहे हैं, तो उसको रीअलोकेट करके प्राइवेट हाथों में दे देते हैं, जिससे कि ज़्यादा बेहतर तरीके से चले। जैसे हेल्थ हो गया या एजुकेशन हो गया, ये बेहतर तरीके से चले।
हालांकि ये भी एक सब्जेक्टिव मैटर है, हेल्थ और एजुकेशन क्या प्राइवेटाइज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इसके अलावा under utilisation of capacity of various PSUs. अब जैसे बहुत सारी पीएसयूज ऐसी हैं जहां पर प्रॉपर यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा है, जैसे कोल इंडिया लिमिटेड, ये सही तरीके से काम नहीं कर रही थी, इस वजह से इसको अब धीरे-धीरे डिसइन्वेस्ट किया जा रहा है, प्राइवेट हाथों में दिया जा रहा है। इसके अलावा सरकार की जो नॉन स्ट्रैटेजिक सेक्टर है वहां पर अपने आप को विड्रॉ कर रही है, और जो भी पब्लिक सेक्टर असेट्स हैं जो ऐसे ही पड़े हुए हैं आइडल कंडीशन में, उनको, अ, मतलब प्राइवेट हाथों में दे करके उसको वापस से रीजनरेट किया जा सकता है। इसके अलावा डिसइन्वेस्टमेंट से कंपटीशन बढ़ेगा, मार्केट में डिसिप्लिन आएगी, और जो नॉन इसेंशियल सर्विसेज है उसको हम डीपोलिटाइज कर सकते हैं। तो राजनीतिकरण नहीं होगा तो ज़्यादा बेहतर तरीके से चीज़ें होंगी। न्यूज़ में क्यों आया? न्यूज़ में इसलिए आया है क्योंकि अभी हाल फिलहाल में जो पहले टारगेट रखा गया था कि इक्यावन हजार करोड़ हम लोग दो हज़ार चौबीस वाला जो फाइनेंशियल ईयर उसमें डिसइन्वेस्टमेंट करेंगे, केवल दस हज़ार करोड़ का ही डिसइन्वेस्टमेंट कर पाए हैं, बाकी सब नहीं कर पाए हैं। कारण खरीदार नहीं मिल रहे हैं। एक्चुअली मेथड ऑफ डिसइन्वेस्टमेंट क्या क्या होता है, अलग अलग तरीके का होता है। जैसे एक होता है आईपीओ, जैसे शेयर मार्केट में पहली बार लिस्टिंग जब की जाती है तो उसको बोलते हैं हम लोग आईपीओ। तो फर्स्ट टाइम जब भी लिस्टिंग होती है that would be considered as IPO. इसके बारे में हम लोगों ने जो पुरानी वाली मैगजीन थी उसमें हम लोगों ने डिस्कशन कर ही रखा है, तो आप चाहे तो उसको जाकर के रेफर कर सकते हैं। इसके अलावा फर्दर पब्लिक ऑफरिंग होती है कि जब एक कंपनी एक आईपीओ निकाल दी है, फर्दर फिर से जब निकालती है अपने नए आईपीओ तो उसको हम लोग बोल देते हैं एफपीओ, यानी कि further public offering. Offer for sale का मतलब ये होता है कि एक प्लेटफॉर्म स्टॉक एक्सचेंज का जहां पर शेयर की ऑक्शनिंग होती है, यानी कि रेट डिसाइड होते हैं, इसको बोल देते हैं ऑफर ऑफ सेल। फिर होती है स्ट्रैटेजिक सेल, जहां पर सरकार पचास परसेंट से ऊपर का अपना डिसइन्वेस्टमेंट करती है तो उसको बोलते हैं strategic sale. Next one institutional placement programme. Institutional placement programme जहां पर केवल और केवल इंस्टीट्यूट ही पार्टिसिपेट करती है, आम जनता पार्टिसिपेट नहीं करती है। सीपीएससी ईटीएफ होती है। ईटीएफ का मतलब एक्सचेंज ट्रेडेड फंड होती है। जैसे छोटा सा एग्जांपल के तौर पे समझते हैं, जैसे आप लोगों ने मॉल वगैरह में गए होंगे, मॉल वगैरह में जाएंगे तो वहां पर कई सारी नमकीन का एक साथ बंडल बना दिया जाता है। अब इसमें कुछ बिस्किट भी होंगे, नमकीन भी होंगी। अब बंडल बनाया जाता है तो कुछ यहाँ पर डिस्काउंट डाल दिया जाता है कि हाँ ठीक है, इस वाले प्रोडक्ट का मान लो सौ रुपये हुआ तो आपको केवल पंचानवे रुपये ही देना है, तो पाँच रुपये का डिस्काउंट दे दिया गया है। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि इस बंडल में बहुत सारी ऐसी नमकीन भी होती हैं जो मार्केट में नहीं बिक रही हैं, लोग नहीं पसंद कर रहे हैं, तो बंडल में इकट्ठे बना दिया जाता है, लोग कहते हैं पाँच रुपये सस्ता ये ले आओ, ले चलते हैं। तो इस तरीके से जो फंसा हुआ माल है वो भी निकल जाता है। सेम वही चीज़ ईटीएफ भी होती है। जैसे बहुत सारे हमारे पास में शेयर्स हैं, अब जैसे शेयर्स, जैसे ओएनजीसी का शेयर है, पॉपुलर है, लोग खरीदेंगे, लेकिन सीआईएल का उतना नहीं है, उतना लोग नहीं खरीद रहे हैं। तो क्या कर रहे हैं कि सबके बंडल बना दिए जा रहे हैं अलग-अलग पीएसयूज के, और बंडल बना करके अब बंडल बेचा जा रहा है, तो लोग अब इसको परचेस कर रहे हैं कि हाँ ठीक है, कहीं ना कहीं ये आगे जाकर के मार्केट में और ज़्यादा डिमांड होगी तो शेयर के प्राइस बढ़ेंगे, तो इसलिए ये ईटीएफ बनाया जा रहा है, that would be considered exchange traded fund.
फिर इसके बाद से डिसइन्वेस्टमेंट करने का जो काम होती है वो करती है दीपम, यानी कि department of investment and public asset management. ये जो दीपम है, डिपार्टमेंट ऑफ डिसइन्वेस्टमेंट पहले इसका नाम था, 2016 में इसको दीपम कर दिया गया। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर में ये काम करती है। इसका काम क्या है? मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट है उसको इफेक्टिव तरीके से चलाया जाए। इसके अलावा जो भी गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट है उसकी इक्विटी को सेल करना, परचेज करना, ये सारे काम करने हैं। और बाकी पीपल की जो ओनरशिप है सी पी एस सीज में यानी पी एस यूज में, उसको भी प्रमोट किया जाता है। कुछ छोटे मोटे न्यूज़ है जैसे T plus zero settlement. T plus zero settlement का मतलब ये है कि जब भी हम लोग शेयर ट्रेडिंग करते हैं या फिर किसी भी तरीके का फंड या सिक्योरिटी ट्रांजेक्शन करते हैं तो नॉर्मली एक दिन का सेटलमेंट टाइम लग जाता है। इस एक दिन में सेटलमेंट टाइम करने के कारण से तमाम तरीके की दिक्कतें भी आती थीं। अब वो सारी दिक्कतें भी दूर होंगी। क्यों? क्योंकि अब टी प्लस जीरो सेटलमेंट कर दिया गया, यानी कि इंस्टेंट सेटलमेंट किया जाएगा। और इसके लिए बीटा वर्जन पहले लॉन्च किया गया था, अब इस चीज को और ज्यादा इनहेंस किया जा रहा है। इसके बेनिफिट्स कई तरीके के होंगे, जैसे faster mode of reinvestment of money होगा, तुरंत तुरंत आप री इन्वेस्ट कर सकेंगे। इसके अलावा जो मार्केट की फ्लक्चुएशन है वो और, मतलब कि trader can react more quickly, ज्यादा तेजी से रिएक्ट कर सकेंगे। जो काउंटर पार्टी रिस्क हुआ करती थी वो अब धीरे धीरे घट जाएगी और इसके अलावा जो ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी है वो और ज्यादा एक्टिव होगी। आई डोंट थिंक इस पर कोई सवाल बनना चाहिए, ये सब, अ, मतलब बेमतलब का दिया गया है। सेबी इंडेक्स प्रोवाइडर रेगुलेशन, जैसे सेबी में जो भी स्टेक्स हैं, स्टॉक्स हैं, उसके इंडेक्स को प्रोवाइड करने के लिए कई सारे इंडेक्स प्रोवाइडर होते हैं जो कि creation, operation and administration of the index करते हैं। तो इस इंडेक्स के बारे में यही बोला गया है सेबी के द्वारा। सेबी ने अपना एक नया रेगुलेशन निकाला है, कहा यह है कि जो भी इंडेक्स प्रोवाइडर है, जो भी रजिस्टर्ड है, they will now manage significant index based on security listed in India. इन लोगों को अब ये इंडेक्स वगैरह मैनेज करना है। अगेन ये भी किसी काम का नहीं है, आप चाहे तो इसको भी स्किप करना चाहे तो स्किप कर सकते हैं। सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल, अब देखिए इसके बारे में थोड़ा सा समझ लीजिएगा। ये जो सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल होते हैं, सेबी के केसेस, पीएफआरडीए के केसेस और आईआरडीएआई के केसेस, इन तीनों के केसेस की यहां पर आप अपील कर सकते हैं। अगर आपको चूंकि सेबी या फिर पीएफआरडीए, आईआरडीएआई ये सब क्वासी जुडिशियल बॉडी है। क्वासी जुडिशियल का मतलब सब के सब केसेस सुनते हैं, लेकिन इनके केसेस को अगर आपको चैलेंज करना है then you can challenge in the security appellate tribunal. इसके भी अगर, अ, जजमेंट को चैलेंज करना है तो आप हाई कोर्ट में जा सकते हैं, इसके भी अगर चैलेंज करना है तो आप सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। तो ये हायरार्की है, ठीक। जो भी यहां पर सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल में बैठता है ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किए गए जज होते हैं, और सेंट्रल गवर्नमेंट जब अपॉइंट करती है तो यहां पर जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उनसे भी एक बार राय मशवरा लिया जाता है।
शॉर्ट सेलिंग क्या होती है? अभी कुछ दिन पहले हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी और बहुत हो हल्ला हो रखा था अडानी की जो कंपनी है उसके ऊपर में। शॉर्ट सेलिंग क्या होती है उसको समझने के लिए थोड़ा सा आसान भाषा में समझते हैं। जैसे मान लेते हैं कि this is you and you are very brilliant, बहुत ज़्यादा आपको मार्केट की समझ है, तो हम लोग शेयर्स के फॉर्मेट में नहीं, नॉर्मल फॉर्मेट में समझेंगे, या चलिए शेयर्स के फॉर्मेट में ही समझ लेते हैं। कोई एक बंदा है, उसके पास में मान लेते हैं कि 10 शेयर है, ठीक है, 10 शेयर है और उसकी वैल्यू है 100 रुपए या 1000 रुपए, यानी कि इसके पास में 10,000 रुपए के शेयर है। आपके पास में चूंकि नॉलेज है, आप कह रहे हैं कि भाई बंधु सुनो, एक काम करो, ये 10,000 रुपए के शेयर जो है आप मेरे को बेच दो, कितने में? आप एक काम करो 10,500 रुपए ले लो, चलो ठीक है। आपने क्यों, क्यों किया ये काम? सीधी सी बात है, आपको कुछ ना कुछ नॉलेज हुई होगी। आपने इस 10,500 रुपए के जो शेयर्स हैं, मतलब 10,000 के जो शेयर्स हैं, 10,500 में खरीद लिया, 500 रुपए का इसको प्रॉफिट हो गया और ये भी अपना चलता बना। आपने दस पाँच सौ की जो शेयर है, आपने क्या किया, इस कंपनी में तमाम तरीके के कंसल्टेशन प्रोवाइड किए कि क्या-क्या चीज़ें करनी चाहिए, कैसे करना चाहिए। अब ये कंपनी का जो शेयर है जो 1000 रुपए पे था, अचानक से ये सारे काम करने के कारण से 12,000 रुपए पे या 1200 रुपए पे आ गया, 1200 रुपए पे आ गया, 12,000 रुपए तो अपर सर्किट लग जाएगी, 1200 रुपए पे आ गया। तो 1200 रुपए का मतलब कि अब आपके पास जो शेयर्स हो गए वो 12,000 रुपए के हो गए, यानी 1500 का आपने प्रॉफिट कमा लिया। ये हो गया साधारण तरीका, ठीक है, ये हो गया साधारण तरीका जो नॉर्मली किया जाता है कि शेयर जब कंपनी अच्छा करेगी तो शेयर का दाम बढ़ेगा, इस तरीके से यहां पर शेयर के प्राइसेस अप हो जाएंगे। ये तो हो गया नॉर्मल जिंदगी। अब देखते हैं जरा मेंटोस जिंदगी। मेंटोस जिंदगी में क्या होगा कि ये अगर आप हैं, आपने उस बंदे से कहा कि आप जो आपके पास में 10,000 रुपए का शेयर है आप मेरे को दो नहीं, ठीक है, मेरे को बेचो नहीं, आप मुझे कुछ समय के लिए आप उधार दे दो। उधार मतलब जैसे एक महीने के लिए आप एक काम करो, मेरे को उधार दे दो। इसने कहा चलो ठीक है भाई, मैं भी रखा हुआ हूं, तुम ही लेके जाओ। आपने उधार ले लिया, कितने का? 1000 रुपए के 10 शेयर्स आपने उधार लेके रखे हुए हैं। आपने क्या किया, मार्केट में इस कंपनी की जो भी आ, सीक्रेट्स हैं, अच्छा इसको आपने मान लेते हैं कि तुरंत तुरंत बेच दिया, आपके पास में कितने पैसे आ गए? 10,000 रुपए आपके पास में एकदम कैश पड़ा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, पड़ा हुआ है। आपने क्या किया, इस कंपनी के सीक्रेट्स मीडिया में उड़ेल दिए, मीडिया में डाल दिए कि भाई कंपनी ने कहां कहां पर कौन कौन से डिफॉल्ट किए हुए हैं। जैसे ही ये सारी निगेटिव न्यूज पहुंची मार्केट में, क्या कंपनी का जो शेयर का दाम है वो धड़ाम से नीचे गिरेगा? धड़ाम से नीचे गिरेगा, मान लेते हैं 600 रुपए पे आ गया। अब 600 रुपए के 10 शेयर खरीदने में आपको कितने पैसे लगेंगे? सिर्फ 6000 रुपए लगेंगे। आपने क्या किया, वापस से 6000 रुपए के 10 शेयर परचेज किए, जिससे आपने उधार लिया था उसको दे दिया। अब ये इस बंदे को क्या है, इस बंदे को पैसे से थोड़ी मतलब था, आपको केवल 10 शेयर देना था, आपने 10 शेयर दे करके निपटा दिया। इस बीच में आपने 4000 रुपए कमा लिए। इसको बोलते हैं शॉर्ट सेलिंग करना। इसी को बोलते हैं शॉर्ट सेलिंग करना, जहां पर आपने उधार लेकर के बेचा और फिर अल्टीमेटली कंपनी की जो भी अनियमितताएं हैं उसको मार्केट में उजागर करके कंपनी के शेयर को गिराया, परचेस करके वापस से लौटा दिया। तो शॉर्ट सेलिंग ये लीगल है, ध्यान रखना है, this is not illegal, this is legal term. बस यहां पर एक चीज होती है जिसको बोलते हैं नेकेड शॉर्ट सेलिंग, ये इलीगल है। नेकेड शॉर्ट सेलिंग में कि ये पूरा जो सिस्टम होता है शेयर ही नहीं होता है, शेयर की कोई मतलब, मतलब सिक्योरिटी ही नहीं होती है। बस आप ऐसे समझिए सिक्योरिटी ही नहीं होती है, एक तरीके से ये, आ, हवा में ही सारी चीजें चल रही होती हैं। इसी को बोलते हैं हम लोग नेकेड शॉर्ट सेलिंग, जो कि इलीगल है इंडिया में। बाकी तो इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया। एक्सटर्नल सेक्टर, एक्सटर्नल सेक्टर में फर्स्ट टॉपिक है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को लेकर के। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में हालांकि जो पुरानी वाली मैगजीन है उसमें भी हम लोगों ने डिस्कशन किया था, यहाँ पर भी थोड़े डिटेल्स के बारे में यहाँ पर बातें की गई हैं। तो हम लोग जितनी चीज़ें हैं ये तो डिस्कस करेंगे ही, हालांकि इसको समझने के लिए जो कंटेक्स्ट है वो हम लोग बात करेंगे, लेकिन इसकी एक डिटेल एनालिसिस भी आपको ज़रूरत होगी। जो पास्ट ईयर क्वेश्चन की सीरीज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं उसमें हम लोग इन सारे जो भी रिलेटेड, अ, कंसेप्ट्स हैं, जो भी रिलेटेड इसकी हिस्ट्री है उसको भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे। तो जो एग्जाम में आने वाला है उसी को ज़्यादा पढ़ें, बजाय कि सारी चीज़ों को जानना, ये आई डोंट थिंक कि कोई बहुत लॉजिकल होगा। फिलहाल अगर बात किया जाए तो डब्ल्यूटीओ के जो बेसिक्स है उनके बारे में अगर देखें तो डब्ल्यूटीओ एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसे 1994 में बनाई गई थी। एस्टैब्लिश हुई थी 1995 जनवरी में, हालांकि 1994 में इसकी रूपरेखा बन चुकी थी। इसका जो हेडक्वार्टर है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसे बनाया गया था उरुग्वे राउंड के दौरान में 1986 से 1984 के बीच में पूरा ये डिस्कशन चल रहा था। इस डब्ल्यूटीओ से पहले गैट हुआ करती थी, जो कि केवल और केवल गुड्स से रिलेटेड चीजों पर ही ट्रेड या फिर कहा जाए कि जो भी नॉर्म्स वगैरह हैं वो बना करके रखा गया था। इसके मेंबर नेशंस के तौर पर एक सौ छियासठ मेंबर हैं। रिसेंट में अभी कॉमोरोस और टीस्टे यानी कि टीमोर टीस्टे ये कंट्री ऐड की गई है as a member nation. India WTO का फाउंडिंग मेंबर था। WTO basically goods and services दोनों ही चीजों पर बात करता है और केवल और केवल गुड्स एंड सर्विसेज नहीं बल्कि कुछ और चीजों पर भी जो रिलेटेड है इन गुड्स एंड सर्विसेज से उस पर भी बात करता है। ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका मेन पर्पस, मेन पर्पस है ओपन ट्रेड को और ज्यादा लोगों के बीच में पहुंचाना, ज्यादा से ज्यादा ओपन रहे, ट्रांसपेरेंट रहे, अकाउंटेबल रहे।
इसके ऑब्जेक्टिव अगर देखें तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव है कि ट्रेड हमें किस तरीके से आगे बढ़ाना है, लेकिन इस ट्रेड बढ़ाने के लिए जो इनका मेन, जो पीछे का विजन है वो है to raise living standard, job creation and improve the people's life, यानी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को और आगे बढ़ाना है। इसके ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो दो चीजें हैं, एक है इसकी मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस होती है और दूसरी है जो इसकी जनरल काउंसिल होती है। मिनिस्टीरियल काउंसिल बेसिकली एक high level decision making conference होती है जो कि दो सालों में नॉर्मली की जाती है। जनरल काउंसिल डिसीजन मेकिंग के बाद में अल्टीमेटली रेगुलर मीटिंग के तौर पर यह किया जाता है। डे टू डे बिजनेस आप इसको समझ सकते हैं। जो भी डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी है या जो ट्रेड पॉलिसी रिव्यू भी है, ये भी जनरल काउंसिल के दौरान में ही इनकी भी मीटिंग होती है। इनके फंक्शंस के बारे में अगर बात किया जाए तो एक तो ट्रेड एग्रीमेंट है ही, इसके अलावा ट्रेड नेगोशिएशन करना, ट्रेड में जो भी डिस्प्यूट्स वगैरह हो रहे हैं उनको भी सेटल करना आर्बिट्रेशन के फॉर्मेट में, इसके अलावा जो भी नेशनल ट्रेड पॉलिसीज हैं उनको भी मॉनिटर करना ताकि एक ओपन ट्रेड सिस्टम बना रहे। बाकी टेक्निकल असिस्टेंस और ट्रेनिंग भी प्रोवाइड की जाती है जो भी डेवलपिंग कंट्रीज हैं उन लोगों को। अगर इसके रिपोर्ट्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर कुछ रिपोर्ट्स हैं जो कि डब्ल्यूटीओ के द्वारा पब्लिश की जाती हैं। एक है वर्ल्ड ट्रेड रिपोर्ट, दूसरी है world trade statistical report, global trade outlook और डब्ल्यूटीओ एनुअल रिपोर्ट। ये तो कुछ खास नहीं है, लेकिन ये जो ग्लोबल ट्रेड आउटलुक है और जो वर्ल्ड ट्रेड रिपोर्ट है ये दोनों इंपॉर्टेंट है। कुछ अगर हम लोग रिसेंट के कंटेम्प्रेरी माइलस्टोन्स के बारे में अगर डिस्कशन किया जाए, जो कि जो मिनिस्टीरियल मीटिंग है, इस मिनिस्टीरियल मीटिंग के दौरान में निकल करके आई थी 2014 में, अभी रिसेंट में एक नया एग्रीमेंट पास किया गया था ऑन जीपीए। जीपीए का मतलब है गवर्नमेंट प्रोसीजर एग्रीमेंट। 2015 में इसी तरीके से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को लेकर के एग्रीमेंट हुआ था। 2017 में ट्रिप्स पे एग्रीमेंट हुई थी कि जो भी पुअर कंट्रीज हैं इनको अफोर्डेबल मेडिसिन की एक्सेस प्रोवाइड किया जाए। यहां पर इनफैक्ट आप लोग एक टर्म आया था कंपलसरी लाइसेंसिंग को लेकर के, ये भी मोस्ट प्रोबेबली आप लोग कोविड के दौरान में इसके बारे में सुने होंगे। इसके अलावा ट्रेड फैसिलिटेशन एग्रीमेंट को लेकर के भी अभी रिसेंट में बातें चल रही है, सब जो है ब्यूनस आयर्स मीटिंग जो हुई थी उस दौरान में निकल करके आया था। लास्ट के अगर फाइव मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस की जगह के बारे में बात करें तो 2013 में हुई थी बाली में, यह नवी मीटिंग थी। इसके अलावा नैरोबी में हुआ था 2015, 2017 में ब्यूनस आयर्स में हुआ था, 2022 में जिनेवा में हुआ था और अबू धाबी ये लेटेस्ट में हुआ है 2024 में। मैं सजेस्ट करूंगा कि आप इनकी इनकी जो जगहें हैं इसको आप लोग थोड़ा ध्यान रखिएगा, क्योंकि upsc यही सब कुछ ट्रिक्स देती है। इन सब इंफॉर्मेशन के बेसिस पर you can eliminate the option and you can guess the option. अगर कुछ चैलेंजेस वगैरह के बारे में बात किया जाए तो इनफैक्ट पुरानी वाली मैगजीन में भी हम लोगों ने चैलेंजेस पर डिस्कशन किया था, जैसे इंडिया और जो, अ, चाइना के बीच में डिस्प्यूट हो रखी थी उसके सेटलमेंट के बारे में यहाँ पर बात हो रही थी। तो उसमें एक तो बड़ा चैलेंज निकल करके आता है कि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं और जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, इन दोनों के बीच में सेंसस नहीं, कंसेंसस नहीं बन पाता है।
किसी एक नेगोशिएशन को लेकर के। तो सबसे बड़ा चैलेंज तो यही है कि दोनों ही यानी डेवलपिंग और डेवलप्ड कंट्री दोनों को ही एक प्लेटफॉर्म पर लेकर के आना और जो भी दोनों के बीच में नेगोशिएशंस हो रही हैं उस पर कॉन्क्रीट रिजल्ट लेकर के आना। इसके अलावा डिस्प्यूट सेटलमेंट सिस्टम में भी डिसफंक्शन चल रही है। अब जैसे यहां पर यूएस कई बार ब्लॉकिंग कर देता है अपॉइंटमेंट्स को लेकर के, तो ये एक बड़ा प्रॉब्लम यहां पर एक बड़े चैलेंज के तौर पर देखने को मिल रहा है। और इनफैक्ट ये पुरानी वाली मैगजीन में भी हम लोगों ने डिस्कशन किया हुआ था। इसके अलावा यूएस चाइना ट्रेड वॉर भी चल रही है और इस ट्रेड वॉर के कारण से भी एक डब्ल्यूटीओ के ऊपर में बड़ा चैलेंज हो गया है, because वो the countries are actually dominating into the geopolitics, geopolitics geo trade में ये काफी ज्यादा डोमिनेट कर रही है, तो इस वजह से काफी इंपॉर्टेंट है। अगर कुछ इसके हम इंसाइट्स के बारे में बात किया जाए तो हम लोग बात करते हैं जरा एग्रीकल्चर एंड फूड सब्सिडीज को लेकर के, फूड सिक्योरिटी को लेकर के। अब जैसे थोड़ा सा बात कर लेते हैं, जैसे मान लेते हैं अगर हम लोग इंडिया जैसे डेवलपिंग कंट्रीज के बारे में अगर बात किया जाए तो यहां पर क्या है कि जो फार्मर है जो भी प्रोड्यूस लेकर के आते हैं उस प्रोड्यूस के बाद में यहां पर एमएसपी प्रोवाइड की जाती है किसानों को। अब ये जो एमएसपी है बेसिकली ये अ काइंड ऑफ सब्सिडी है, लेकिन ये सब्सिडी कहा जाता है कि this is a distorting technique, ये एक डिस्टॉर्टिंग टेक्निक है और इसके बाद से पीडीएस में चला जाता है एटसेट्रा एटसेट्रा। अब जब एमएसपी पे चीज़ों को प्रोक्योर कर लिया जाता है और फिर उसके बाद से सरकार के द्वारा इंटरनेशनल मार्केट में जब ट्रेड की जाती है तो ये एक डिस्टॉर्टिंग प्रैक्टिस मानी जाती है। कहा जाता है कि जो सब्सिडी आप प्रोवाइड कर रहे हैं ये सब्सिडी कहीं ना कहीं रेड बॉक्स यानी एम्बर बॉक्स के अंतर्गत आती है, which is trade distorting, which is not giving the real cost in the market. Market में रियल कॉस्ट नहीं आ पाती है। उसके पीछे सीधा कारण है कि जो डेवलप्ड नेशंस होती हैं उनकी सामान रिलेटिवली थोड़ा सा महंगे हो जाते हैं, तो इसीलिए कहा गया कि ये एमएसपी वाली जो चीज़ होती है इसको हटाना चाहिए और फ्री एंड फेयर ट्रेड करना है। लेकिन अब अगर दोनों की कंडीशन को देखेंगे तो दोनों की कंडीशन बहुत ही डिफरेंट है। अगर आप डेवलपड, डेवलप्ड वर्ल्ड में देखें तो यहाँ पर बड़े-बड़े खेत होते हैं, यानी बड़ी-बड़ी फॉर्म्स होती हैं, टेक्नोलॉजिकली काफ़ी एडवांस होते हैं। बड़े फॉर्म होने के कारण से यहाँ पर जो भी मैकेनाइजेशन है वो ज़्यादा बेहतर तरीके से लग भी पाती है, बेहतर तरीके से काम भी करती है। हमारे यहाँ पर बात करेंगे तो हमारे यहाँ के जो किसान हैं वो काफ़ी गरीब हैं, पहली चीज़। दूसरा, हमारे यहाँ पर जो डिपेंडेंसी है वो डिपेंडेंसी कुछ ज़्यादा है और इस वजह से जो फार्मर है they are not getting the proper inputs, वो उनको प्रॉपर वेज नहीं मिल पाती है इसके बदले में, और इस वजह से कहीं ना कहीं सरकार का एक दायित्व बन जाता है कि इन लोगों को भी सपोर्ट किया जाए। और इसी चीज़ को लेकर के कहीं ना कहीं दोनों के बीच में एक डिस्प्यूट होती है कि why are you supporting the farmer and why are you getting so many, जो एमएसपी पर इतना ज़्यादा पैसा खर्च किया जा रहा है वो क्यों किया जा रहा है। लेकिन दोनों की कंडीशन अलग है। एक तरफ डेवलप्ड वर्ल्ड जो कि बहुत पहले आज़ाद हो चुके हैं तो उन्होंने डेवलपिंग कंट्री को अपनी कॉलोनी बना के रखी हुई थी, और डेवलपिंग कंट्री जिन्होंने अभी रिसेंट में ही आज़ाद हुए, 70-75 साल हुए हैं आज़ाद हुए, और ये लोग अभी धीरे-धीरे चीज़ों को डेवलप कर रहे हैं। यहाँ पर पॉवर्टी बहुत ज़्यादा है और रीजनल डिस्पैरिटी भी बहुत ज़्यादा है। तेरहवीं जो मीटिंग हुई 2014 में, 2024 में, that is in Abu Dhabi, यहाँ पर कहा गया कि जो भी पब्लिक स्टॉक होल्डिंग हो रही है इस पर एक परमानेंट सॉल्यूशन हमें लेकर के आना चाहिए। लेकिन अभी जो मीटिंग हुई उस मीटिंग में इस पर कोई कोई कंक्लूसिव रिमार्क निकल करके, कोई कंक्लूसिव रिजल्ट निकल करके नहीं आया। अगर इस पब्लिक स्टॉक होल्डिंग पॉलिसी के बारे में बात किया जाए तो यहां पर यही चीज कही जाती है कि जो गवर्नमेंट है they are procuring the crop from the farmer at MSP और फिर अल्टीमेटली स्टोर कर लिया जाता है और फिर फूड ग्रेन पुअर लोगों को दे दिया जाता है, सस्ते में दे दिया जाता है। इससे कि जो बाहर की चीज़ें हैं, मान लेते हैं कि अगर ये यूएसए या बाहर से कहीं पर इंपोर्ट होकर के चीज़ आ रही होगी तो automatically it will be more costly. तो कॉस्टली ज़्यादा होने की वजह से कहीं ना कहीं जो चीपर प्रोडक्ट है वो इंडिया इंडियन प्रोडक्ट जो लोगों को ज़्यादा एक तरीके से डोमिनेट कर रहा होगा। तो बाहर की चीज़ें और इंडिया की चीज़ें, तो ये ट्रेड डिस्टॉर्टिंग हो गया। क्योंकि अगर मान लेते हैं गेहूं जो बाहर से यूक्रेन से अगर आ रहा है, सपोज मान लेते हैं कि वो फिफ्टी रुपी पर केजी में मिल रहा है, लेकिन इंडियन प्रोडक्ट अगर आप देखेंगे तो पीडीएस के जरिए ये तीन रुपए चार रुपए पे ही केवल और केवल अवेलेबल हो जा रहा है। तो इस वजह से this is called as trade distorting practices कि यहाँ पर गवर्नमेंट कहीं ना कहीं चीज़ों को प्रोवाइड जो कर दे रही है वो सस्ते में प्रोवाइड कर दे रही है और इस वजह से जो इंपोर्ट है वो एक्सेप्टेबल नहीं होगा। धीरे धीरे यूक्रेन वाले अपना जो वीट है वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना बेसिकली छोड़ देंगे। तो इस चीज़ को ही यहाँ पर कहा गया कि ठीक है आप डेवलपिंग नेशन है, देन यू आपको एक लिमिट तो लगानी ही पड़ेगी कि इस लिमिट तक केवल और केवल हम एमएसपी प्रोवाइड करेंगे या इस लिमिट तक ही केवल और केवल पब्लिक स्टॉक होल्डिंग करेंगे। इस चीज़ को बोला जाता है डी मिनिमस लिमिट, कि आपको एक लिमिट लगानी है और लिमिट कहा गया है कि टेन परसेंट होनी चाहिए डेवलपिंग नेशन के लिए और डेवलप्ड नेशंस के लिए फाइव परसेंट होनी चाहिए। लेकिन अगेन सेम वही सारी बातें हैं कि सब लोग अपना अपना फायदा दे रहे हैं, देख रहे हैं। डेवलप्ड वाले अपना फायदा देख रहे हैं कि मेरे पास प्रोडक्ट ज़्यादा है तो हमें एक्सपोर्ट भी करना है, एक्सपोर्ट जो होना चाहिए वो एक्सेप्टेबल भी होना चाहिए। डेवलपिंग वाले कह रहे हैं कि मेरे को मौका नहीं मिल पाया है कि मैं आप लोगों की तरह से सारी चीज़ों को अरेंज कर सकूं, तो इस वजह से यहां पर एक लिमिट की बात है। लेकिन अब सीधी सी बात है, एक और प्रॉब्लम यहां पर एक और है कि ये जो फाइव परसेंट और टेन परसेंट की जो लिमिट लगाई गई है वो उस समय की लगाई गई है जिस समय इंडिया में चीजें हो ही नहीं रही थी। मतलब it was the reference point is nineteen eighty six eighty eight. ये आप देखेंगे उन्नीस सौ छियासी में हम लोग कहां पर थे, क्या ही कर रहे थे। तो कहीं ना कहीं दो बातें हैं, एक इस लिमिट को लेकर के और दूसरा जो बेंचमार्क बनाया गया है। सबसे पहले तो आपको बेंचमार्क ही सही करना पड़ेगा, इसको एटलीस्ट दो हज़ार ग्यारह का तो लेकर के आओ। और इसी चीज को लेकर के दोनों कंट्री में बहस छिड़ी रहती है। जो डेवलपिंग कंट्री है ये लोग कहते हैं कि जो लिमिट है इसको पहले आप बढ़ाओ, जो दस परसेंट की लिमिट है दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल और ये कहीं ना कहीं हमारे यहाँ के लोगों को भी नहीं बन पाएगी। तो India and developing country have asked for amendment in the formula to calculate. एक तो बेंचमार्क भी आपको जो ईयर आपने बेंचमार्क रेफरेंस ईयर लेकर रखा हुआ है ये भी आपको सही करना है, दूसरा जो लिमिट है इसको भी आपको एनहेंस करना है। जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं ये कहते हैं कि जो मोस्ट डेवलप्ड कंट्रीज है दे क्लेम जो पब्लिक स्टॉक होल्डिंग है as a market distorting and it push for no export restriction. तो ये एक प्रॉब्लम के तौर पर हमें देखने को मिल रहा है। लेकिन दोनों ही कंट्री कहीं ना कहीं, दोनों ही टाइप ऑफ कंट्रीज कहीं ना कहीं एक दूसरे के साथ में अभी निगोशिएशन फाइनल नहीं कर पाई है। तो जब तक फाइनल नहीं हो रहा है तब तक के लिए कहा गया है कि हमें एक पीस क्लॉज लेकर के आना है कि जो चल रहा है जैसे चल रहा है वैसे चलते रहने देना चाहिए।
सो डब्ल्यूटीओ ने अपने नाइन्थ मिनिस्टीरियल मीटिंग जो कि बाली में हुई थी वहां पर पीस क्लॉज लेकर के आए थे और एक इंटरिम सॉल्यूशन के तौर पर कहा गया था कि जो चल रहा है वैसे चलते देना चाहिए। तो पीस क्लॉज को अभी दो, मतलब जो इलेवेंथ मीटिंग है वहां तक के लिए कहा गया, एग्री किया गया है और अभी चीजें चल रही हैं। इंडिया ने कहा है कि इसका एक परमानेंट सॉल्यूशन लेकर के आना है, यानी कि दो जो डिमांड है उस डिमांड को फुलफिल करना है। अभी रिलेटेड न्यूज यही निकल करके आई है कि जी थर्टी थ्री, जी थर्टी थ्री में जो कि वेस्ट मिनिस्टीरियल जो मिनिस्टीरियल मीटिंग हुई है थर्टीन वाली, इसी में ये सारी चीजें निकल करके आई हैं। जी थर्टी थ्री के बारे में कुछ बेसिक्स हैं। बेसिक्स ये है कि इसमें फोर्टी सेवन कंट्रीज हैं, इनको फ्रेंड्स ऑफ स्पेशल प्रोडक्ट भी कहा जाता है। कोएलिशन ऑफ डेवलपिंग नेशन है और इन लोगों का यही कहना है कि जो मार्केट की जो limited market flexibility to undertake limited market opening in the agriculture with India, China, Indonesia among its member. This is important line, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना है। इसमें जो की डिमांड है वो दो तीन चीजें हैं, एक एसएसएम को लेकर के यानी कि स्पेशल सेफगार्ड मैकेनिज्म, और दूसरी importance of public stock holding for food security purposes. ये दो पॉइंट है, ध्यान रखने वाली चीज है। एसएसएम के लिए हम लोग एक अलग से डिस्कशन करेंगे, this is has a, this has a separate discussion, और ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है और पास्ट ईयर क्वेश्चंस में भी इस पर सवाल पूछे गए हैं। आगे अगर बात किया जाए फिशरी सब्सिडी एग्रीमेंट को लेकर के यहां पर बातें हैं। थर्टींथ मीटिंग में ही यहां पर डब्ल्यूटीओ की जो थर्टीन मीटिंग हुई थी उसमें फिशिंग को लेकर के भी, फिशिंग के ऊपर में सब्सिडी को लेकर के भी कुछ खास डिसीजन निकल करके नहीं आया, देयर मतलब कि कोई कंक्लूसिव रिमार्क निकल करके नहीं आया। क्या चीजें चल रही हैं? एक तो जेनेवा पैकेज है, this is important, Geneva package was recently news, ये किससे रिलेटेड है आपसे ये पूछा जा सकता है, तो आप बताएंगे this is related with fishery, fish subsidy. बारहवीं जो मीटिंग हुई दो हज़ार बाईस में जेनेवा में हुई थी, इसमें स्विट्जरलैंड के अंतर्गत ये जेनेवा पैकेज निकाल करके लाया गया था। यहां पर बोला गया था कि जो भी हार्मफुल सब्सिडीज दी जा रही हैं इससे वर्ल्ड की जो फिश स्टॉक है उसमें लगातार डिप्लीशन हो रही है, मतलब बहुत ज्यादा लोग मछली पालन, मछली पकड़ रहे हैं। अब क्या चीजें नहीं हो रही हैं, तो यहां पर कहा गया कि, अ, मतलब acceptance from two third of WTO member is needed for the agreement and that is why ये अभी भी मतलब, अ, अ, कह लीजिए कि इफेक्ट में नहीं आया है। India is not a member of this agreement, तो ये ध्यान रखने वाला पॉइंट है। इसके कई सारे बेनिफिट्स भी हैं। It will have positive effect on the sustainability of marine fish stocks and fishery. अब ये किस तरीके से होगा? It will curb by subsidies to illegal, unreported and unregulated fishing, by prohibiting subsidies to fishing on overfished stocks, by prohibiting subsidies to fishing on unregulated high seas. अब यहां पर एक और बात है जो स्पेशल एंड डिफरेंशियल ट्रीटमेंट को लेकर के है। स्पेशल एंड डिफरेंशियल ट्रीटमेंट में यह कहा गया है कि जो डेवलपिंग कंट्रीज और लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं, इन लोगों को बोला गया है कि दो साल तक के लिए आपको एक टाइम दिया जा रहा है, ट्रांजिशन पीरियड, जिससे कि आप इस एग्रीमेंट में आ जाइए।
इंडिया का जो डिमांड है वो तीन डिमांड है, एक पीपीपी और दूसरा है सीबीडीआर आरसी। पीपीपी का मतलब यहां पर यह है कि जो भी पॉल्यूटर है उसको पे प्रिंसिपल होना चाहिए, पॉल्यूटर पे प्रिंसिपल होना चाहिए। और सीबीडीआर का मतलब है common but differentiated responsibility and respective capability. जो जिस काबिल है उस काबिल अपने हिसाब से अपना एक लिमिट सेट करेगा। तो एक सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जरूर है, लेकिन सबकी एक जैसी नहीं होनी चाहिए, सबकी अपने हिसाब से, बिकॉज जो डेवलप्ड नेशन है उनकी अपनी खुद की जो लिमिट है वो ज़्यादा होनी चाहिए बजाय कि डेवलपिंग के साथ में कंपैरेबल आप नहीं कर सकते हैं। Moratorium on distant water fishing nation, दूसरी है exception for developing country and small economies. जो भी स्मॉल इकोनॉमी या डेवलपिंग नेशंस है उनके लिए एक्सेप्शन दिया जाना चाहिए। एक और यहाँ पर मिनिस्टीरियल मीटिंग में ही क्रॉस बॉर्डर रेमिटांस को लेकर के एक ड्राफ्ट पास किया गया है। इसमें चार कंट्रीज ने बेसिकली पास किया है, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल एंड श्रीलंका। ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के तौर पर ध्यान रखिएगा, इससे भी एक सवाल बनने के चांसेस जरूर हैं। अब देखिए, कहने के लिए सब चीज़ें होती हैं कि इससे सवाल बन सकता है, उससे सवाल बन सकता है। देखिए ये सारे गेस ही होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं, जैसे कोई चीज़ है दस साल में एक बार हो रही है, या कोई चीज़ है जो मतलब, अ, कई लोगों ने मिल करके आसपास की कंट्रीज ने मिलकर किया है, तो एक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट जरूर बन जाता है। पास्ट ईयर क्वेश्चंस के आधार पर इन सारे टॉपिक पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान दे देना है, यही इसका मेन मतलब होता है। खैर, इन चारों कंट्रीज ने अल्टीमेटली अपना एक जॉइंट कम्युनिकेशन किया और इन लोगों ने एक कमेटी बना के रखी है ट्रेड इन फाइनेंशियल सर्विसेज को लेकर के। ये बेसिकली रेमिटांस को किस तरीके से हम आदान प्रदान करेंगे उस चीज़ को लेकर के किया गया है। अगर इस कमेटी के बारे में बात करें तो ये एक सब्सिडियरी कमेटी है जो कि डब्ल्यूटीओ के council for trade in services के अंतर्गत आती है। जो council for trade in services है, this is responsible for facilitating operation of GATT and further its objective. खैर इसका कुछ खास नहीं है, बस आपको ये ध्यान रखना है रेमिटांस के लिए चार कंट्रीज जो निकल करके आई है वो इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका एंड नेपाल है। ओईसीडी, ओईसीडी दैट इज, uh, जो हमारे पास में जो बड़ी-बड़ी इकोनॉमीज होती हैं, बेसिकली जो डेवलप्ड इकोनॉमीज हैं वो सारी डेवलप्ड इकोनॉमीज इस ओईसीडी के अंतर्गत आती हैं। ओईसीडी के बारे में अगर बात किया जाए तो ओईसीडी का मतलब है organisation for economic cooperation and development. 1961 में इसको फॉर्म किया गया था। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू पॉइंट है। इंडिया इसमें मेंबर नहीं है, लेकिन इस इंडिया एक इसका की पार्टनर है। की पार्टनर में India, Indonesia, China, Brazil and South Africa आते हैं। इंडिया को ध्यान रखिएगा, इंडिया एक इसका की पार्टनर है। अगर हम इस ओईसीडी कंट्री के बारे में बात करें और की पार्टनर के बारे में बात करें तो 80% वर्ल्ड ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट का ये कवर करते हैं। पर्पस अगर बात करें तो पर्पस यही है कि ये जो भी इकोनॉमीज हैं उनके लिए एक पॉलिसी बनाते हैं जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉस्पेरिटी आए, इक्वलिटी आए, अपॉर्चुनिटी रहे और लोगों का भला हो। दैट्स इट। इसकी एक पब्लिकेशन है that is life lesson from India, migration in Asia, what skill for the future. ये एक पॉइंट है, बस ध्यान रखने वाली चीज़ है, इसमें ऐसा कुछ खास है नहीं। अब अभी रिसेंट में क्यों आई है न्यूज़? रिसेंट में इन्होंने अपना एक रिपोर्ट पब्लिश किया है that is breaking the vicious cycle of informal economy and low paying wage. अब ये इनफॉर्मल एम्प्लॉयमेंट से ये आप खाली वर्ड याद रखिएगा, बाकी तो काम चल जाएगा आपका। इस रिपोर्ट में कुछ चीज़ें बताई गई हैं। कहा यह गया है कि वर्ल्ड के जो मेजर एम्प्लॉयड लोग हैं, they are in informal setting, और ये बात आप समझ भी रहे होंगे, जैसे इंडिया में भी इनफॉर्मल Economy में लोग ज़्यादा हैं, वैसे ही जो डेवलपिंग नेशंस हैं उसमें maximum to maximum informal economy में आ जाते हैं। मेरे ख्याल से आप लोग समझते होंगे फॉर्मल Economy क्या है और इनफॉर्मल Economy क्या होती है। अगर हम लोग फैमिली के सारे मेंबर के बारे में बात करें तो सारे मेंबर में कई सारे होते हैं जो इनफॉर्मली एम्प्लॉयड होते हैं। Children inherit their parents vulnerability in the work place, मतलब बच्चे भी उसी वल्नरेबिलिटी में यानी इनफॉर्मल सेक्टर में ही जाकर के काम कर रहे हैं। कुछ पॉलिसी रिकमेंडेशन भी दी गई है कि जो डबल बर्डन आ रहा है उसको हम लोग स्किल डेवलपमेंट के इनिशिएटिव से, पढ़ाई से, एजुकेशन से, सोशल प्रोटेक्शन एंड ये जो इसेंशियल लो पेड जॉब्स हैं उनके रिकॉग्निशन से हम इसको सही कर सकते हैं। इसके अलावा फॉर्मलाइजेशन को आपको इनकरेज करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फॉर्मल Economy में लेकर। Agriculture nutrient based subsidy policy. अब देखिए, अभी तक हमारे यहाँ पर यूरिया की मेन सब्सिडी दी जाती थी, लेकिन यूरिया की सब्सिडी के बाद में देखा गया कि कई तरीके की प्रॉब्लम हमारी जो फॉर्म्स है उनको फेस करनी पड़ रही थी। अब नॉर्मली जो सॉइल है उसको एन पी के यानी कि नाइट्रोजन, पोटेशियम और जो फास्फोरस है इसका रेशियो चाहिए होता है, लेकिन हम यूरिया के थ्रू केवल और केवल नाइट्रोजन दे रहे थे, तो इससे सॉइल का डिग्रेडेशन हो रही थी और इस वजह से फास्फोरस और जो हमारा पोटाश है इन दोनों को लेकर के भी सब्सिडी या फिर किस तरीके से हम लोग इन फर्टिलाइजर्स को मार्केट में लेकर के आएंगे, इसके लिए अल्टीमेटली अब एक नई पॉलिसी लेकर के आई गई है। Ministry of chemical and fertiliser ने अब ये बताया है कि जो भी फास्फोरस और जो भी पोटाश से रिलेटेड सब्सिडी मतलब कि फर्टिलाइजर्स होंगे वो इस न्यूट्रिएंट बेस्ड पॉलिसी के अंतर्गत किस तरीके से अपना एमआरपी तय करेंगे उसके बारे में बताया गया है। हालांकि देखिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से I don't think कि इस पर कोई खास इसके की प्रोविजन पर कोई सवाल बनना चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी पॉलिसी है इसको आप लोग जरूर देख लीजिए। थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं कि आखिर में क्या की प्रोविजंस किया गया है इस न्यूट्रिएंट बेस्ड पॉलिसी के भी अंतर्गत। यहां पर कहा यह गया है कि जो भी पोटाश और फास्फोरस रिलेटेड सब्सिडी मतलब कि फर्टिलाइजर्स जो भी बनाए जाएंगे उसकी जो प्राइस यानी एमआरपी रखी जाएगी वो किस तरीके से रखी जाएगी कि वो रीजनेबल रहे, उसके लिए पहली चीज ये की गई है कि यहां पर प्रॉफिट परसेंटेज किया जाएगा, यानी कि जो भी डिफरेंट प्रॉफिट्स अल्टीमेटली ये फर्टिलाइजर कंपनीज बना रही होंगी उसको उसी कैटेगरी के हिसाब से डिफरेंशिएट किया जाएगा। दूसरी चीज, यहां पर जो इवैल्यूएशन की जाएगी वो टोटल कॉस्ट ऑफ सेल को लेकर के किया जाएगा, न कि टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को लेकर के। जीएसटी इसमें से एक्सक्लूड किया जा रहा है। प्लस साथ ही साथ में कौन सी कंपनीज एप्लीकेबल रहेंगी। वो सारी फर्टिलाइजर बनाने वाली कंपनी जो सब्सिडी रिसीव की हुई है वो सभी यहाँ पर एप्लीकेबल हो रही होंगी। अब देखिए ये सब चीज़ें जो बात की गई है हमारे हिसाब से आई डोंट थिंक इस पर कोई खास सवाल बनना चाहिए, लेकिन ये जो न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी पॉलिसी है इसको थोड़ा सा ध्यान से समझ लेते हैं। न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी पॉलिसी 2010 में इंट्रोड्यूस की गई थी और यहाँ पर मेन काम यही था कि जिस तरीके से नाइट्रोजन वाली जो यूरिया है इसको दी जा रही है, वैसे ही फास्फोरस एंड पोटाश को लेकर के भी फर्टिलाइजर बना करके जनता यानी कि फार्मर तक पहुंचाना चाहिए एट सब्सिडाइज्ड प्राइस। इसको अप्रूव कर दिया गया था फाइनेंशियल ईयर 2025-26 के लिए। ये एक इंपॉर्टेंट ईयर है जिसको ध्यान रखना है। अगर यहाँ पर बात करें, ये जो हमारी न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी पॉलिसी बनाई गई है, ये बनाई गई है फर्टिलाइजर कंट्रोल ऑर्डर 1985 के अंतर्गत, जो कि एसेंशियल कमोडिटी एक्ट 1955 को भी मतलब, अ, कोट करता है। इस एनबीएस के अंतर्गत 25 grade of phosphorus and potash fertilizers को, अ, मतलब सम्मिलित किया गया है, जिसमें से कुछ इंपॉर्टेंट है DAP that is diammonium phosphate, इसके अलावा MOP muriate of potash, mono ammonium phosphate and triple super phosphate. अब जरा इन सभी का नाम ध्यान से रखिएगा, क्योंकि upsc की एक आदत है, वो इस तरीके से सवाल पूछती है, नाम दे देगी और कहेगी कि this was recently in news, ये किससे रिलेटेड है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये सब जो है फर्टिलाइजर से रिलेटेड है। खैर यहाँ पर आसानी से गेस भी किया जा सकता है, जैसे देखिए फास्फोरस हो गया, अमोनिया हो गया, अमोनिया से आपका नाइट्रोजन मिल गया, फास्फोरस से पोटाश मतलब फास्फोरस मिल ही गया, सेम वही यहाँ से सारी चीज़ें। तो थोड़ा सा देखिए गेस वर्क इंपॉर्टेंट है, लेकिन गेस वर्क ऐसे ब्लाइंड नहीं किया जाता है, उसके पीछे का लॉजिक भी होना चाहिए। इन सारे लॉजिक और इन सारे जो पास्ट ईयर के क्वेश्चंस है उसको हम लोग सेपरेटली डिस्कस भी कर रहे हैं, तो वहां पर जाकर के आप लोग उसको देख भी सकते हैं। अगर इसके मैकेनिज्म के बारे में बात करें तो जो एमआरपी है वो अल्टीमेटली गवर्नमेंट के द्वारा फिक्स की जाएगी, ये ध्यान रखना है, गवर्नमेंट के द्वारा फिक्स की जाएगी। हालांकि ये जो फिक्स किया जा रहा है वो मार्केट ड्रिवन ही है, ये मार्केट ड्रिवन ही रहेगा, ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट ने कुछ अलग तरीके से इसका प्राइस डिसाइड किया है। तो मार्केट ड्रिवन प्राइस डिसाइड की जाएगी, टेक्निकली कंट्रोल्ड इसकी प्राइस रहेगी। सो यही चीज यहां पर भी लिखी गई है कि MRPs are suppose to be market driven and individual company ultimately sell करेगी। Subsidy on urea is paid on dispatch whereas NBS is paid on quantitative, जो इतनी भी क्वांटिटी सोल्ड की जाएगी उसके हिसाब से यहाँ पर चीजें की जा रही हैं, और यूरिया पे जितना डिस्पैच होता है यानी जितनी भी क्वांटिटी निकलेगी उस पर होता है। अगला आर्टिकल है प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी। अब देखिए कोऑपरेटिव सोसाइटी पर आजकल काफी ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है, उसके पीछे का सिंपल कारण है कि कोऑपरेटिव्स बहुत ही ग्रास रूट लेवल पर जाकर के काम करती हैं। अब किसी भी तरीके से अगर आपको रूरल इंडिया को कनेक्ट करना है, चाहे वो एग्रीकल्चर में, अ, ग्रोथ के लिए हो या फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए हो या किसी भी तरीके से हो, तो यहाँ पर कोऑपरेटिव काफी अच्छे से काम कर रही है।
इसी तरीके से क्रेडिट स्ट्रक्चर के लिए गांव में लोगों को पैसे तक पहुंचाने के लिए बेसिकली फार्मिंग एक्टिविटीज के लिए ही कोऑपरेटिव का एक स्ट्रक्चर बना करके रखा गया है। जैसे अगर शॉर्ट टर्म का क्रेडिट देना है तो यहाँ पर सबसे निचले ग्रास रूट लेवल पे है प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी, उसके ऊपर में डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हो जाती है district credit central cooperative bank, फिर उसके बाद से स्टेट लेवल पे हो जाती है स्टेट या central cooperative bank. Long term credit के लिए टू टायर सिस्टम है, एक है आपका जो primary cooperative agriculture rural development bank हो गया, और उसके जस्ट ऊपर में होती है स्टेट या सेंट्रल लेवल पे कोऑपरेटिव एग्रीकल्चर रूरल बैंक। ये दोनों जरा इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है कि लॉन्ग टर्म पे हमारे यहाँ पर टू टायर स्ट्रक्चर है और वही अगर हम लोग शॉर्ट टर्म पे देखें तो यहाँ पर हमारे पास में थ्री टायर स्ट्रक्चर है। अब ये जो हमारे पास में पीएसीज है यानी कि प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी, अभी रिसेंट में कई सारे इनिशिएटिव्स लिए गए हैं ताकि इस पीएसीज को हम एक्सपैंड भी कर सकें और इसकी मॉडर्नाइजेशन भी कर सकें। कुछ यहाँ पर नए इनिशिएटिव्स लिए गए हैं एक्सपेंशन को लेकर के, जैसे 500 नए extra primary agriculture credit societies वगैरह बनाई जाएंगी और ये जो प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी बनाई जाएंगी इनका मेन काम रहेगा कि कंस्ट्रक्शन ऑफ गोडाउन किया जाए और बाकी के जो एग्रीकल्चर इनपुट्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं, उनको बनाया जाए। इनफैक्ट ये जो गोडाउन्स वगैरह बनाए जा रहे हैं ये फूड को स्टोर करने के लिए बनाए जा रहे हैं, जो कि इनफैक्ट हम लोग अगले आर्टिकल में ही बात करेंगे, इंडियाज ग्रेन स्टोरेज सिस्टम। दूसरा जो किया जा रहा है वो किया जा रहा है एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर के। अब एक इंफ्रास्ट्रक्चर तो यही हो गया कि जो भी प्रोड्यूस है, जो भी ग्रेन है, उनको एक जगह पर रखना। इसके अलावा जैसे मान लेते हैं कि फार्मिंग एक्टिविटीज के अंदर भी कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट करने होते हैं, जैसे इरिगेशन को लेकर के, ये सारी चीजें भी इसी पीएसीज के द्वारा की जाएंगी। कुछ मॉडर्नाइजेशन के भी यहाँ पर इनिशिएटिव्स लिए गए हैं, जैसे कि जो हमारे यहाँ पर 18,000 ये जो पीएसीज है यानी कि, अ, this one, uh, primary agriculture credit society है, इसका कंप्यूटराइजेशन किया जा रहा है। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड प्रोजेक्ट के तौर पर किया जा रहा है, जहां पर 63,000 जो पीएसीज हैं उनको कंप्यूटराइज कर दिया जाएगा। बस आपको ध्यान रखना है कि कंप्यूटराइजेशन का प्रोसेस किया जा रहा है, नंबर कितना है ये सब हमारे लिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन ने अपना एक नेशनल कोऑपरेटिव डेटाबेस बनाया है, जिससे जितने भी कोऑपरेटिव सेक्टर में काम कर रही जो भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन सभी का डेटाबेस एक जगह पर हो जाएगा। तो ये भी एक मॉडर्नाइजेशन का नया टेक्निक लेकर के आया गया है। प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी के बारे में अगर बात किया जाए तो ये ग्रास रूट लेवल की कह सकते हैं कि short term cooperative credit society है, जैसा कि हम लोगों ने यहां पर देखा ही। ये कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर्ड है और ये मल्टी स्टेट वाली नहीं है, स्टेट वाली है, यानी कि state registrar of cooperative society के अंतर्गत ये काम कर रही होगी। ये जो हमारी एससीबी यानी कि जो हमारी शॉर्ट, अ, शॉर्ट टर्म के लिए जो बनाई जाती है कोऑपरेटिव क्रेडिट स्ट्रक्चर जो बनाई जाती है, this is also registered under state cooperative society act.
जो स्टेट के द्वारा गवर्न होती है, और यहाँ पर आरबीआई के द्वारा बेसिकली चीजें देखी जाती हैं क्योंकि यहाँ पर क्रेडिट का सिस्टम है। तो जो स्टेट वाली है, ध्यान रखना है, जो स्टेट वाली है यानी कि ऊपर वाली, ये, ये आरबीआई के द्वारा गवर्न होती हैं। लेकिन वही अगर पीएससीज को देखें तो ये नाबार्ड के द्वारा होती हैं, न कि आरबीआई के द्वारा। नाबार्ड, ठीक है, नाबार्ड हो गया। तो this is outside the purview of banking regulation act, और ये आरबीआई के द्वारा रेगुलेट नहीं की जाती हैं, बल्कि ये नाबार्ड के द्वारा रीफाइनेंस की जाती हैं। पैसा ऊपर से नीचे की ओर में डाउन फिल्ट्रेशन के फॉर्मेट में आता है। काम इसका यही है कि शॉर्ट टर्म लोन्स प्रोवाइड किए जाते हैं, इनपुट सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं। सिग्निफिकेंस देखिए काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि ये जो पीएससीज है यानी प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी है, ये इकतालीस परसेंट किसान क्रेडिट कार्ड लोन बांटी हुई है पूरे कंट्री में अगर देखते हैं तो। इसके बाद 95% ऑफ दीज, जो 41% का 95% क्रेडिट कार्ड जो दिया जा रहा है ये स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स को दिया गया था। खैर ये हमारे लिए कोई खास सिग्निफिकेंट इंफॉर्मेशन नहीं है। जो यहाँ पर दो तीन इंफॉर्मेशन है वो ये इस टेबल को लेकर के है, प्लस साथ में यहाँ की फाइनेंसिंग किस तरीके से की जाती है इसको लेकर के है। अब देखिए पीएससीज में हम लोगों ने देखा इसका मेन काम जो है वो एक तो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट करना है, प्लस साथ साथ में ग्रेनरीज को क्रिएट करना है। तो अभी प्रधानमंत्री ने एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था जहां पर 11 पीएससीज को 11 स्टेट में world largest grain storage plan in cooperative sector का प्लान स्टैब्लिश करने के लिए बनाया गया है। 11 स्टेट में 11 प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी बनाई जाएगी जो कि ये ग्रेन स्टोरेज का मेन काम करेगी। ऑब्वियसली मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन के अंतर्गत ये काम करेगी। इसका जो मेन काम यही है कि जो स्टोरेज फैसिलिटी है उसको डिसेंट्रलाइज किया जाए, यानी जिस लेवल पर जहां पर भी इकट्ठा किया जा रहा है ग्रेन वहीं पर उस चीज को इकट्ठा कर लिया जाए। अब इसमें हमारे पास एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने पड़ेंगे, जैसे वेयर हाउस बनाना पड़ेगा, कस्टम हायरिंग सेंटर्स बनाने पड़ेंगे, प्रोसेसिंग यूनिट्स बनानी पड़ेगी, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो जो भी पीएससीज इस इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करेंगी उनको सब्सिडी भी मिलेगा, प्लस साथ ही साथ में जो भी लोन है उसमें लोन इंटरवेंशन भी मिलेगा। यानी कि अगर मान लेते हैं लोन है तो 4 से 5% का इंटरवेंशन और मिल जाता है, यानी कि उतना सब्सिडी एक तरीके से पैसा नहीं देना पड़ता है। और ये जो मेन काम रहेगा वो गोडाउन या स्टोरेज फैसिलिटी ये सब बनाने के लिए ही मेन होता है। बहुत सारी जो स्कीम्स हैं वो एक साथ यहाँ पर इंक्लूड कर दी गई हैं। वो कौन-कौन सी स्कीम है, जैसे एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर के लिए स्कीम है, एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, जो फंड बनाया गया एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट करने के लिए, इस फंड से अपना जो भी सब्सिडी वगैरह कोऑपरेटिव सेक्टर को देने हैं या इंटरेस्ट सबवर्शन देना है वो यहां से दे दिया जाएगा। इसके अलावा एग्रीकल्चर मार्केटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम हो गई जो मार्केटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए बनाई गई है। इसके अलावा mission for integrated development of horticulture, sub mission on agriculture mechanisation, ये सब अल्टीमेटली इस पीएससीज को हेल्प करेगा।
इसी तरीके से फूड प्रोसेसिंग को लेकर के भी बनाया गया है कि प्रधानमंत्री formalisation of micro food processing enterprise scheme और दूसरी है प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना, फिशरीज को लेकर के मेनली ये स्कीम है। इसी तरीके से consumer affair food and public distribution की भी स्कीम है कि allocation of food grain under national food security act और एमएसपी, इन दोनों के अंतर्गत भी ये दोनों स्कीम भी यहां पर इंक्लूड कर दी गई हैं। कई सारी इंप्लीमेंटिंग एजेंसीज यहां पर हैं, जैसे food corporation of India, central warehousing, national cooperative development corporation, NABARD हो गया और एनबीसीसी यानी कि बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन कॉर्पोरेशन, क्योंकि अल्टीमेटली जो भी ग्रेनरीज आपको बनानी होंगी उसमें बिल्डिंग कोड लगेगी और ये एनबीसीसी ही कोड प्रोवाइड करती है। अगर हम लोग आज की डेट में ग्रेन स्टोरेज सिस्टम के बारे में देखें तो ग्रेन स्टोरेज सिस्टम मेनली अभी आज की डेट में मैक्सिमम तौर पे ट्रेडिशनल स्टोरेज के तौर पे ही इकट्ठा किया जाता है। जो भी फार्मर है या तो अपने घर में इकट्ठा कर लेते हैं या फिर कोई ट्रेडिशनल अपना एक कह ले-, कह सकते हैं कि गोडाउन बना करके रखे होते हैं। एक्चुअल में गोडाउन नहीं बोलना चाहिए, बस आप ये समझिए ट्रेडिशनल स्ट्रक्चर बना करके रखे होते हैं। एक एफसीआई काम करती है, एफसीआई, अ, जो भी फूड ग्रेनरीज है उसके स्टोरेज का काम करती है। इसी तरीके से वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन होते हैं जो वेयर हाउस बनाने का काम करते हैं। स्टेट वेयर हाउसिंग स्टेट वाले लोग होते हैं। जो प्राइवेट एजेंसीज होती हैं उनको भी यहाँ पर इंक्लूड किया जाता है। एक्चुअल में एफसीआई के पास में इतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि वो सारे फूड ग्रेन को अपने पास इकट्ठा कर सके, तो इसके लिए वो प्राइवेट लोगों को भी हायर करती है कि भाई मेरा जो, अ, ग्रेन है उसको अपने पास भी रख लो। इसके अलावा कई और भी अथॉरिटीज़ हैं, जैसे कि warehouse development regulatory authority, railway, civil supply department etcetera etcetera. इस पर तो कोई खास क्वेश्चन नहीं बनेगा, लेकिन इन सब चीज़ों पे सवाल बनने के चांसेस जरूर होते हैं। और बाकी तो खैर इंप्लीमेंटिंग एजेंसी ये सब है ही। नेक्स्ट वन इज कृषि विज्ञान केंद्र। अब जैसे कृषि में, एग्रीकल्चर में रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने से ही हमारा जो एग्रीकल्चर है वो मॉडर्नाइजेशन की टेक्निक पर आगे बढ़ पाएगा। और इसी के लिए हमारे पास में ICAR, that is Indian council of agriculture research बनाई गई थी। अभी हाल में इन्होंने कृषि विज्ञान केंद्र का अपना गोल्डन जुबली ईयर मनाया हुआ है। तो कृषि विज्ञान केंद्र आखिर में होते क्या है, नाम से ही देखिए यहां पर स्पष्ट हो रहा है, कृषि विज्ञान केंद्र यानी कि एग्रीकल्चर साइंस सेंटर। तो एग्रीकल्चर में जो भी यहां पर साइंटिफिक डेवलपमेंट वगैरह करनी है वो इसी के द्वारा की जाएगी, यानी कि आर एन डी करने का काम, मेन काम यही कर रहा, मतलब यही लोग कर रहे होंगे। ऑब्वियसली इनको किसी ना किसी नेशनल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के साथ में अटैच किया जा रहा होगा, जहां पर इस पर एकेडमिकली रिसर्च की जा रही होगी। तो ये जो हमारे कृषि विज्ञान केंद्र हैं ये location specific technology module in agriculture and allied activities को, अलाइड एंटरप्राइजेस को ही एसेस करते हैं, यानी कि उसको इवैल्यूएट करते हैं। ये इंटीग्रल पार्ट है नेशनल एग्रीकल्चर रिसर्च सिस्टम का। दोनों सिस्टम में कुल मिलाकर के कहानी यही है कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट का मेन काम यहां पर इन लोगों के द्वारा किया जाता है।
जो हमारे पास में N I R C R S है, यानी कि नेशनल एग्रीकल्चर रिसर्च सिस्टम है, ये I C A R national level पे और state agriculture universities state level पे मिल करके काम कराती है। जैसे हम लोगों ने अभी इनफैक्ट डिस्कस ही किया कि जो हमारे पास में कृषि विज्ञान केंद्र है ये आर एन डी का काम कर रहा है और ये किसी ना किसी यूनिवर्सिटी के साथ में अटैच होकर के काम कर रहा होगा। तो स्टेट लेवल पर इसे स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के साथ में अटैच करके काम किया जाता है और बाकी सेंट्रल लेवल पे तो आई सी ए आर जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने वाली ऑर्गेनाइजेशन है ये तो है ही। जो हमारे पास में कृषि विज्ञान केंद्र है ये knowledge and resource centre of agriculture technology के तौर पे भी काम करता है। बाकी इसके अलावा एग्रीकल्चर में क्या एक्सटेंशन लेकर के आनी है ये सारी चीजें भी रिकमेंड करता है। हाल फिलहाल में बात करें तो 731 कृषि विज्ञान केंद्र हमारे कंट्री में है, जो 11 agriculture technology application research institute zone के तौर पर इस्टेब्लिश करके रखे गए हैं। यहाँ पर जो फाइनेंस होती है वो सारी सेंटर के द्वारा दी जाती है। अगर इस मतलब ये जो पूरी हमारी कृषि विज्ञान केंद्र का जो आइडिया है ये डॉक्टर मोहन सिंह मेहता कमेटी के द्वारा रिकमेंड किया गया था। This is most most important year भी याद रखिएगा 1973। पहली जो हमारी कृषि विज्ञान केंद्र स्टैब्लिश की गई थी 1974 में पुडुचेरी में under Tamil Nadu agriculture university Coimbatore के अंडर में स्टैब्लिश की गई थी। केवीके का कई सारा रोल है, जैसे एक तो ऑन फार्मिंग टेक्निक टेस्टिंग, जैसे कई सारी जो भी हमारी टेक्नोलॉजीज वगैरह हैं उनको अलग-अलग फार्मिंग सिस्टम में रख करके टेस्ट करना होता है और उससे डेटा निकालना होता है। Front line demonstration, front line demonstration का मतलब यही है कि जो भी एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजीज हैं उनको आगे आ करके डिमॉन्स्ट्रेट करना, बताना कि किस तरीके से ये काम करती है। इसके अलावा एडवाइजरी सर्विसेज भी ये प्रोवाइड करती है। Seed and planting material production को लेकर के, act as resource and knowledge centre यानी कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट का मेन काम और उससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो मार्केट में ले आया जाता है। ICAR it is a society, मतलब सोसाइटी एक्ट रजिस्ट्रेशन, मतलब सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंतर्गत ये एस्टैब्लिश की गई थी। 1929 में ही एस्टैब्लिश की गई थी। ईयर इंपॉर्टेंट है। शुरुआत में इसे imperial council of agriculture research बनाया गया था, autonomous organisation ministry of agriculture and farmer welfare के अंतर्गत। मेन काम यही है कि जो भी एग्रीकल्चर है उसमें कोऑर्डिनेट करना, गाइड करना, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना, एटसेट्रा एटसेट्रा, ये सारी चीजें की जाती हैं। अब देखिए अगला जो आर्टिकल है ये थोड़ा सा उतना काम का है नहीं, लेकिन थोड़ी सी इंफॉर्मेशन इस पर भी देख लेते हैं। Codex committee on spices and culinary herbs. अब आखिर में ये केस क्या है समझिएगा, इसके कंटेक्स्ट को समझ लेंगे तो आगे की चीजें थोड़ी सी आसान हो जाएंगी समझना। अब देखिए जो स्पाइसेस हैं या जो भी क्यूलिनरी हर्ब्स हैं ये सब मेनली मसाले के तौर पर ही काम किए जाते हैं और इसका मेन काम होता है खाने को और स्वादिष्ट बना देना।
लेकिन होता क्या है कि जितने भी हमारे यूरोपियन कंट्रीज हैं या आ, मतलब अमेरिकन कंट्रीज के बारे में भी अगर बात किया जाए, ये लोग करते क्या है कि डब्ल्यूटीओ के अंतर्गत ये लोग ट्रेड पर रोक तो लगा सकते हैं नहीं, तो ये लोग जो टेक्नोलॉजिकल बैरियर्स हैं, ठीक है, उनका मतलब उनका एक तरीका ले लेते हैं। जैसे सैनिटरी मेजर्स हो गया, फाइटो सैनिटरी मेजर्स हो गए, साफ सफाई नहीं है, इन सब तरीकों का इस्तेमाल करके यहाँ पर इन सभी जो भी प्रोडक्ट आ रहे हैं, बेसिकली इंडिया के द्वारा एक्सपोर्ट किए जा रहे हैं या फिर बाहर कंट्री के द्वारा इंपोर्ट किए जा रहे हैं, तो इनके जो ट्रेड है, इस ट्रेड को रोकने की प्रैक्टिस करते हैं, रोकते हैं ये लोग। तो इसके लिए अब कंट्री क्या करे? कंट्री यही करती है कि अब हम लोग क्या करेंगे कि एक ऑर्गेनाइजेशन या एक बॉडी बनाएंगे जो कि डब्ल्यूटीओ के नॉर्म के आधार पर इन सारी चीजों को इवैल्यूएट करेगी और फिर जाकर के जितने भी ये टेक्नोलॉजिकल बैरियर्स आप लोग लगा रहे हो इसको दूर करने की हम कोशिश करेंगे। और इसी चीज के लिए ही एक मीटिंग की गई थी कोची में, और ये जो मीटिंग की गई है वो कोडेक्स कमेटी की मीटिंग की गई थी। यहां पर इन लोगों ने फाइव स्पाइसेस को निकाला है। कौन कौन सी? स्मॉल कार्डेमम, इलायची हो गई, टर्मरिक हो गया, जूनिपर बेरी हो गया, ऑल पीस हो गया एंड स्टार एनाइज हो गया। अब ये तीन तो मुझे भी नहीं पता कौन कौन सा मसाला था, बस एक बार देख लीजिएगा। अब ये जो है आ, मतलब this has been forwarded same to the CAC to for adoption as full fledged codex standard. अब ये सीएसी क्या है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके लिए एग्जाम के लिए है। सीएसी क्या चीज है? सीएसी का मतलब है कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन। ये जो कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन है ये डब्ल्यूएचओ और एफएओ के द्वारा एस्टैब्लिश की हुई एक इंटरनेशनल फूड स्टैंडर्ड बॉडी है। ये एस्टैब्लिश की गई थी 1963 में। अब आप लोग यहां से समझ गए ही होंगे कि कहीं ना कहीं ये जो भी डब्ल्यूटीओ के अंतर्गत होने वाले ट्रेड बैरियर्स है उनको रोकने के लिए ये एक कमेटी बना करके रखी गई है, या फिर कहा जाए इस कमेटी को अगर आप पहले से ही अपने प्रोडक्ट वगैरह से अप्रूव करा लेंगे तो यहां पर चीजों को रुकना मुश्किल हो जाएगी। तो इनका मेन काम यही है कि फूड की जो ट्रेड है उसको फेयर प्रैक्टिस, अगेन कि आप फाइटोसैनिटरी मेजर वगैरह नहीं लगा सकते हैं, तो कंज्यूमर की हेल्थ और फेयर प्रैक्टिस को इंश्योर करना होता है। 189 मेंबर्स हैं, India is also a member. इसका मेन काम यही है कि जो भी codex committee on spices and culinary herbs है इसको अलग अलग मेंबर कंट्रीज में होस्ट किया जाता है। सतवां वाला जो है वो इंडिया में होस्ट किया गया है, कोच्चि में किया गया है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखने वाला पॉइंट है। ये जो स्टैंडर्ड्स होते हैं they are voluntary and can be general और specific and are recognised by WTO agreement as reference standard. तो मेरे ख्याल से अब जो कंटेक्स्ट है उस कंटेक्स्ट को समझने के बाद में ये पूरा पॉइंट समझना ज्यादा आसान हो गया होगा।
तो यही चीज़ है, सेवन सेशन जो हुई है वो कोची में हुई है और यहाँ पर ये पांच तरीके के मसाले जो है उसको इंक्लूड कर दिए गए हैं। सीसीएच यानी कोडेक्स कमेटी के बारे में अगर बात किया जाए तो कमेटी, अ, मतलब कमोडिटी कमेटी के अंतर्गत इसको एस्टैब्लिश की गई थी, 2013 में एस्टैब्लिश किया गया है। इंडिया सीसीएच को होस्ट किया है और यहाँ पर जो है, अ, स्पाइस बोर्ड इंडिया जो कि ministry of commerce and industry के अंतर्गत काम करती है, ये एक सेक्रेटेरिएट ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर काम करती है। इसका मेन काम यही है कि जो भी ड्राइड और हाइड्रेटेड स्टेट में जितने भी स्पाइस एंड क्यूलिनरी हर्ब्स हैं इनको वर्ल्ड वाइड स्टैंडर्ड के तौर पर लेकर के जाना। बाकी जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उसकी जो भी स्टैंडर्ड प्रोसेस है उसको कंसल्ट करना। कोडेक्स स्टैंडर्ड के बारे में भी देख लीजिए क्या चीज़ है। ये एक इंटरनेशनल फूड टेक्स्ट है जहां पर standard, code of practice, code of hygienic practice, इन सब चीज़ों के बारे में बताया जाता है। ये जो कोडेक्स टेक्स्ट है ये वॉलंटरी है और इसका बाइंडिंग इफेक्ट नहीं है फूड लेजिस्लेशन के ऊपर में। फायदा यही होता है कि जो डब्ल्यूटीओ के एग्रीमेंट के ऊपर में सैनिटरी और फाइटोसैनिटरी मेजर्स लगाया जाता है या फिर जो टेक्निकल बैरियर्स लगाए जाते हैं वो इस स्टैंडर्ड के बाद में बहुत सारी चीज़ें खत्म हो जाती हैं। आप इस तरीके से समझ सकते हैं। तो इस वाले आर्टिकल में जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो पॉइंट यही था कि आप इस बॉडी के बारे में जरा ध्यान से समझ लीजिएगा। और दूसरी चीज़ इसका फायदा क्या है, कोडेक्स स्टैंडर्ड क्या है, ये दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है। और तीसरी चीज़ इंपॉर्टेंट बस यही है कि इसकी सातवीं सेशन इंडिया में हुई है, that is in Kochi. Service sector, first topic है फिनटेक इन इंडिया। सबसे पहले समझ लेते हैं कि फिनटेक और टेक फिन में आखिर डिफरेंस क्या होता है। जैसे मान लेते हैं, सपोज एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। मान लेते हैं कि ये आप हैं और एक कोई दूसरा बंदा है। आपको पैसा जो है, कुछ पैसा आपको मतलब इस बंदे को देना है, लेकिन दिक्कत यह है, मान लेते हैं कैश फॉर्मेट में आपके पास पैसे पड़े हुए हैं, लेकिन दिक्कत यह है कि आप हैं मान लेते हैं दिल्ली में और ये जो बंदा है वो मान लेते हैं कि मुंबई में है। अब आपको विद इन टू आवर आपको पैसा जो है इस बंदे को देना है। आखिर कैसे देंगे? एक तरीका यह है कि आप चुपचाप यहां से एक फ्लाइट पकड़ेंगे और जा करके वहां पर कैश दे देंगे, एक ये है। अब इस मैनुअल सिस्टम को और ज़्यादा इफिशियंट और और ज़्यादा लेस टाइम कंज्यूमिंग बनाने के लिए कुछ ना कुछ यहाँ पर चीज़ें की जाएंगी। अब यहाँ पर एक तीसरा बंदा आएगा, वो ये कहेगा कि मैं एक नई सर्विस प्रोवाइड करता हूँ। सर्विस ये है कि आप एक काम करो, आपको खुद जाने की जरूरत नहीं है, आप मुझे अपना कैश दे दो और ये कैश मैं मुंबई में थोड़े ही टाइम में विद इन फ्यू मिनट्स और विद इन फ्यू आवर्स मैं आप यहाँ पर पहुंचा दूंगा। आप कहेंगे ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये बंदा एक टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करता है और वो टेक्नोलॉजी है मान लेते हैं इंटरनेट बैंकिंग या फिर नेट ट्रांसफर। इस टेक्नोलॉजी के जरिए ये बंदा इस बंदे के, मतलब जो तीसरा वाला बं-, ये वाला बंदा है, यहाँ पर खाते में इसके पैसा पहुंचा देगा और फिर अल्टीमेटली कैश डिपॉजिट, मतलब जो भी कैश है वो यहाँ से डेबिट कर लिया जाएगा।
इसको बोलते हैं टेकफिन, जहां पर आपने फाइनेंशियल जो भी चीजें की हैं, जो भी फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड की हैं, वो टेक्नोलॉजी की मदद से चीजों को सॉर्ट करने की, आसान करने की कोशिश की है। तो फिनटेक मतलब जो टेकफिन होता है, टेकफिन एक ट्रेडिशनल फाइनेंशियल सर्विस होती है जो कि टेक्नोलॉजी की मदद से चीजों को मतलब आसान बनाने की कोशिश की जाती है। लेकिन इन सब की जगह पर एक नया सर्विस आ गया जिसको हम लोग बोलते हैं फोन पे। अब फोन पे का मतलब ये है, ये बंदा कैश देना है लेकिन इसको एनीवे मनी देना है, कैश दो चाहे किसी भी तरीके से दो। इसने क्या किया, फोन पे पे इस बंदे ने इस ये वाले बंदे का नंबर लिखा और इसको फोन पे कर दिया, पैसे दे दिया, गूगल पे कर दिया, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो इसने क्या किया, पूरा का पूरा ये जो फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन ही था इस फोन पे ने ले लिया। तो अब ये टेक्नोलॉजी नहीं है, ये पूरी की पूरी एक न्यू सिस्टम ही जनरेट हो गई जहां पर इस बंदे के अकाउंट को फोन पे पे रजिस्टर किया गया, साथ में जिसके अकाउंट में ट्रांसफर करना है उसका भी फोन पे पे रजिस्ट्रेशन हुआ और सारी चीजें, सारी गतिविधियां, सारा ट्रांजैक्शन हो रहा है इस फोन पे प्लेटफॉर्म पर। इसको बोलते हैं फिनटेक, जहां पर ओरिजिनल फाइनेंशियल सिस्टम को ही जब कोई फिनटेक इंडस्ट्री या फिनटेक मैकेनिज्म, अगर फिनटेक प्लेटफॉर्म अगर पूरे के पूरे फाइनेंशियल सिस्टम को ही ओवरटेक कर लेता है, यानी कि उसको अपने अंडर ले लेता है, तो इसी को बोलते हैं हम लोग फिनटेक। दोनों में डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। यहां पर टेकफिन में क्या हो रहा है कि कोई एक टेक्नोलॉजी आ रही है जो उसी सिस्टम को, उसी तरीके को आसान बना दे रही है, और जो टेकफिन में यहां पर सिस्टम ही पूरी तरीके से बदल जा रहा है। तो अभी हुआ क्या है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने अपना एक रिपोर्ट निकाला है फिनटेक इंडस्ट्रीज को लेकर के, that is future of global fintech towards resilient and inclusive growth. और यहां पर कहा यह गया है कि जो इंडिया है ये मोस्ट सिग्निफिकेंट कंट्री है फिनटेक इंडस्ट्रीज को लेकर के। फिनटेक इंडस्ट्रीज के बारे में हम लोगों ने बात कर ही लिया कि एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन बेस्ड सिस्टम होती है जहां पर किसी ना किसी इंटरमीडियरी के बदौलत एक ऑटोमेटेड और इंप्रूव्ड फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं। ये इंप्रूव्ड फाइनेंशियल सर्विसेज जो ट्रेडिशनल फाइनेंशियल सर्विसेज होती हैं उससे ज्यादा बेटर होती है और बेटर कंपीटिंग होती है। कई सारे हमारे यहाँ पर मेजर फिनटेक प्रोडक्ट्स अभी चल रहे हैं, चाहे वो peer to peer lending platform को लेकर के कर लीजिए, जैसे पीयर टू पीयर जो लेंडिंग होती है, जैसे आपका धनी हो गया या फिर आपका एक लेजी पे करके है, सिमिलरली इसी तरीके से स्पाइस कार्ड एक करके आता है। तो कई तरीके के हमारे यहाँ पर लेंडिंग प्लेटफॉर्म्स भी होते हैं जो आपको क्रेडिट फैसिलिटीज प्रोवाइड करते हैं। ये क्रेडिट फैसिलिटी के बेसिस पर या तो 15 दिनों में या 30 दिनों में ये अपना पेमेंट जनरेट कर देते हैं और आपको पेमेंट करनी होती है।
सिमिलरली इसी तरीके से क्राउड फंडिंग के लिए होता है कि आप फेसबुक पर एक आ, मतलब इवेंट लगा सकते हैं और वहां पर क्राउड फंडिंग कर ली जाती है, तो ये भी एक तरीके का फिनटेक हो गया। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी बेस्ड चीज़ें होती हैं, बिग डेटा होती है, smart contract, robo advisor, e aggregator, तो कई तरीके के फिनटेक प्रोडक्ट्स हमारे यहाँ पर इस समय चल रहे हैं और वो आपको देखने को मिल जाएगा तमाम तरीके से। तो भारत पे हो गया, एक फिनटेक इंडस्ट्री है। सिमिलरली इसी तरीके से आपको जितने फ़ोन पे, गूगल पे, जितने मर्चेंट वाले होते हैं सब आपको फिनटेक इंडस्ट्रीज़ के फॉर्मेट में चीज़ें मिल जाती हैं। अब यहाँ पर अगर देखें तो कई सारे फिनटेक इंडस्ट्रीज अब बैंक्स को, पेमेंट सिस्टम को, एनबीएफसीज को, सिक्योरिटी ब्रोकिंग को, वेल्थ मैनेजमेंट, डिस्ट्रीब्यूशन, इन सारी चीज़ों को कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी के साथ में हम लोगों ने यानी फाइनेंस को टेक्नोलॉजी के साथ ऐड कर दिया तो वो बन गया हमारा फिनटेक। ये फिनटेक तीन चार चीज़ों पर वर्क करता है, जैसे हार्डवेयर पे, सॉफ्टवेयर पे, क्लाउड पे और प्लेटफॉर्म प्रोवाइडर पर। मतलब ये सारी चीज़ें अल्टीमेटली हमारा जो फिनटेक इंडस्ट्री है वो प्रोवाइड करता है। ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होने वाली है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि फिनटेक इंडस्ट्री इंडिया की थर्ड लार्जेस्ट फिनटेक इंडस्ट्रीज है। यहाँ पर नियर अबाउट 50% ग्लोबल लेवल पर अगर बात किया जाए तो रियल टाइम ट्रांजैक्शंस होते हैं वर्ल्ड वाइड, जो कि 2022 का हिसाब किताब लिया गया है। Ministry of information, ministry of electronics and IT ने ये बोला है कि फिनटेक इंडस्ट्री का जो एडॉप्शन रेट है वो 87% है, जो ग्लोबल रेट से काफ़ी ज़्यादा है। ग्लोबल रेट 67% चल रहा है, जबकि हमारे यहाँ पर 87% है। आप खुद ही देखिए, कोविड से जस्ट पहले और कोविड के जस्ट बाद देखिए कितने ज़्यादा लोग यूपीआई ट्रांजैक्शन करना शुरू कर दिए हैं। इनफैक्ट यूपीआई ट्रांजैक्शन अब बाकी की जो कंट्रीज हैं वो लोग भी हमारा यूपीआई सिस्टम ले रहे हैं। ऐसा नहीं है कि केवल इंडिया में, भाई कई सारे कंट्रीज में से चाइना में भी देखेंगे तो यहाँ पर भी इनका खुद का यूपीआई सिस्टम है, कुछ अपना ये अलग ऐप बना करके रखे उसके थ्रू अपना ट्रांजेक्शन लेते हैं। तीन हज़ार से ज़्यादा फिनटेक स्टार्टअप्स इंडिया में रजिस्टर किए गए हैं, जिसमें से सत्रह यूनिकॉर्न भी हैं। तो यूनिकॉर्न क्या होते हैं ये मोस्ट प्रोबेबली आप लोगों को पता ही होगा कि what is unicorn industry. India में अगर फिनटेक इंडस्ट्रीज के बारे में बात करें तो दो जगहों पर यह काम करते हैं, एक पेमेंट सिस्टम में और दूसरा होता है ऑनलाइन फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स को लेकर के। पेमेंट सिस्टम में कई तरीके के पेमेंट बैंक है, जैसे फोन पे ये एक तरीके का पेमेंट बैंक है, एयरटेल देखेंगे तो एक तरीके की ये भी पेमेंट बैंक है। इसके अलावा मोबाइल वॉलेट्स कई सारे प्रोवाइड करते हैं, फोन पे हो गया, ये भी अपना एक वॉलेट प्रोवाइड करता है, पेटीएम हो गया। पेमेंट गेटवेज इसी तरीके से होते हैं, रेजर पे हो गया, सीसी एवेन्यू हो गया, पेयू हो गया, एटसेट्रा एटसेट्रा। पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर भी कई लोग प्रोवाइड करते हैं, जैसे हम लोगों ने लास्ट चैप्टर में ही देख रखा था कि एक जस्ट पे करके था। सिमिलरली अच्छा ये जो पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर है एटीएम भी प्रोवाइड करते हैं। एटीएम में जैसे व्हाइट एलिफेंट एटीएम आप लोगों ने देखा होगा, टाटा ग्रुप का है। सिमिलरली इसी तरीके से लेजी पे वालों ने भी अपना निकाल करके रखा हुआ है, ठीक है। और एक धनी ऐप करके है, इन्होंने भी अपना एक एटीएम कार्ड निकाल करके रखा हुआ है। तो इस तरीके से कई सारे एटीएम कार्ड्स हैं और ये एटीएम कार्ड्स केवल इंडिया में नहीं बल्कि वर्ल्ड वाइड भी चलते हैं। इसके अलावा एमपीओएस भी होता है। एमपीओएस भी जैसे एक फाइव एक पीनो करके, पीनो लैब्स करके है, pin, pine labs, sorry, pine labs करके है, कई जगहों पर आपको ये देखने को मिल जाएगा। एक डिवाइस होती है पाइन लैब्स कंपनी के द्वारा निकाली गई है और यहाँ पर अपना मोबाइल के तरीके से होता है और अपना जो भी स्कैनर या क्रेडिट कार्ड या फिर जिस भी तरीके से अगर आपको पेमेंट करनी है, you can pay through this device. Pine Labs करके कंपनी है, ये एक पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करते हैं, point of sale basically provide करते हैं। सिमिलरली इसी तरीके से अदर फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स भी होते हैं जो लेंडिंग करने का काम करते हैं, इंश्योरेंस का हो गया, ई जो एनपीएस है, न्यू पेंशन स्कीम हो गया, या म्यूचुअल फंड या ब्रोकिंग हो गई। तो कई सारे आप लोगों को देखने को मिले होंगे, जैसे फोन पे खुद ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करता है। सिमिलरली अपस्टॉक का नाम आप लोगों ने सुना होगा, बिनोमो का नाम सुना होगा और ग्रो का नाम सुना होगा। तो कई सारे फिनटेक इंडस्ट्रीज अगर देखेंगे तो हमारे यहाँ पर अलग-अलग फाइनेंशियल सर्विसेज और फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स ये प्रोवाइड कर रहे हैं। कई सारे इनिशिएटिव्स भी हैं जो फिनटेक को प्रमोट कर रहे हैं, जैसे ओएनडीसी। ओएनडीसी के बारे में हम लोगों ने पुरानी वाली मैगजीन में भी डिस्कस किया था। ओएनडीसी का पूरा नाम है open network for digital commerce. जिस तरीके से फ्लिपकार्ट और अमेजॉन है, सेम वैसे ही इंडिया ने अपना भी डेवलप करके रखा है ओएनडीसी। तो इंडिया में अगर मान लेते हैं सरकारी तौर पर अगर कोई खरीद बेच करनी होती है तो ओएनडीसी प्लेटफॉर्म के थ्रू कर ली जाती है। दूसरा expansion of scope of trades. Trades का मतलब होता है ट्रेड रिसीवेबल्स। ये जो ट्रेड रिसीवेबल्स होते हैं दे आर ऑक्शन. अब जैसे मान लेते हैं कि डिजिटल प्लेटफॉर्म है, वहां पर एमएसएमई वाले अपना कोई प्रोडक्ट बेच खरीद रहे हैं, तो खरीदने बेचने के लिए एक तो तरीका यह है कि आप सीधे सीधे उनको पैसा दे दीजिए। दूसरा तरीका होता है कि आप उनको एक ट्रेड रिसीवेबल मतलब एक पर्ची काट करके दे दीजिए। आसान भाषा में समझते हैं, जैसे मान लेते हैं आप किसी दुकान पे गए, ठीक है, दुकान पे गए, अब दुकान वाले के पास में मान लेते हैं कि आपने पंद्रह रुपए का सामान खरीदा, लेकिन आपने इसको बीस रुपए दिए, पांच रुपए बच गया, पांच रुपए दुकानदार के पास नहीं है, तो वो क्या करेगा, एक पर्ची पे पांच रुपए लिख करके नीचे साइन करके दे देगा और कहेगा या तो आप कल आ जाइएगा या फिर फलाने दुकान पे चले जाइए, वो अपनी ही दुकान है और वहां पर जा करके पांच रुपए ले लीजिएगा। तो ये आप जाएंगे, ये वाला पर्ची दिखाएंगे और अल्टीमेटली आपको यहां से पांच रुपए रिसीव हो जाएंगे। यही एक तरीके का ट्रेड रिसीवेबल है, ट्रेड रिसीव कर लिया आपने, तो एमएसएमई सेक्टर पे ये ट्रेड रिसीवेबल्स के थ्रू अल्टीमेटली ट्रांजैक्शंस हो रही है और फिर ये ट्रेड रिसीवेबल्स अल्टीमेटली जा करके एक कैश करा लिया जाता है। कई सारे फाइनेंशियर्स होते हैं जैसे बैंक हो गया, तो आरबीआई ने इसके स्कोप को बढ़ा करके इंश्योरेंस कंपनी को भी डाल दिया है। ये सब काम का नहीं है, बस आप ये समझिएगा expansion of scope of trade. Trade क्या है, तो ट्रेड एमएसएमई के लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जहां पर ट्रेड रिसीवेबल्स के थ्रू ट्रांजेक्शन की जाती है। दूसरा है डिजी धन। डिजी धन मिशन का मतलब ये है, ये ministry of electronics and information technology ने एक सिस्टम स्टार्ट कर रखा है जहां पर डिजिटल पेमेंट को और ज़्यादा स्मूथ बनाने के लिए ये मिशन स्टार्ट किया गया है। इसके अलावा ग्लोबल फिनटेक फेस्ट भी होती है जहां पर वही है कि बड़े-बड़े जितने भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस वाले लोग हैं, मतलब कंपनीज हैं, वो आती हैं और अपना यहाँ पर जो है डिस्कशन वगैरह हो जाता है, सारी चीज़ें यहाँ पर कर ली जाती हैं।
नेक्स्ट टॉपिक है हमारा uniform code for pharmaceutical marketing practices. अब देखिए इतना कोई खास इंपॉर्टेंट तो ये नहीं है, लेकिन एक बार गो थ्रू कर लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ें की गई हैं। Uniform code for pharmaceutical marketing practice 2024 वाली अभी रिसेंट में रिलीज की गई है। ये ministry of chemical and fertiliser के द्वारा किया गया। ऑटोमेटिकली आप ये कह सकते हैं कि फार्मास्यूटिकल ड्रग्स से रिलेटेड है और ड्रग्स जो है वो केमिकल एंड फर्टिलाइजर के ही अंतर्गत आता है। क्या चीज़ें की गई हैं? कहा यह गया है कि इंफॉर्मेशन अबाउट जो ड्रग्स है, यानी पीछे जो, जो भी मेडिसिन आपने खरीदा है उसके पीछे जो इंफॉर्मेशन लिखी होती है ये balanced, up to date, verifiable और किसी भी तरीके का मिसलीडिंग नहीं होना चाहिए। दो चार चीजें यहां पर जरूर होती है जो मेंशन की जाती हैं, जैसे शेड्यूल एच की दवा है या शेड्यूल एच वन की दवा है या शेड्यूल एक्स की दवा है। ये सब हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है कि ये किस कैटेगरी की दवा है, जिसमें से शेड्यूल एक्स की जो दवा होती है ये काफ़ी ज़्यादा मतलब इस पर मॉनिटर किया जाता है। अगर आप दवा खरीद रहे हैं तो बिना पर्चे के दवा नहीं दिया जाएगा। दूसरा, अगर किसी ने खरीदा है तो उस पर्चे की डिटेल भी जो दुकानदार है उसको लिखनी पड़ जाती है। क्लेम्स एंड कंपैरिजन के बारे में अगर देखें तो जितने भी ब्रांड के नेम वाले जो प्रोडक्ट होते हैं दूसरी कंपनी उसका नाम यूज नहीं कर सकती है बिना किसी प्रायर कंसेंट के। ये एक फैक्चुअल, फेयर और कैपेबल ऑफ सब्सटैंशिएशन मतलब कंपैरिजन होना चाहिए। इसके अलावा टेक्सचुअल और ऑडियो विजुअल प्रमोशन भी बोला गया है कि किस तरीके से आप कर सकते हैं। तो जो भी एडवर्टाइजमेंट अगर आप कर रहे हैं, ये मेल या फिर जर्नल के थ्रू जो भी एडवर्टाइजमेंट हो रही है, it must not be design to disguise the real nature. अब जैसे कई सारे आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जैसे डिस्प्रिन का बहुत ज़्यादा प्रचार किया जाता है, फिर इसी तरीके से सेरेडॉन का प्रचार किया जाता है। तो ये जितनी भी दवाइयों का प्रचार वगैरह किया जा रहा है ये मिसलीडिंग या डिस्गाइज नहीं होना चाहिए, गलत तरीके से नहीं बताया जाना चाहिए। इसके अलावा है continuing medical education, it should only be allowed through a well defined, transparent and verifiable set of guideline. Relationship with health care professionals, किसी भी तरीके के, जैसे मान लेते हैं जो एमआर वगैरह होते हैं ये लोग दवाइयां गिफ्ट कर देते हैं या फिर दवा के बदले में तमाम मॉनेटरी ग्रांट वगैरह दिया जाता है, पैसे देते हैं, पिकुलियरी एडवांटेज वगैरह दे देते हैं, एक पैकेज दे देते हैं, घूम करके आइए डॉक्टर साहब। तो ये सारी चीज़ों के ऊपर में रोक लगा दी गई है, ये सारे काम आप नहीं कर सकते हैं। इंडस्ट्री एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, कुछ छोटे मोटे की डेवलपमेंट्स है उसके बारे में देख लेते हैं ये। लेकिन ये जो की डेवलपमेंट्स है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। छोटे छोटे जो एक वन लाइनर वाले क्वेश्चंस बनते हैं, एक आध दो क्वेश्चन इस तरीके से आपके एग्जाम में आ जाते हैं। पहला टॉपिक है एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्रीज को लेकर के। ये जो एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्रीज है ये निकाली जाती है मॉस्पी के द्वारा, that is ministry of stats and programme implementation. यहां पर क्या क्या चीजें कवर की गई हैं, जितना भी इंडस्ट्रियल स्टैटिस्टिक्स है उसको कवर किया जाता है। कौन कौन सी चीजें हैं, जैसे collection of stats act 2008, factory act, beedi and cigarette worker act. तो है तो बहुत सारे, जरूरत नहीं है वैसे ये सब चीजें याद करने की, कुछ चीजें केवल आपको ध्यान रखनी है। जैसे इस इंडस्ट्री में जो डिफेंस से रिलेटेड चीजें हैं या ऑयल स्टोरेज से रिलेटेड चीजें हैं या जो ऑयल डिस्ट्रीब्यूशन वाली चीजें हैं, इसको इंक्लूड नहीं किया जाता है। दो चीजें, एक तो डिफेंस हो गया प्लस साथ में जो पेट्रोलियम वाले चीजें हैं, इन दोनों को इंक्लूड नहीं किया था, बाकी सारी चीजें इंक्लूड कर ली जाती हैं।
क्या की हाईलाइट्स हैं? दिस इज इंपॉर्टेंट, ये अगेन इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर जो जीवीए के हिसाब से अगर बात किया जाए, ग्रॉस वैल्यू एडिशन के हिसाब से अगर बात किया जाए तो गुजरात ने टॉप किया है, इसके बाद से महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कर्नाटक और उत्तर प्रदेश फिर आ जाता है। टॉप फाइव अगर एम्प्लॉयमेंट के टर्म में अगर बात किया जाए तो सबसे पहले तमिलनाडु, फिर गुजरात, फिर महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश एंड हरियाणा। मैन्युफैक्चरिंग में अगर देखें तो यहां पर कहा यह गया है कि ये रिजिलियंस शो कर रहा है, यानी कि फ्लेक्सिबल है। इनफैक्ट कई तरीके की जो अभी कोविड नाइनटीन की जो पेंडेमिक आ गई है, इसके बावजूद ये रिजिलियंसी शो कर रहा है। एक हम नया पोर्ट बनाया जा रहा है, सबरूम पोर्ट। अभी तक हमारे पास में 11 लैंड पोर्ट हैं जो ऑपरेशनल हैं। अब ये सबरूम बन जाएगा तो टोटल हमारे पास में 12 लैंड पोर्ट हो जाएंगे। ये जो सबरूम लैंड पोर्ट है, नाम से ही पता चल रहा है कि ये मतलब थोड़ा सा बांग्ला नाम है। तो बेसिकली ये बनाई जा रही है त्रिपुरा में बांग्लादेश बॉर्डर के साथ में। ये चिटागोंग पोर्ट को कनेक्ट करेगा मैत्री ब्रिज के साथ में, जो बनाई गई है रिवर फेनी के ऊपर में। फेनी अगर आप लोग को याद हो, एक चक्रवात था, साइक्लोन, उसका भी नाम रखा गया था। यहां पर पैसेंजर और कार्गो दोनों के मूवमेंट के लिए ये पोर्ट ओपन किया जाएगा। लैंड पोर्ट वो होते हैं जो एक इंटरनेशनल बॉर्डर होते हैं, प्लस साथ में यहां पर लैंड कस्टम स्टेशन और इमिग्रेशन दोनों होती है। इमिग्रेशन क्यों होती है? इमिग्रेशन होगी बेसिकली कि यहाँ पर जो आदमी है, बेसिकली जो लोग हैं, पब्लिक है, उसकी मूवमेंट के लिए होता है, अपना वीजा चेक होती है, इमिग्रेशन की जाती है। लैंड कस्टम वो होते हैं जहां पर आपकी कार्गो का चीजें होती है, तो पैसेंजर के लिए इमिग्रेशन, कार्गो के लिए कस्टम हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। सुदर्शन सेतु, नाम से ही पता चला है, सुदर्शन यानी कृष्णा सर्किट से रिलेटेड कोई चीज होगी, तो ये बनाई जा रही है आपकी गुजरात में। ये सेतु यानी ये ब्रिज बनाई जा रही है गुजरात में। चार लेन का ये ब्रिज है, ये कनेक्ट कर रहा है ओखा को बेत द्वारका के साथ में, जो कि गुजरात में। बेत द्वारका जो बेसिकली डूब गया है, आइलैंड है, कहा जाता है कि यहां पर ये कृष्ण की नगरी हुआ करती थी। सुदर्शन सेतु ये सिग्नेचर ब्रिज भी कहा जाता है, ये गल्फ ऑफ कच्छ में बेसिकली बनाया गया है। बस इतनी इंफॉर्मेशन ध्यान रखने वाली है। सीला टनल, सीला नाम से ही पता चल रहा है कि अरुणाचल प्रदेश में ही बेसिकली जो पास है वहीं पर बनाया जा रहा है। तो अभी सीला टनल अरुणाचल प्रदेश में ही इस चीज को इनाग्रेट किया गया है। ये तेजपुर असम के तवांग अरुणाचल प्रदेश के साथ में कनेक्ट करेगा। बाकी ये न्यू ऑस्ट्रेलियन टनलिंग मेथड से ये बनाई जा रही है। इसके बारे में डिटेल दी गई है, बट आई डोंट थिंक इस पर कोई खास क्वेश्चन बनना चाहिए। एनर्जी सेक्टर, पहला टॉपिक है पेट्रोलियम एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन को लेकर के, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अभी हाल फिलहाल में बे ऑफ बंगाल की जो कृष्णा गोदावरी बेसिन की क्लस्टर टू डीप सी है, उसका क्रूड ऑयल प्रोडक्शन ओएनजीसी ने स्टार्ट कर दिया है। यही एक इसका कंटेक्स्ट है। कंटेक्स्ट हमारे लिए खास इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन इसके बारे में जो चीज़ें हैं वो थोड़ी इंपॉर्टेंट है। हमारे यहाँ पर अगर देखें तो हमारे यहाँ पर जो पेट्रोलियम बेसिन है, पेट्रोलियम बेसिन का मतलब होता है जहां से पेट्रोल निकाला जाता है। पेट्रोल निकालने के लिए हमारे पास में बहुत सारी चीज़ें हैं, जिसमें से रॉक और सेडिमेंट्स, इन दो चीज़ों से प्राइमरली हमारा पेट्रोल निकाला जाता है।
अब जैसे जो हमारे पास रॉक्स होती हैं जो अनपरमिएबल होते हैं, मतलब यहाँ पर उतना ज़्यादा परमिएबिलिटी नहीं है, यानी कि रिस रिस करके नीचे से निकलने की जो क्षमता होती है वो नहीं होती है, तो वहाँ पर हमारा पेट्रोलियम प्रोडक्ट इकट्ठा हो जाता है। हमारे यहाँ पर देखें इंडिया में तो 26 सेडिमेंट्री बेसिन है जो कि आइडेंटिफाई किए गए हैं। इन 26 सेडिमेंट्री बेसिन में से 49% तो आपके लैंड पर ही हैं, 12% शैलो वाटर में है और 39% डीप वाटर यानी कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के बाद में आ जाता है। ये जो डेटा है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको ध्यान रखना है, दिस इज इंपॉर्टेंट। तीन तरीके की कैटेगरी होती है, एक होती है जो हमारे पास में बेसिन विद रिजर्व होती है। अब जैसे एग्जाम में आपसे मैच द फॉलोइंग करके क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लिख देगा एक तरफ में रिजर्व, दूसरे तरफ में लिख देगा कॉन्टीजेंट रिसोर्स और तीसरे तरफ लिख देगा प्रोस्पेक्टिव रिसोर्स, मिलान करना रहेगा। तो जो रिजर्व्स होते हैं उसका मतलब होता है कि जो प्रोड्यूस हो चुका है और एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। कंटीजेंट रिसोर्स का मतलब होता है जो डेवलप किया गया है और मोनेटाइज किया जा चुका है, नेक्स्ट स्टेप होगा एक्सप्लॉइट करने का। कैटेगरी 3 होती है प्रोस्पेक्टिव, यानी in future it is going to be explored and it is going to be discovered. अब जैसे अगर आप देखेंगे यहां पर तो हमारे पास तीन चार चीजें हैं, जैसे असम शेल्फ एंड असम की अराकान योमा वाली जो फील्ड है, ये जो असम वाली चीज है ये ऑलरेडी हम लोग यहाँ पर एक्सप्लोर कर चुके हैं, जैसे डिगबोई वगैरह आप लोगों ने सुना होगा नाम, तो यहाँ से चीजें निकाली जा रही हैं। सिमिलरली इसी तरीके से कृष्णा गोदावरी जो बेसिन है और कावेरी बेसिन है, यहाँ से भी पेट्रोल निकाला जा रहा है। इसके अलावा मुंबई ऑफशोर का नाम आप लोगों ने सुना होगा, यहाँ से भी निकाला जा रहा है। राजस्थान बाड़मेर का नाम आप लोगों ने सुना होगा, यहाँ से भी निकाला जा रहा है। बाकी कौन सी चीज़ है जो मोनेटाइज हम लोगों ने कर ली है, जैसे कैम्बे हो गया, इसको मोनेटाइज है। इसके अलावा ये जो हमारा कर्नाटका वाला है ये भी मोनेटाइज्ड है। कई सारे एरियाज हैं जो हमारे मोनेटाइज हैं। बाकी इसके अलावा हमारे पास में प्रोस्पेक्टिव एरियाज हैं जो कि हमारे जैसे विंध्यन एरिया में मोनेट मतलब, अ, प्रोस्पेक्टिव है। तो ये मेन जो तीन कैटेगरीज है, इसका एग्जाम्पल तो नहीं, लेकिन ये जो तीन कैटेगरी है इसकी डेफिनेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट जरूर हो जाती है। अब जो मेथड ऑफ एक्सट्रैक्शन होता है वो दो तरीके का होता है, एक होता है जो ऑफशोर होता है, दूसरा होता है जो ऑनशोर ड्रिलिंग होती है। ऑफशोर का मतलब होता है जहां पर हम समुंदर के अंदर में जाकर के ऑफशोर ड्रिलिंग करते हैं, this is marine environment and offshore basin. Onshore का मतलब होता है जहां पर आप लैंड पे रहते हुए चीजों को निकालते हैं, जैसे मुंबई हाई वाला ऑनशोर हो गया। ओएनजीसी इंडिया की largest oil and gas producer है, 72% हाइड्रोकार्बन प्रोडक्शन इसी ओएनजीसी के द्वारा ही किया जाता है। ये भी अगेन एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है अगर ओएनजीसी से रिलेटेड क्वेश्चन बनता है तो। अगर हम लोग अपना ये जो पेट्रोल बना रहे हैं यानी इंडिजिनस पेट्रोलियम प्रोडक्ट का जो एक्सप्लोरेशन और प्रोडक्शन कर रहे हैं, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है? इसकी इंपॉर्टेंस सबसे पहले तो यही है कि हमारा जो इंपोर्ट का बिल है, यानी हम जो चीज़ों को बाहर से मंगाते हैं, वो हमारा काफ़ी कुछ बच जाएगा, डॉलर्स हमारे बच जाएंगे। तो 85% के आसपास हम ऑयल और 48% के आसपास हम नेचुरल गैस मंगाते हैं, जो हमारी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से।
दूसरी चीज़, जितने भी ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं वो सब अपनी स्ट्रैटेजिक, मतलब उनकी इंपॉर्टेंस जियोपॉलिटिक्स में काफ़ी स्ट्रैटेजिक होती है, क्योंकि ये लोग अगर ये तेल का सप्लाई बंद कर दे या प्राइस में फ्लक्चुएशन कर दे तो ग्लोबल मार्केट पूरा हिल जाता है। इंडिया वर्ल्ड में थर्ड लार्जेस्ट कंज्यूमर है ऑयल और एनर्जी का, तो ऑटोमेटिकली इंडिया की इकॉनमी भी कहीं ना कहीं इस ऑयल पे काफ़ी कुछ डिपेंडेंट है। इसके अलावा जब हम ऑयल हमारे पास से खुद प्रोड्यूस करना शुरू कर देंगे तो आसपास की कंट्रीज को जब हम बेचेंगे तो उसका टैक्स, उसकी रॉयल्टी, उसकी प्रॉफिट शेयरिंग, इन सबसे काफ़ी कुछ रिवेन्यू जनरेशन होगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का भी काम किया जा सकेगा। अब हमारे पास में एक होता है जिसको बोलते हैं अनकन्वेंशनल पेट्रोलियम रिजर्व्स। अनकन्वेंशनल का मतलब ये होता है जो हमारे पास ट्रेडिशनल तरीके से हम चीज़ों को जहां पर नहीं निकालते हैं वो बन जाता है हमारा अनकन्वेंशनल। तो जो भी ऑयल एंड नेचुरल गैस जो भी लेस परमेबल रॉक में ट्रैप्ड है, लेस परमेबल का मतलब यही है, जैसे मान लेते हैं कि हमारी रॉक है, ये मान लेते हैं इसकी लेयरिंग हो रखी है। अब एक होता है कि पानी या जो तेल है वो रिस रिस करके इस तरीके से नीचे चला जाए, लेकिन एक होता है जो लेस परमेबल है, मतलब यहाँ से निकल नहीं पा रहा है, परमेबिलिटी यानी कि जो छनने की इसकी क्षमता है वो नहीं निकल पा रही है। तो यहाँ से जब भी हम लोग अपना जो भी पेट्रोलियम निकालेंगे तो उसको बुलाएगा अनकन्वेंशनल रिसोर्स, क्योंकि एक्सप्लोर नहीं किया जा सका है, डेवलप नहीं किया जा सका है कन्वेंशनल प्रोसेस के थ्रू। कन्वेंशनल प्रोसेस में क्या है कि जो भी पोरस रॉक है यानी छेद वाली है और जो भी परमेबल है यानी छन करके नीचे चली जाती है, वही हम लोग ऑयल एंड नेचुरल गैस को हम लोगों ने निकाला है। जो ऑयल एंड नेचुरल गैस के डिपॉजिट्स हैं वो तीन तरीके से प्राइमरली देखने को हमें मिल जाते हैं। एक होता है जो हमारा कोल बेड मीथेन के फॉर्मेट में है, जिसे हम लोग कोल सीम गैस के नाम से भी जानते हैं। दूसरी होती है जो शेल गैस है, और तीसरी होती है जो मीथेन गैस हाइड्रेट्स हैं। ये बेसिकली हाइड्रेट्स आइस वाले, जैसे ग्लेशियर हो गया, ग्लेशियर तो काफ़ी बड़ा हो गया, आइस के जो पैकेट्स होते हैं सॉलिड होते हैं, उसमें ट्रैप रहती है, इसका नाम है क्लाथरेट्स। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है क्लैथरेट, ये ध्यान रखिएगा, क्लैथरेट मीथेन रिच होती है, बहुत ज़्यादा मीथेन इसके अंदर ट्रैप होती है। ये डीप सी सेडिमेंट्स में भी पाई जाती है, परमाफ्रॉस्ट सॉइल के अंदर में भी पाए जाते हैं पोलर एरियाज में। और ऐसा कहा जाता है कि क्लैथरेट्स जो है वो पोलर एरिया में, आर्कटिक एरिया में बहुत ज़्यादा ही मौजूद हैं। जो हमारे पास में शेल गैस है, ये shale gas basically unmigrated, unexpelled and untrapped है, जो कि जो रॉक्स हैं हमारे पास में, जो सेडिमेंट्री रॉक्स हैं, उनके बीच में ये स्पेस और फ्रैक्चर्स में मतलब फंसे हुए हैं। द शेल गैस और oil is produced commercially when sufficient fracture conductivity is induced by hydraulic fracturing. Coal bed methane या जो हमारी कोल सीम गैस है, it refers to methane rich gas naturally in the coal seam, typically comprising 80 to 90% of the methane. काफ़ी ज़्यादा मीथेन बेसिकली यहाँ पर देखने को हमें मिल जाता है, बाकी छोटे-छोटे पोर्शन में बाकी हाइड्रोकार्बन्स भी होते हैं। तो ये जो हमारे पास टेबल है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टेबल है आप लोगों के लिए, जो ध्यान रखना है। क्रूड ऑयल के इंपोर्ट्स के बारे में नेक्स्ट जो टॉपिक है, इसमें कुछ फैक्ट पहले बात किया गया है। जैसे इंडिया जो है थर्ड लार्जेस्ट कंज्यूमर है ऑयल का, यूएस और चाइना के बाद में 2021 के डेटा के हिसाब से अगर बात किया जाए तो।
Diesel, it is the most used oil produced product in India और ये 35% पेट्रोलियम प्रोडक्ट का कंजम्पशन है 2021 में। मेजर जो सप्लायर सप्लायर्स हैं हमारे वो है Russia, Iraq, South Saudi Arabia, UAE हो गया। तो ये जो टेबल है again this is very very important fact के हिसाब से अगर बात करते हैं तो। अभी हाल फिलहाल में हुआ ये है कि जो स्टैंडिंग कमेटी है इसने पेट्रोलियम और नेचुरल गैस की अपनी एक रिपोर्ट सबमिट की हुई है और यहाँ पर काफ़ी कुछ डिटेल सामने निकल करके आया है। क्रूड ऑयल के कुछ बेसिक्स के बारे में अगर बात किया जाए तो क्रूड ऑयल जिसे हम ब्लैक गोल्ड भी बोलते हैं, अगेन एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर, तो नेचुरली ये अकर होता है, अनरिफाइंड पेट्रोलियम प्रोडक्ट होती है जिसको कि हम लोग रिफाइन करके जो भी कंट्रीज हमारी हैं वो हम उसे एक्सपोर्ट कर देते हैं। पेट्रोलियम प्रोडक्ट में कई सारे एलिमेंट भी होते हैं जैसे नाइट्रोजन, सल्फर, ऑक्सीजन, इसकी हमें क्लीनिंग करनी होती है अलग अलग तरीके से, फर्नेंस बेस्ड होती हैं। इसके अलावा मेटल्स भी होते हैं, आयरन, निकल, कॉपर, ये सब भी हमें हाइड्रोकार्बन में स्मॉल अमाउंट में मिक्स हुआ देखने को मिल जाता है। क्रूड ऑयल को जब हम लोग अर्थ से निकालते हैं तो ये लिक्विड रॉ मटेरियल के फॉर्मेट में होता है, फिर इसकी हम लोग रिफाइनिंग करते हैं। रिफाइनिंग के दौरान में हमारे पास में कई सारे बाई प्रोडक्ट्स भी मिल जाते हैं जैसे gasoline, kerosene, diesel, jet fuel. Jet fuel का मतलब जो हमारी एयर टर्बाइन फ्यूल होती है, एटीएफ जिसको बोलते हैं। इसके अलावा वैक्स हो गया, एसफॉल्ट हो गया, लुब्रिकेटिंग ऑयल हो गई, तो कई सारे यहाँ पर हमें बाई प्रोडक्ट्स भी देखने को मिल जाते हैं। अब इनकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती है वो काफ़ी कुछ डिफरेंट होती है और इसी डिफरेंट फिजिकल प्रॉपर्टीज़ का इस्तेमाल करके हम लोग इसकी मेटलर्जिकल एक्टिविटी में करते हैं, जैसे colour, viscosity, relative weight, composition. Some crude oil blend are considered superior to others. For example, जैसे blend with lesser amount of sulphur. जैसे होता क्या है, जब हमारी क्रूड ऑयल होती है, इस क्रूड ऑयल में कई तरीके की इंप्योरिटी होती है, तो इंप्योरिटी को हम लोग, जैसे सल्फर की इंप्योरिटी को जब हम लोग प्योरीफाई करते हैं तो यहाँ पर अगर मान लेते हैं कि सल्फर की मतलब लेस अमाउंट है तो इसको बोलते हैं स्वीट, मतलब जो भी ऑयल है, और अगर मान लेते हैं ज़्यादा सल्फर है तो उसको बोलते हैं सोर ऑयल। ये स्वीट और सोर, ये अगेन ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो जाता है। कई सारे फैक्टर्स हैं जो कि इस क्रूड ऑयल के जो प्राइस होती हैं उनको अफेक्ट करती हैं। जैसे पहली चीज़ तो मार्केट ड्रिवन यानी डिमांड एंड सप्लाई हो गया, नेचुरल डिजास्टर्स भी इंपैक्ट करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पॉलिसी हो गई, जियो पॉलिटिक्स हो गया, और अगर मान लेते हैं किसी के ऊपर में सैंक्शंस लग गए हैं, एम्बार्गोज लग गए हैं, तो उसके ऊपर में भी ये कहीं ना कहीं इंपैक्ट कर जाता है। क्रूड ऑयल के कई सारे बेंचमार्क्स हैं, जैसे एक होती है जिसको बोलते हैं ब्रेंट ऑयल। ब्रेंट ऑयल का मतलब ये होता है जहां पर सल्फर की इंप्योरिटी को हम लोग हटा देते हैं। इसके अलावा वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट होता है और दुबई ओमान होता है। अब ये तो चलिए ठीक है, पेट्रोलियम के अलग अलग फॉर्मेट है, बेसिकली क्रूड ऑयल के अलग अलग फॉर्मेट है, लेकिन ये अलग अलग जगहों पर देखने को मिल जाता है। जैसे जो ब्रेंट ऑयल है प्राइमरली हमें यूरोप में देखने को मिलती है, वेस्ट टेक्सास ये यूएसए में देखने को मिलती है, और जो दुबई ओमान है ये बाकी सारे लगभग पार्ट में देखने को मिल जाते हैं। जो मिडिल ईस्ट के हैं, रशिया के हैं, यूएस गल्फ कोस्ट हो गया, मैक्सिको हो गया, तो मेनली ये हो गया यूरोप वाला, ये हो गया यूएसए वाला, ये हो गया बाकी जगह वाला। तो इस तरीके से भी आप चाहे तो ध्यान रख सकते हैं। इंडिया के अगर क्रूड ऑयल बास्केट के बारे में अगर बात किया जाए तो इंडिया में सोर ग्रेड आता है ओमान और दुबई से, और स्वीट ग्रेड आता है ब्रेंट ऑयल से, जो कि मतलब अगेन अलग-अलग जगहों से आ रही है, यूरोप से प्राइमरली आ रही है। अब इसका जो रेशियो होता है सोर का ज़्यादा होता है, लगभग 75% हम लोग सोर मंगाते हैं, 25% स्वीट ग्रेड मंगाया जाता है। क्यों? सीधी सी बात है, सल्फर, सल्फर की जो, अ, मेटलर्जी है यानी प्योरिफिकेशन है वो हम लोग कर ही लेंगे, तो क्या ही ज़रूरत है हम लोग सल्फर की प्योरिफिकेशन मंगा करके करें। जो भी मिडिल ईस्ट से क्रूड ऑयल आता है उसकी कॉस्ट रिलेटिवली ज़्यादा होती है, क्योंकि यहाँ पर एक एशियन प्रीमियम का ज़्यादा टैक्स लग जाता है, तो Indian crude basket is higher. Asian premium ये एक एक्स्ट्रा अमाउंट लेवी किया जाता है ओपेक के द्वारा for Asian countries above the actual selling price. मतलब एक तरीके से एशियन प्रीमियम क्या हो गया, एशियन प्रीमियम एक तरीके का एक्स्ट्रा टैक्स हो गया जो एशियन कंट्रीज को, अ, इंपोर्ट करते वक्त, मतलब बेसिकली एक्सपोर्ट करते वक्त दिया जाएगा। एशियन प्रीमियम जो है वो केवल और केवल क्रूड ऑयल के लिए होती है। This is again an important fact. ये एशियन प्रीमियम वाली चीज़ जो है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब कहीं ना कहीं इससे नुकसान तो हो ही रहा है कंट्री का, तो इसके लिए कई सारे इनिशिएटिव्स लिए गए हैं। पहला इनिशिएटिव है, अगर मान लेते हैं किसी तरीके की वॉर लाइक कंडीशन हो जाती है या फिर किसी के ऊपर में एम्बार्गो लग जाता है, सैंक्शंस लग जाते हैं, तो इस तरीके की कठिन परिस्थितियों में हम क्या करें? तो उसके लिए हम लोगों ने कहा कि स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व प्रोग्राम हम एक चलाते हैं, जहां पर हम पेट्रोल के मतलब 100 टन के आसपास में हम लोग पेट्रोल को रिजर्व करके रखेंगे। सबसे पहले बनाया गया था वाइजैग आंध्र प्रदेश में, मैंगलोर और पादूर में बनाया गया था। फेज 2 में इसी तरीके से उड़ीसा के चांदी खोल और पादूर में फिर से और एडिशनल कैपेसिटी बनाई गई। यह हमारा स्ट्रैटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व लिमिटेड के अंतर्गत एक एसपीवी बनाई गई थी, जिसको हम बोलते हैं स्पेशल पर्पस व्हीकल। ये बनाया गया था ministry of petroleum and natural gas के अंतर्गत। इसका मेन काम ये, इस एसपीवी आप लोगों ने सुन रखा होगा, जो हमारी सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ये भी एक लोकल बॉडी के अंतर्गत आ जाती है, जहां पर मेन काम होता है किसी एक पर्टिकुलर स्पेशल काम के लिए ये बनाया जाता है। इसके अलावा हम लोगों ने बायोफ्यूल के ऊपर में भी ध्यान दिया और हम लोगों ने इथेनॉल ब्लेंडिंग के ऊपर ध्यान दिया हुआ है। तो इथेनॉल ब्लेंडिंग जैसे आप लोगों ने गाड़ियों में देखा होगा, इस तरीके से लिखा होता है ई ट्वेंटी, मतलब ट्वेंटी परसेंट ब्लेंडेड इथेनॉल इस गाड़ी में यूज किया जा सकता है, क्योंकि सीधी सी बात है इंजन उसी हिसाब से आपको मॉडिफाई करना होगा। तो हम लोगों ने अब कहीं ना कहीं फ्यूल की डिपेंडेंसी को कम करने के लिए और हम लोग अपना ब्लेंडिंग करने के लिए इस तरीके से काम किया है। इससे इन्वायरमेंट का भी बेनिफिट होगा और साथ ही साथ में जो हमारा इंपोर्ट कॉस्ट आ रही है वो भी रिड्यूस होगी। इसके अलावा नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल 2018 में ही लॉन्च की गई थी, 22 में इस चीज़ को अमेंड भी किया गया था। It envisages indicative target of 20% blending of ethanol in petrol by 2025-26 और 5% biodiesel in diesel by 2030। यह हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। खैर इसके लिए हम लोग एक अलग से सेपरेट डिस्कशन भी कर लेंगे पूरी बायोफ्यूल पॉलिसी के ऊपर में। इसके अलावा सब एक पहले आती थी मार्जिनल फील्ड पॉलिसी, जिसका नाम बदल करके अब डिस्कवर्ड स्मॉल फील्ड पॉलिसी कर दिया गया है। इसका मेन काम यही होता है कि जो भी हाइड्रोकार्बन रिसोर्स है जिसको हम लोग खोजेंगे, खोजने के बाद में इसको मोनेटाइज कर दिया जाएगा। यही है, डिस्कवर करिए एंड मोनेटाइज करिए। Sustainable alternate towards affordable transportation initiative, that is Satat scheme. इस सतत स्कीम के अंतर्गत यानी ministry of petroleum and natural gas के अंतर्गत जो सीएनजी वाले हैं, सीएनजी नहीं कंप्रेस्ड बायोगैस है, इसको एक अल्टरनेट ग्रीन फ्यूल के तौर पर यूज किया जाएगा और इसी को आगे प्रमोट करने के बारे में बातें की जा रही हैं। तो ये हमारे कुछ इनिशिएटिव्स हैं।
जो हम लोग फ्यूल की डिपेंडेंसी को कम करने के लिए स्टार्ट करके रखे हुए हैं। इसके अलावा हमारे पास में एक इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट रूल आया था, जो पुराने वाले मैगजीन है उसमें भी हम लोगों ने डिस्कशन किया है। हालांकि इसमें ज़्यादा कुछ खास है नहीं। देखिए इसमें जो नए रूल्स आए हैं उसमें इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 में ही कुछ चेंजेस किए गए हैं। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को और बेहतर करने के लिए ग्रीन हाइड्रोजन मैन्युफैक्चरर को एनर्जी ट्रांजिशन को लेकर के और एनर्जी सिक्योरिटी को लेकर के कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पर किया गया है। इसमें क्या की हाईलाइट्स हैं एक बार देख लेते हैं, बट इससे रिलेटेड देखिए क्वेश्चन आने वाला नहीं है। जो पुरानी वाली मैगजीन थी उसमें कुछ टर्म्स है उसको हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था, वहां से जरूर आ सकता है, लेकिन यहां से कोई खास ऐसा पॉइंट बन नहीं रहा है। ट्रांसमिशन लाइंस, ट्रांसमिशन लाइन का मतलब यह है, जैसे मान लेते हैं कि कोई, अब जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि जब भी आपका मीटर लगता है तो एक लोड होता है, लोड होता है जैसे एक किलोवाट, दो किलोवाट, चार किलोवाट, तो इस तरीके से लोड लिया जाता है। अगर आप डोमेस्टिक अप्लायंसेज यूज़ किए जा रहे हैं तो बहुत बहुत होगा तो दो किलोवाट का आपको लेना होगा लोड, और बहुत उड़ करके चला गया तो चार किलोवाट का आप ले सकते हैं। लेकिन अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं, मान लेते हैं कि आपने दुकान खोल रखी है या फिर फैक्ट्री लगा रखी है, तो आपको बहुत मतलब 150 किलोवाट तक का लेना होता है। तो 150 किलोवाट के लिए आपको अलग से ट्रांसमिशन लाइन बिछानी पड़ जाती है। तो अगर आपने फैक्ट्री लगा रखी है तो सरकार क्यों जा करके वहां पर आपका अलग से ट्रांसमिशन लाइन लगाए, और अगर लगाएगी तो सरकार will take time, government will take time. तो इसमें कहा यह गया है कि जो भी कस्टमर है, जो भी कंज्यूमर है, फैक्ट्री वाला है, अगर उसको एक स्पेसिफाइड लोड से ज़्यादा चाहिए, जैसे वही डेढ़ सौ किलोवाट का अगर चाहिए, तो आप खुद से अपना ट्रांसमिशन लाइन यहां पर बिछा लीजिए, उसके लिए जो भी लाइसेंस वगैरह की रिक्वायरमेंट होगी वो सरकार आपको दे देगी। ये नया रूल है। इससे सिग्निफिकेंस क्या होगा, एक तो आसानी से काम हो जाएगा, इंडस्ट्रियल ग्रोथ होगी, जॉब क्रिएशन होगी, और दूसरी अफोर्डेबल इलेक्ट्रिसिटी भी बन जाएगी, ये भी बात हो जाएगी। दूसरा टॉपिक है ओपन एक्सेस को लेकर के। अब जैसे अभी हम लोगों ने लास्ट वाली जो मैगजीन है उसी में हम लोगों ने डिस्कशन किया था कि जैसे अभी आ, सारा जितना भी पेट्रोल मतलब इलेक्ट्रिसिटी आती थी वो थर्मल बेस्ड थी, यानी कोयले को जला करके की जा रही थी। लेकिन अब तो हमारे पास में थर्मल के साथ साथ न्यूक्लियर भी हो गया है, न्यूक्लियर के साथ साथ रिन्यूएबल एनर्जी भी हो गई है। अब थर्मल से अगर मान लेते हैं कि साठ रुपए बिजली बन रही थी तो न्यूक्लियर से चालीस ही रुपए बन रही है, और रिन्यूएबल एनर्जी से तो बीस ही रुपए बन रही है। तो साठ ही रुपए के हिसाब से अगर सारा बिल किया जाएगा तो ये गलत होगा। तो इसीलिए कस्टमर्स को ये कहा गया है कि जो लोग भी रिन्यूएबल एनर्जी की ओर में आगे बढ़ रहे हैं या न्यूक्लियर की ओर में बढ़ रहे हैं, तो आप लोग कस्टमर लोग डिमांड भी कर सकते हो कि मेरे को रिन्यूएबल एनर्जी वाली इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, पहली चीज। दूसरी चीज कि यहां पर पीक आवर के हिसाब से फिर अल्टीमेटली आपकी कॉस्टिंग ली जाएगी। अगर पीक आवर है तो आपका अलग कॉस्टिंग बनेगा और आपका जो नॉर्मल आवर है तो उसके लिए अलग कॉस्टिंग बनेगी। यानी सोलर वाली जो कॉस्टिंग होगी वो रिलेटिवली चीपर होगी as compare to the nuclear और थर्मल वाली। तो इसी चीज को बोला जा रहा है ओपन एक्सेस, जहां पर आपकी अलग अलग चार्जेस जैसे wheeling charge, state transmission charge, इन सबको अलग अलग तरीके से लगाया जाएगा।
इसके अलावा जो भी आपने नेट मीटरिंग करा रखी है तो नेट मीटरिंग का जो भी खर्चा वगैरह था उसको भी हटा दिया गया है कि अब आगे से जो भी चीज़ें होंगी उसको लिया जाएगा। तो ये एक सरचार्ज जो है उसको लीनियर रिड्यूस भी कर दिया गया है। इससे फ़ायदा क्या है? फ़ायदा यही है कि जो रिन्यूएबल एनर्जी के जो इलेक्ट्रिसिटी आएगी उससे हमारा और बेहतर होगा, इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस और मतलब सही होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा जो एमिशन नॉर्म्स है वो भी हम लोग फुलफिल कर पा रहे होंगे, तो इलेक्ट्रिसिटी काफ़ी कंपिटिटिव रेट पे हमें मिल जाएगी। इसके अलावा पावर टैरिफ के बारे में भी बोला गया है कि tariff shall be cost reflective and there should not be any revenue gap between approved annual revenue requirement and estimated annual requirement for, मतलब ठीक है, इसमें कुछ खास है नहीं, ये वाला पॉइंट आप छोड़ सकते हैं। देखिए एक ओपन एक्सेस से रिलेटेड एक न्यूज़ मतलब जो भी है वो एग्जाम में आ सकता है। ट्रांसमिशन लाइन से इसे तो कोई खास बात है नहीं, बाकी जो हम लोगों ने पुरानी वाली मैगजीन में डिस्कस किया हुआ है उसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस किए गए हैं। इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप पहला टॉपिक है इसमें पेटेंट को लेकर के। अब देखिए तीन बेसिकली चीज़ें होती हैं, एक होती है जिसे हम लोग बोलते हैं पेटेंट, दूसरी होती है जिसे हम लोग बोलते हैं कॉपीराइट, और तीसरी चीज़ होती है जिसे हम लोग बोलते हैं trademark. So this is trademark. अब देखिए तीनों ही अलग-अलग लॉज बना करके रखे गए हैं तीनों को गवर्न करने के लिए। जैसे पेटेंट एक्ट लाया गया था 1970 में, कॉपीराइट एक्ट इसी तरीके से लाया गया था 1957 में, और ट्रेडमार्क एक्ट लाया गया था 1999 में। हालांकि समय समय पर इसमें चेंजेस वगैरह किए जाते रहे हैं। जैसे अभी हाल फिलहाल में पेटेंट में एक नया रूल लाया गया है, 2024 में कुछ नए चेंजेस किए गए हैं। ये ministry of commerce and industry के अंतर्गत आते हैं, डीपीआईआईटी के अंतर्गत आते हैं। जो चेंजेस किए गए हैं उसके बारे में अगर बात किया जाए तो चेंजेस किए गए हैं तीन। पहला है सर्टिफिकेट ऑफ इन्वेंटरशिप। अगर जो भी आपका पेटेंट है पेटेंट दे दिया जाएगा, उसके साथ में एक एक्नॉलेजमेंट भी दी जाएगी। टाइम लिमिट जो पहले आ, मतलब 48 महीनों का हुआ करता था, 48 मतलब कि लगभग लगभग 4 साल लग जाते थे, उसको घटा करके 31 महीने कर दिए गए हैं। टाइम टेकिंग होती है। चलिए ठीक है, थोड़ा सा प्रोसेस बताता हूं कि किस तरीके से होता है। जैसे मान लेते हैं कि आपको अपना पेटेंट लेना है या फिर ट्रेडमार्क लेना है, तो आप क्या करेंगे, जो भी आपका पेटेंट फाइल है वो फाइल तैयार करेंगे, अपने किसी सीएस को देंगे, और यहाँ पर होती है एक आपको एफिडेविट बनानी होती है, स्टैम्प पेपर में बेसिकली बना करके लिख करके देना होता है। 10 रुपये या 50 रुपये इस तरीके से स्टैम्प पेपर लगता है। अब इसके बाद से जो सीएस होगा आपका कंपनी सेक्रेटरी होगा, वो आपका ये जो पूरा का पूरा फाइल है वो फाइल बना करके जो यहाँ पर मिनिस्ट्री है उस मिनिस्ट्री में दाखिल कर देगा। ट्रेडमार्क की अपनी एक वेबसाइट है, उस ट्रेडमार्क वाली वेबसाइट पर जा करके यहाँ पर एप्लीकेशन डाल दिया जाएगा। एप्लीकेशन डालने के बाद में आपकी एप्लीकेशन जो है वो रजिस्टर कर ली जाएगी। रजिस्टर करने के बाद में इस चीज़ को पूरा का पूरा खंगाला जाएगा, मतलब कि देखा जाएगा। देखने के बाद में यहाँ पर कुछ समय के लिए पब्लिक कर दी जाती है कि अगर कोई ऑब्जेक्शन है तो ऑब्जेक्शन यहाँ पर लगा दिया जाए, और नॉर्मली आपके ऊपर में ऑब्जेक्शन आ ही जाती है, 99% केसेस में ऑब्जेक्शन आ जाती है।
तो ये तरीका होता है और ऑब्जेक्शन, फिर उसके बाद से क्या होता है, ऑब्जेक्शन का कुछ सेक्शंस होते हैं, जवाब देना होता है, तो जो भी क्वेरी आई है उस क्वेरी का जवाब देना होता है और फिर अल्टीमेटली आपका जो पेटेंट है वो आपको मिल जाता है। तो ये चीज़ होती है, तरीका यही होता है। अभी हुआ क्या है, जो रिन्यूएबल फी है, रिन्यूएबल फी में 10% का वेवर दिया जाएगा अगर आप इलेक्ट्रॉनिक मोड में यानी यूपीआई वगैरह के तरी-, तरीके से अगर आप पैसा दे रहे हैं तो 4 साल में मतलब आपका जो होता है ये, अ, पैसा जो है मतलब कम लगेगा, 10% पैसा जो है कम लगेगा। पेटेंट जो अभी नया किया गया वो पेटेंट एक्ट 1970 में चेंजेस किए गए हैं, जैसा कि अभी हम लोगों ने बात किया ही इसके ऊपर में। Patent amendment rule 2024 have amended the patent rule 2003 वाले जो, अ, थे उसको चेंज किया गया है, तो इसमें कुछ खास है नहीं। बाकी ये डेटा बैंक हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि 1 लाख पेटेंट लगभग लगभग इंडिया ग्रांट करता है। 7वीं पोजीशन है अगर हम लोग वर्ल्ड में बात करते हैं तो। 3 कन्वेंशन है प्राइमरली जो कि इस ट्रीटी या फिर पेटेंट से रिलेटेड कन्वेंशन है। जैसे पहला है पेरिस कन्वेंशन। ये जो पेरिस कन्वेंशन है वो सबसे बड़ा इंटरनेशनल कन्वेंशन है जो कि इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी या आईपीआर से रिलेटेड चीजों को प्रोटेक्ट करता है। इसके अलावा पेटेंट कोऑपरेशन ट्रीटी है, बुडापेस्ट ट्रीटी है जो कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और उनसे रिलेटेड जो चीजें हैं उसके पेटेंट से रिलेटेड प्रोसेस के बारे में बात करता है। इंडिया इन सभी का मेंबर है। तो आपसे एग्जाम में यही पूछ दिया जाता है कि Paris convention was related with या फिर जो बुडापेस्ट ट्रीटी है वो किससे रिलेटेड है, ये आपको जानकारी होनी चाहिए। वीपो ऑर्गेनाइजेशन है जो कि वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम है, 1967 में इसको फॉर्म किया गया था। सेल्फ फंडिंग एजेंसी है यूएन की और इसका मेन काम यही है कि जो आईपीआर सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड करता है। 193 मेंबर है, इंडिया भी इसका एक मेंबर है। बर्न कन्वेंशन के थ्रू इसको बनाया गया था, this is important, Berne convention के थ्रू इसको बनाया गया था। बाकी इसके अलावा यहाँ रिपोर्ट निकाली जाती है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स के नाम पे, जो कि आगे अभी हम लोग डिस्कस भी करेंगे। इसके अलावा वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी रिपोर्ट भी ये निकालता है। पेटेंट और उसके गवर्नेंस के बारे में कुछ कुछ यहाँ पर चीजें बोली गई हैं। जैसे पेटेंट क्या होता है, जो भी आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है उसके लिए जब आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड कर दिया जाता है तो उसे हम पेटेंट बोलते हैं। तो पेटेंट नॉर्मली जो दिया जाता है वो 15 साल के लिए दिया जाता है, प्लस 5 साल के लिए आपका एक्सटेंड आप करा सकते हैं, यानी 20 ईयर के लिए आपका पेटेंट मौजूद होता है। पेटेंट टेरिटोरियल राइट है, मतलब अगर आपने इंडिया में मान लेते हैं पेटेंट फाइल किया है तो सिर्फ और सिर्फ इंडिया में ही केवल और केवल ये पेटेंट रहेगा, बाकी कंट्रीज या फिर बाकी जगहों पर ये पेटेंट नहीं रहेगा। ये एक नॉवेल काम है, ये एक इन्वेंटिव स्टेप है और इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन के लिए काफी जरूरी होता है। It should not fall under the category of invention. जैसे अगर मान लेते हैं आपने पेटेंट फाइल किया तो ऐसा नहीं है कि ये ट्रेडमार्क वाली कैटेगरी में चला जाए, मतलब इट शुड बी प्रिसाइज, ये पता होना चाहिए कि किधर किधर में जा रहा है। ग्लोबल साइड में रेगुलेशन के बारे में बात करें तो वीपो है जो इस चीज को रेगुलेट करता है, एडमिनिस्टर करता है। इसके अलावा ट्रिप्स एग्रीमेंट है जो डब्ल्यूटीओ की है, 1994 में इस चीज को साइन किया गया था कि आप जो भी trade related intellectual property rights हैं उसमें हम आ, मतलब आ, चोरी चकारी नहीं करेंगे, इस चीज़ के लिए है। बाकी इंडिया में पेटेंट एक्ट 1970 में आया गया था। इंडिया मतलब डब्ल्यूटीओ की जो ट्रिप्स एग्रीमेंट है उसका भी फाउंडिंग मेंबर है, तो उसको भी एक्सेप्ट करके रखा गया है। टाइम पीरियड 20 साल के लिए होता है। It exclude the certain thing from being patented in India. जैसे जो प्लांट की चीज़ें, एनिमल की चीज़ें, सीड हो गया, इन सारी चीज़ों को इंडिया में पेटेंट नहीं दिया जाता है। इसके अलावा देखिए आईपी इंडेक्स यानी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स निकाली गई है, ये यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा निकाली जाती है। बारहवीं एडिशन निकाली गई है। Top countries US, UK and France है। इंडिया की पोजीशन इसमें बयालीसवीं है, बयालीस आउट ऑफ पचपन, बस इतना ही आपको ध्यान रखना है। ये जो हमारा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स है ये ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स से अलग होता है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स वीपो के द्वारा निकाला जाता है और यहां पर इंडिया की रैंक है 40 अमंग 132 कंट्री। ये जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है यूएस वाले निकालते हैं, इसीलिए यूएस को नॉर्मली पहली रैंक मिलती ही मिलती है। ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। ये दो अलग अलग इंडेक्स हैं जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को लेकर के निकालते हैं। अब दो टर्म आपको देखने को मिलेंगे, एक ट्रेड सीक्रेट्स होती है और एक होती है इकोनॉमिक एस्पियोनेज। ट्रेड सीक्रेट का मतलब ये है, जैसे मान लेते हैं कि कोका कोला है, ठीक है। अब कोका कोला को बनाने के लिए कुछ ना कुछ अपना एक कंपोजिशन होगा। हालांकि कोका कोला ने इस पर पेटेंट नहीं लिया है, लेकिन इस कंपोजिशन को अगर मैं अपना सीक्रेट, ये मेरा सीक्रेट है क्योंकि इसी सीक्रेट पर सारी चीजें चल रही हैं, इसको अगर मैं पेटेंट ले लूं तो इस सीक्रेट को कोई दूसरा यूज नहीं कर सकता है। जैसे केएफसी हो गया या फिर मैकडोनल्ड्स वगैरह हो गए, इन लोगों ने अपना पूरी प्रोसीजर पेटेंट करा करके रखी हुई है, इसी को बोलते हैं ट्रेड सीक्रेट। तो जो भी कॉन्फिडेंशियल बिजनेस इंफॉर्मेशन होती है जिसको हम बेच या फिर लाइसेंस के लिए हम लोग ले दे सकते हैं, बेच सकते हैं, उसको बोलते हैं हम लोग ट्रेड सीक्रेट। दूसरी होती है इकोनॉमिक एस्पियोनेज। इकोनॉमिक एस्पियोनेज का मतलब होता है कि अगर कोई बंदा मतलब डिलिबरेटली किसी दूसरे बंदे की आ, मतलब चोरी करे, ठीक है, so government entity to benefit a foreign state, it would be considered economic espionage. Act of deliberate acquisition of confidential information from domestic company and government entity to benefit a foreign state, इसे हम लोग बोलते हैं economic espionage. Economical, industrial, commercial किसी भी तरीके से हो सकता है। इस पर लॉ बनाने की जरूरत क्या है, इकोनॉमिक एस्पियोनेज या फिर ट्रेड सीक्रेट? सबसे पहली चीज कि हम जो भी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हो रही है या कोऑपरेशन हो रहा है उसके लिए कुछ ना कुछ रेगुलेशन होनी चाहिए और उस रेगुलेशन के लिए we need to have a law. इसके अलावा रिसोर्स एंड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो एमएसएमई और स्टार्टअप्स भी यूज करेंगे उनको प्रोटेक्ट करने के लिए होता है, क्योंकि बड़ी giant companies they can they can swallow these small companies जो एमएसएमई वगैरह वाली होती हैं। बाकी टेक्नोलॉजी सेक्टर वगैरह के लिए तो एक इंपॉर्टेंट चीज होती ही है। अगला टॉपिक है digital monopoly and regulation of digital ecosystem. अब डिजिटल मोनोपोली नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि मोनोपोली का मतलब होता है एकाधिकार करना। तो डिजिटल तरीके से अगर आप किसी चीज़ पर एकाधिकार कर लेते हैं तो उसको रोकने के लिए और साथ ही साथ में डिजिटल इकोसिस्टम को रेगुलेट करने के लिए कुछ ना कुछ हमारे पास में नियम कानून तो होने चाहिए। हुआ क्या था कि अभी रिसेंट में गूगल ने अपने कुछ एप्लीकेशंस को प्ले स्टोर से हटा दिया था।
तो कहीं ना कहीं ये एक कंपटीशन के खिलाफ है, एक ओपन कंपटीशन के खिलाफ है कि, कि गूगल केवल और केवल अपने ही प्रोडक्ट को अगर आगे बढ़ाएगा तो फिर ये ओपन कंपटीशन के तो खिलाफ हो ही जाता है। इसके अलावा हम लोगों ने जो लास्ट पुरानी वाली मैगजीन थी उसमें भी हम लोगों ने डिजिटल मोनोपोली से रिलेटेड डिस्कशन किया हुआ था। इनफैक्ट वो भी गूगल का ही था, तो उसको ही एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा जरूर। गूगल की जो पेरेंट कंपनी है अल्फानेट, इसने कई सारे ऐप्स को जो भी मतलब non payment of, uh, Google app marketing fees के नाम पर इन लोगों को हटा दिया था। मेती ने कहा कि, uh, जो डी, डी लिस्ट आप कर रहे हैं ऐप को, this is not permitted because this is कहीं ना कहीं ये आपकी मोनोपोलिस्टिक नेचर को दिखा रहा है, डिजिटल मोनोपोली क्रिएट कर रहा है। तो डिजिटल मोनोपोली क्या होती है? अगर कोई एक पर्टिकुलर कंपनी या प्लेटफॉर्म अगर पूरी तरीके से डिजिटल इकोसिस्टम के ऊपर में अपना एक कंट्रोल स्थापित कर लेती है तो इसी सिचुएशन को बोलते हैं डिजिटल मोनोपोली। जैसे बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं, गूगल हो गया, अमेजॉन हो गया, या फेसबुक हो गया, एप्पल हो गया, या फिर माइक्रोसॉफ्ट हो गया, ये लोग बड़ी कंपनीज है जो डिजिटल मोनोपोली क्रिएट करके रखी हुई हैं। अब डिजिटल मोनोपोली के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ये कैरेक्टरिस्टिक आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। एक होती है जो डोमिनेशन होती है। डोमिनेशन में क्या है कि कंपनी अपने कहीं ना कहीं जो प्रोडक्ट्स हैं उनको डिजिटल स्पेस में ले आने की कोशिश करती है। 70 to 80% making the dominant player in that digital space. अब जैसे गूगल के कोई भी आप फोन को देखेंगे तो जो भी एंड्रॉयड, जो भी एंड्रॉयड लेकर के आता है तो वहां पर गूगल के ऐप्स ऑलरेडी उसमें प्री इंस्टॉल्ड रहेंगे ही रहेंगे। तो ये एक डोमिनेशन का तरीका है, जैसे गूगल पे उसमें रहेगा ही रहेगा। तो you are indirectly being forced to use the Google Pay instead of some other platforms. दूसरा है हाई बैरियर टू एंट्री। अब जैसे क्या होता है, सपोज आपने कोई एक नया अपना ऐप बनाया, ठीक है, आप बना लिए, लेकिन आपको एंट्री कराने के लिए इतनी हाई फी पे करनी पड़ रही है कि आप अफोर्डेबल ही नहीं हो पा रहा है। तो आपके पास में अपनी ऐप थी, अच्छी ऐप थी, लोगों को पसंद भी आती, लेकिन जो कॉम्पिटिटर है वो इतना आपके लिए मुश्किल भरा सफर कर दे रहा है मार्केट में कि आप उस हाई कॉस्ट को पे ही नहीं कर पाए, तो आप कभी कंपटीशन में आ ही नहीं पाएंगे। इसके अलावा नेटवर्क इफेक्ट को लेकर के कई बार क्या होता है, the platforms become essential and indispensable due to strong network effect where the value of platform increase as more users join. ज्यादा लोग जब, अ, मतलब जुड़ जाते हैं तो फिर जैसे यूट्यूब का ही देख लीजिए कि यूट्यूब पर जो चैनल्स के ज़्यादा, अ, मतलब, अ, व्यूज़ होंगे उतने ज़्यादा उतने इंप्रेशंस जा रहे होंगे, तो ये नेटवर्क का ही इफेक्ट हमें देखने को मिल जाता है। सिमिलरली इसी तरीके से control over data and information, कहीं ना कहीं मोनोपोलिस्टिक नेचर रहेगा तो जो डेटा है उसके ऊपर में ये लोग अपना कंट्रोल करके रखते ही हैं। Lack of competition with minimal competition, the monopolistic company can dictate term, price and policies. बस वही चीज़ है, मोनोपोलिस्टिक अपनी, अ, पॉलिसीज लेकर के आएंगे।
आखिर में इस डिजिटल मोनोपोली के लिए हम लोग क्या क्या मतलब क्या क्या थ्रेट आ रही है, तो एक तो पहली चीज़ है एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस। ये जितनी भी चीज़ें चल रही हैं वो एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस हैं और उसको रोकने के लिए कई सारे हमें एक्शंस भी लेने पड़ेंगे। अब जैसे एक होता है जिसको बोलते हैं एंटी स्टीयरिंग। एंटी स्टीयरिंग का मतलब ये है exclusionary behaviour that hinders business users and customers from switching to third party service provider. अब जैसे मान लेते हैं कि app store mandating use of their own payment system. अब जैसे मान लेते हैं कि आप लोगों ने देखा होगा कि गूगल पे पे मान लेते हैं कि गूगल पे नहीं, गूगल प्ले स्टोर है, यहाँ पर आपको मान लेते हैं कि कोई चीज़ आपको आ, मतलब सब्सक्रिप्शन लेना है तो आपको प्ले स्टोर के ही ऐप से चीज़ें लेनी पड़ेंगी बजाय कि किसी और थर्ड पार्टी ऐप से। तो गूगल ने अपना खुद का ही प्रोडक्ट केवल और केवल प्रमोट किया हुआ है। तो प्रमोट क्या, इनफैक्ट आपको फोर्स किया जा रहा है कि you should use only this thing. इसके अलावा platform neutrality and self preferencing, कि आप केवल अपने ही प्रोडक्ट को कोशिश कर रहे हो कि आप अपने प्रोडक्ट को बेचो अलग अलग तरीके से बना करके। एडजेसेंसी बंडल एंड एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूं मैं। पहले कुछ दिनों पहले होता क्या था कि यूट्यूब पर जब मेंबरशिप ली जाती थी तो बहुत ज़्यादा इश्यूज आते थे, बहुत सारे मेल्स आने लगे थे कि मेंबरशिप में दिक्कत आ रही है। तो मेंबरशिप के लिए यूट्यूब ने क्या किया था कि या तो आप क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करो। अब स्टूडेंट लोगों के पास में क्रेडिट कार्ड होना थोड़ा सा मुश्किल काम है, अब तो खैर होने लग गया, पहले नहीं होता था। तो यहाँ पर गूगल फोर्स कर रहा है क्रेडिट कार्ड के लिए। अब क्रेडिट कार्ड अगर आपके पास नहीं है तो डेबिट कार्ड यूज कर लो, या फिर यूपीआई कुछ ना कुछ ऑप्शन देना चाहिए, नहीं दे रहा है। तो इन्होंने फोर्स किया कि आप जो प्ले स्टोर है, प्ले स्टोर की सब्सक्रिप्शन आप परचेज करो और उस पर, उस सब्सक्रिप्शन के परचेज को आप यहाँ पे ले आकर रिडीम कर सकते हो। इतना लंबा प्रोसीजर था मेंबरशिप लेने का। सो कहीं ना कहीं ये अपने प्ले स्टोर को ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में ओपन करवाने के लिए, डोमिनेट कराने के लिए ये चीज़ें की जा रही थी। इसके अलावा एडजेसेंसी एंड बंडलिंग, कई बार क्या होता है कि अपने ही प्रोडक्ट को बंडल बना करके तब बेचा जाता है जो चीज़ें नहीं बिक रही होती हैं। तो सो ये चीज़ है। डेटा यूसेज हो गया, प्राइसिंग एंड डीप डिस्काउंटिंग हो गई, एक्सक्लूसिव टाई अप्स हो गए। तो ये सब चीज़ें हैं जो एंटी मतलब कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस के तौर पर काफ़ी ज़्यादा फैली हुई हैं। अब हम लोगों ने हालांकि इस पर कई सारे एक्ट बना करके रखे हैं, जैसे डिजिटल कंपटीशन एक्ट 2002 का, इन्होंने डिजिटल कंपटीशन को भी इंक्लूड किया। दो चीज़ों को लेकर के आए, एक है एक्स पोस्ट अप्रोच और दूसरी है ex ante approach. Ex post में है जहां पर एंटी कॉम्पिटिटिव जो एग्रीमेंट्स हैं और जो डोमिनेशन का जो एब्यूज हमें देखने को मिलता है उसे पहले स्क्रूटिनाइज किया जाएगा। और एक्स एंड प्रोडक्ट मतलब अप्रोच में जहां पर parties intending to enter into a combination are required to notify and seek approval from the Competition Commission of India before consummating of transaction. तो जो भी चीजें हो रही हैं यहाँ पर एक साथ मिलकर के आना चाह रहे हैं, उससे पहले कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया से परमिशन लेनी पड़ती है। हालांकि इस चीज को हम लोगों ने अपनी जो पुरानी वाली मैगजीन आई थी दिसंबर तक वाली, उसमें हम लोगों ने डिटेल में डिस्कशन किया है, तो एक बार गो थ्रू कर सकते हैं। इसके अलावा आईटी एक्ट भी है, इस आईटी एक्ट में भी हम लोगों ने हम लोगों को इस तरीके के मोनोपोलिस्टिक नेचर वगैरह देखने को मिला हुआ है। कई सारे छोटे छोटे की टर्म्स भी है, जैसे फंड ऑफ फंड्स स्कीम। अब ये जो फंड ऑफ फंड्स स्कीम है ये प्रभाव नाम से स्टार्ट की गई है।
प्रभाव, that is powering a resilient and agile Bharat for advancement of visionary startup. तो ये बेसिकली स्टार्टअप को फंड करने के लिए किया गया है। स्टार्टअप जो एमएसएमई सेक्टर में है, और अगर एमएसएमई सेक्टर में है तो इसको फंड कौन करेगा, सिडबी कर रही होगी। तो basically this is a, uh, programme of scheme of SIDBI, यहाँ पर ये स्टार्टअप्स को फंड कर रहे होंगे। तो यहाँ पर करना यही है कि इंडियन स्टार्टअप इकोसिस्टम को बूस्ट करना है, डोमेस्टिक कैपिटल को और एक्सेस कराना है। बाकी इसके अलावा डीपीआईआईटी के अंतर्गत ये, अ, मॉनिटरिंग एजेंसी बन रही है। सेबी के द्वारा रजिस्टर्ड एक अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड के थ्रू यहाँ से पैसा आएगा। इस अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड के बारे में भी हम लोगों ने पुरानी वाली जो मैगजीन है उसमें डिटेल में डिस्कशन कर रखा है। तो पुरानी वाली जो मैगजीन है उसमें काफ़ी कुछ डिटेल में डिस्कशन कर रखा है, यही सब चीज़ें आगे गो थ्रू होते रह रही हैं। अभी एक और आपकी अपडेट 2 आएगी, उस अपडेट 2 में भी सेम इसी तरीके से चीज़ें आएंगी, तो उसको भी हम लोग कवर कर लेंगे। इसके अलावा स्टार्टअप शाला, डीपीआईआईटी ने यहां पर स्टार्टअप शाला that is startup India flagship accelerator programme start किया है, जहां पर स्टार्टअप्स को ये इंक्यूबेट करेंगे। स्टार्टअप शाला एक सेक्टर स्पेसिफिक इनिशिएटिव है जहां पर जो भी एंटरप्रेन्योरशिप है उनको, अ, नेटवर्क, उनको नॉलेज, उनको फंड, उनको गाइडेंस, मतलब एक तरीके से इंक्यूबेशन प्रोवाइड किया जाएगा। इंक्यूबेशन में ये सारी चीज़ें की जाती हैं जहां पर नॉलेज, नेटवर्क, फंड, गाइडेंस, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं। 3 महीने का एक्सेलरेटर प्रोग्राम रहेगा जो दो कोहोर्ट, दो कोहोर्ट मतलब दो मीटिंग बोल सकते हैं इसको, दो मीटिंग के तौर पर होगा, एक क्लीन टेक्नोलॉजी और डीप टेक्नोलॉजी। 20 स्टार्टअप इस तरीके से सेलेक्ट किए जाएंगे हर एक कोहोर्ट से। तो कोहोर्ट मतलब सिंपल आप ऐसे समझिए कि अलग-अलग तरीके की मीटिंग हो गई, दो ग्रुपिंग कर दी गई है, नॉट मीटिंग, ग्रुपिंग की गई है। तो ये था बेसिकली, अ, इस पूरे मैगजीन में Economy के सेक्शन में।